Hello everyone, welcome to Swa Education. तो आज के सेशन में हम बात करेंगे FSSAI assistant exam को लेकर के। जैसा कि आपको पता है आपका पेपर जो है वो कैंसिल हो चुका है 2022 वाला, ठीक है। हमारे लिए यहाँ पर क्या इंपॉर्टेंट है, इस पर्टिकुलर सेशन में हम क्या बात समझेंगे, इस बात को समझो। पेपर जो था वो हमारा कैंसिल हुआ, अभी आपका री एग्जाम होने जा रहा है थर्ड नवंबर को। बट यहाँ पर बहुत सारे लोगों को ये प्रॉब्लम है कि ये 2022 वाला जो पेपर था उसमें कुछ क्वेश्चंस ऐसे थे कि उनके बारे में कोई भी आइडिया नहीं है आपको, ठीक है, कोई भी आइडिया नहीं है। लेकिन अगर आप पेपर को बहुत अच्छे से समझो तो थ्री टू फोर क्वेश्चंस हम ऐसे कह सकते हैं जो बहुत ज़्यादा टफ थे। बाकी के क्वेश्चंस अगर आप हमारे साथ में Swa Education के साथ में 2021 से जुड़े हुए हो तो बाकी के क्वेश्चंस आप इजीली कर सकते हो जब ये एग्जाम आया था, ठीक है। तो यहाँ पर हम डिटेल में सारी चीज़ों को समझेंगे कि ये जो आपके क्वेश्चंस आए थे, यहाँ पर जो भी क्वेश्चंस थे वो कहाँ से पूछे गए थे, यानी कि उनका ओरिजिन क्या है, ठीक है, उनके पीछे का टॉपिक क्या है। अगर उसके आसपास से दोबारा से क्वेश्चन बनेगा तो आप डेफिनेटली उसको कर पाओगे। लेकिन ये जो आज का सेशन है, जो जो आज का वीडियो है, ये बहुत बड़ा होने वाला है, ठीक है। लगभग मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पर ढाई घंटे, दो से ढाई घंटे की ये क्लास आपकी होगी, इससे कम नहीं होगी, इससे ज़्यादा होगी। अब यहाँ पर अगर आप FSSAI assistant का जो थर्ड नवंबर को जो पेपर होने जा रहा है, थर्ड नवंबर को जो पेपर आपका होगा, अगर आप इस वीडियो को स्किप करोगे तो आप यकीन मानना आप बहुत ज़्यादा लॉस करोगे, ठीक है। Swa Education पे उठा करके जितने भी सेशंस ले लो आप वहां पर देखो, हर एक सेशन में आपको एक वैल्यू देखने को मिलती है, आपके टाइम को बहुत ज़्यादा वैल्यू दी जाती है। अगर आप आए हो वीडियो में दस से पंद्रह मिनट, बीस मिनट, तीस मिनट अगर आप दे रहे हो तो आप यहाँ पर कुछ ना कुछ सीख करके जाते हो। थोड़ी सी बातें हम अभी और करेंगे कि क्या-क्या बातें आपको ध्यान रखनी है जब इस पर्टिकुलर क्लास को हम आगे बढ़ेंगे, क्योंकि दो से ढाई घंटे की क्लास है, किन पॉइंट्स पे आपको ध्यान देना है ये बात आप समझना एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। तो हम 2022 वाले पेपर को लेंगे, उससे क्या होगा कि हम पूरे के पूरे FSSAI पोर्शन जो था, जहां पर आपके कितने क्वेश्चंस आते हैं, 25 क्वेश्चंस आते हैं, उनको हम डिस्कस करेंगे। यहाँ पर टोटल मैंने 90 स्लाइड्स के करीब प्रिपेयर करी हैं, 90 स्लाइड्स के करीब प्रिपेयर करी हैं, जिससे आपको एक टॉपिक का एक जो बैकग्राउंड है, जो नॉलेज है, वो आपको अच्छे से मिल पाए, आप समझ पाओ कि क्वेश्चंस कहाँ से आए थे, ठीक है। इसके पहले देखो मैंने कुछ क्लासेस अपलोड करी हैं एमसीक्यू को लेकर के FSSAI assistant के लिए। वहां पर टोटल हमने नंबर ऑफ क्लासेस की अगर बात करें आठ क्लासेस, यानी कि नंबर ऑफ क्लास कितनी, एट क्लासेस अभी तक हमने कवर करी हैं। उनको अगर आपने नहीं देखा तो उनको आप डिटेल में समझ लो, क्योंकि आप यकीन मानो 2021 में आपका एक क्वेश्चन आया था ऑडिट को लेकर के, आईएसओ को लेकर के, उनके पास में कौन सा एक्रेडिटेशन होना चाहिए। मैंने 2021 में पढ़ाया था उसको, बहुत सारे लोगों ने उस क्वेश्चन को गलत किया, वो लोग कह रहे थे ये क्वेश्चन कहाँ से आया, बहुत नया क्वेश्चन था, बट 2021 में पढ़ाया था, अभी भी वो वीडियो पड़ा हुआ है। आप एक एक वीडियो उठा करके देखो, सारी चीज़ें आपको वहां पर मिल जाती हैं, चाहे नोट्स हो, अगर आपने अच्छे से चीज़ें पढ़ी हैं तो आप डेफिनेटली उनको कर पाओगे। कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं, तीन से चार, तीन से चार क्वेश्चंस ऐसे हैं जो थोड़ा टफ हैं, उनको हम मानते हैं।
थोड़ा सा अगर ये सारी चीज़ें अभी जो हम डिस्कस करेंगे, अगर किसी टॉपिक में लेकर आपको प्रॉब्लम होती है कि FSSAI में एक्ट को लेकर प्रॉब्लम होती है, FSSAI का पूरा रोल फंक्शन को लेकर के प्रॉब्लम होती है, तो आप ये जो कोर्स है इसमें हमने डिटेल्ड वीडियो बना करके रखे हैं, आप जाओ उनको आप, आप अपने टाइम के अकॉर्डिंग टू एक्स पे जितना जल्दी हो सके आप उनको फिनिश कर सकते हो प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग के साथ में। तो ये सारी चीज़ें हमने ऑलरेडी बना रखी हैं, जिससे क्या होगा कि अभी हम आगे अगर डिस्कस करते हैं किसी चीज़ को लेकर के, आपका उसमें बिल्कुल भी बेसिक अच्छा नहीं है तो अभी टाइम है, आप इन चीज़ों के साथ में अपने बेसिक्स अच्छे कर सकते हो। कोई भी डाउट होता है आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हो या फिर आप हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड करो, वहां पर आपको सारी चीज़ें FSSAI सेक्शन में मिल जाएंगी, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर मूव करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर वन पे, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ बातें हैं जो आपको ध्यान रखनी है। क्वेश्चन जो हम करेंगे वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, उसके पीछे की जो चीजें हैं वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो कॉपी पेन लेकर के बैठो, कुछ वीडियोस, कुछ स्लाइड्स में आपको जहां पर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीजें होंगी वहां पर आपको स्क्रीनशॉट का मौका मिलेगा। कुछ पॉइंट्स ऐसे होंगे जो आप अपनी कॉपी में नोट डाउन करोगे। यकीन मानो आप कितनी बड़ी से बड़ी इंडिया में पेड क्लास करके आए हो, बट यहाँ पर आपको जो आज मैं देने जा रहा हूँ वो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर वन हमसे पूछा गया था, FSSAI का 2022 का पेपर था। इन्होंने पूछा था कि FSSAI mobile unit, ठीक है, FSSAI mobile unit for food testing called food safety on wheel contains facilities for detecting adulteration and rapid testing tool for food item that are commonly consumed such as, ठीक है। तो यहां पर क्या पूछा इन्होंने कि जैसा कि आपको पता है कि FSSAI का फूड सेफ्टी का पूरा एक नेटवर्क है, उसमें कई सारी फूड लेबोरेटरी हमें देखने को मिलती हैं, ठीक है, कई सारी फूड लेबोरेटरी हमें देखने को मिलती है, बट ऐसे कुछ एरियाज हमें देखने को मिलते हैं जहां पर फूड लेबोरेटरी को सेटअप कर पाना थोड़ा सा मुश्किल होता है। बहुत सारे हिली रीजन्स होते हैं या फिर वहां पर प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर बना पाना थोड़ा मुश्किल होता है। तो FSSAI क्या करता है, फूड सेफ्टी ऑन व्हील का यूज करता है, यानी कि एक वैन होती है, उस वैन में प्रॉपर पूरा जो इंस्ट्रूमेंटेशन पार्ट होता है, जो भी हमें लेबोरेटरी सेटअप चाहिए होता है, ठीक है, प्रॉपर एयर कंडीशन के साथ में वहां पर चीज़ें होती हैं और वहां पर प्रॉपर जो एनालिस्ट वगैरह होते हैं, जो रिसर्च वगैरह करते हैं, वो भी वहां पर होते हैं। मतलब प्रॉपर एक लेबोरेटरी वाला सेटअप वहां पर हमें देखने को मिलता है। तो वहां पर क्या होता है, हम फूड की टेस्टिंग करते हैं। बेसिकली किसकी टेस्टिंग करते हैं, हम डिटेक्ट करते हैं उस आर्टिकल ऑफ फूड में एडल्ट्रेशन है या नहीं है, ठीक है, इसको पता लगाते हैं, ठीक है। अब यहां पर पूछ गया, पूछा गया है for item that are commonly consumed as, तो यहां पर आपके सामने पूछा गया है इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है। तो अगर आप देखोगे तो इनमें से सभी की टेस्टिंग जो है वो लेबोरेटरी में करी जाती है, बट मोबाइल जो फूड लेबोरेटरी हमारी फूड सेफ्टी ऑन व्हील है, उस पर ज़्यादातर जो टेस्टिंग होती है वो किसी जनरल फूड की हम करते हैं जो सबसे ज़्यादा कंज्यूम किया जाता है। तो यहाँ पर पूछ गया है, पूछा गया है कॉमनली कंज्यूम्ड एज, तो यहाँ पर क्या हमारा आंसर हो जाएगा, हमारा आंसर हो जाएगा पैकेज ड्रिंकिंग वाटर। तो पैकेज ड्रिंकिंग वाटर जो होता है उसकी हम टेस्टिंग यहाँ पर करते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पर क्वेश्चन को अगर आप बार बार थोड़ा ध्यान से समझते तो आपको वहां पर आंसर मिल जाता। अब यहाँ पर आपको क्या समझना है, देखो होता क्या है, जो Food Safety on Wheel है उसको लाने के लाने का पर्पस क्या था और उसको क्या-क्या फंक्शंस दिए गए हैं, क्या-क्या फंक्शंस उसको परफॉर्म करने होंगे, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो पूछा बोला गया है यहाँ पर would be utilized for the executing executing the function of, कौन कौन से फंक्शंस होंगे इसके, इसके देखो कौन कौन से फंक्शंस होंगे। पहला होगा surveillance and creating awareness regarding the food safety in remote areas, in remote areas in the state, large public public congregation, school हो गया, कंज्यूमर्स हो गया, ऑर्गेनाइजेशंस हो गया, ठीक है। तो यहां पर देखो क्या होता है कि मैंने आपको बताया बहुत सारे एरियाज ऐसे हैं जिनको हम रिमोट एरिया बोलते हैं, जहां पर प्रॉपर फैसिलिटीज अवेलेबल नहीं होती। जो एक सिटी एरिया से, जो एक सिटी एरिया होता है जहां पर सारी चीजें होती हैं, उनसे काफी दूर ये चीजें होती हैं। तो उन एरियाज में अगर फूड सेफ्टी को इंश्योर करना है तो यहाँ पर, और इसके साथ ही साथ सर्विलांस का मतलब प्रॉपर अगर निगरानी रखनी है, साथ ही साथ अवेयरनेस को क्रिएट करना है फूड सेफ्टी को लेकर के, तो ये इसका एक फंक्शन है। Transporting sample picked from remote areas, remote areas to the nearest food testing laboratory, thus as cold chain logistic for laboratory, uh, laboratory surveillance sample. तो क्या होता है, बहुत सारे सैंपल्स भी वहां से ये क्या करते हैं, कलेक्ट करते हैं, बहुत सारे सैंपल को इजीली कलेक्ट करते हैं, उसके पास में जो भी लेबोरेटरी होती है वहां पे ले जाकर टेस्टिंग करते हैं। As an off site wing of lab, ठीक है। ऑन साइट विंग क्या है, जहां पर प्रॉपर लेबोरेटरी सेटअप है, बट ऑफ साइट विंग क्या है, वहां पर जा करके भी हम टेस्टिंग कर पा रहे हैं। Education of the consumers in various aspect of the food safety laws and common hygiene practices. तो सिंपल बेसिक चीज यही है कि फूड सेफ्टी इकोसिस्टम को प्रॉपर तरीके से पूरा फूड चेन कैसे मेंटेन करना है, उसको लेकर के कहीं कमी ना रह जाए, तो ऐसे एरियाज में जहां पे लेबोरेटरी सेटअप करना मुश्किल है, तो ये सारा काम फूड सेफ्टी ऑन व्हील के द्वारा यहाँ पर किया जाता है। तो ऐसे बहुत सारे इनके यहाँ पर हमें फंक्शंस जो हैं वो देखने को मिलते हैं, ठीक है। एट प्रेजेंट अगर हम बात करते हैं, देखो एक चीज और ध्यान रखना, बहुत सारे लोग करंट अफेयर के पीछे भागते हो, स्पेशली FSSAI एग्जाम्स में, बट यकीन मानो अगर आप एसएससी, बैंकिंग, ये सारे एग्जाम्स की अगर आप प्रिपेरिंग, प्रिपरेशन करते हो तो आपके मन में थोड़ा सा आ जाता है कि करंट अफेयर, करंट अफेयर बहुत बहुत, तो आप अपना समय पूरा करंट अफेयर में लगा देते हो। तो जीके पोर्शन में तो करंट अफेयर इंपॉर्टेंट है, बट FSSAI में बहुत सारे इवेंट्स होते रहते हैं, ठीक है, बहुत सारी एक्टिविटी होती रहती है, ठीक है। आप देखोगे नया नया ड्राफ्ट बनता रहता है, तो अगर आप सबको न्यूज़ पे करंट अफेयर में जाओगे ना तो कुछ नहीं होने वाला। FSSAI के एग्जाम में चाहे सेंट्रल फूड सेफ्टी ऑफिसर हो, चाहे टेक्निकल ऑफिसर हो, चाहे असिस्टेंट का एग्जाम हो, इनमें जो करंट अफेयर होता है, FSSAI स्पेशल करंट अफेयर होता है, उसका अगर वेटेज देखें तो बहुत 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 कम होता है, ठीक है। इसका इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं होता है, इस बात को आप ध्यान रखना। तो अगर आप पढ़ाई कर रहे हो तो आपको ये नहीं है कि पूरा का पूरा आप पूरा ले करके स्क्रीनशॉट ले रहे हो, कहीं आपको न्यूज़ दिखी सब आप रखते चले जा रहे हो, आप सोच रहे हो मैं यहाँ से पढ़ लूँ यहाँ से पढ़ लूँ, नहीं।
आपका जो बेसिक फंडामेंटल्स हैं इसके, बेसिक जो FSSAI का फाउंडेशन है, FSSAI काम क्या कर रहा है, उसके जो इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव्स हैं उनको आपको ध्यान रखना है, उनसे क्वेश्चंस आज भी बनते हैं, ठीक है। Food safety and standard act से क्वेश्चन आज भी बनते हैं। तो फूड सेफ्टी ऑन व्हील की अगर हम बात करते हैं तो एट प्रेजेंट यहाँ पर 199, 199 रजिस्टर्ड फूड सेफ्टी व्हील अभी हमें देखने को मिलते हैं। टोटल ट्रेनिंग कंडक्टेड, ये सब नंबर आपको याद करने की जरूरत नहीं है, जस्ट ये याद रखो कि 200 के आसपास में या 199 हमारे पास में फूड सेफ्टी ऑन व्हील हमें देखने को मिलते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर थोड़ा सा स्टेट वाइज थोड़ा सा डेटा दिया गया है, इसको आप इसको देख करके ये पता लगा सकते हो कि किस स्टेट में सबसे कम फूड सेफ्टी ऑन व्हील है और किस स्टेट में सबसे ज्यादा फूड सेफ्टी ऑन व्हील है। तो अंडमान एंड निकोबार अगर आइलैंड की बात करते हैं तो वहां पर टोटल दो हैं और दो वहां पे इनफ भी हैं। अरुणाचल प्रदेश में तीन देखने को मिलते हैं। अगर हम असम में देखते हैं तो असम में टोटल सिक्स हमें फूड सेफ्टी ऑन व्हील देखने को मिलते हैं। बिहार की बात करते हैं तो हमें पांच देखने को मिलते हैं, जबकि बिहार में थोड़ा नंबर और ज़्यादा होना चाहिए था। चंडीगढ़ की बात करते हैं तो वहां पर दो, अगर हम छत्तीसगढ़ की बात करते हैं वहां पर नाइन है, दादरा एंड नागर हवेली में एक है। दिल्ली की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर टोटल तीन है फूड सेफ्टी ऑन व्हील। अगर हम यहाँ पर गोवा की बात करते हैं तो यहाँ पर दो हैं, बट यहाँ पर देखो गुजरात की अगर हम बात करते हैं तो टोटल नंबर कितना है 22। तो अभी तक का जो हमने लिस्ट में देखा उसमें हाईएस्ट नंबर गुजरात का जाता है। हरियाणा की बात करते हैं तो यहाँ पर हमें पांच देखने को मिलते हैं, क्या, फूड सेफ्टी ऑन व्हील, ठीक है। आई होप आपको इतनी चीज समझ में आई। उसके बाद में थोड़ा सा हम और आगे जाते हैं, थोड़ा सा अगर हम और आगे देखते हैं तो यहाँ पर देखो हमें हिमाचल प्रदेश में दो, जम्मू एंड कश्मीर में एट, झारखंड में तीन, कर्नाटका में एक, और इसके बाद में केरला की बात करते हैं ट्वेल्व। अगर आप किसी स्टेट एफएसओ का एग्जाम दे रहे हो ना फ्यूचर में, अगर आप देने वाले हो झारखंड और ये सब, तो एटलीस्ट अपने स्टेट का याद रखना। लद्दाख में एक है, मध्य प्रदेश में पंद्रह है, महाराष्ट्र में देखो दो ही है, महाराष्ट्र में जबकि ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। तो इसको देख रहे हो, अगर हम पॉपुलेशन के हिसाब से देखते हैं और सारी चीज़ों के हिसाब से देखते हैं तो नंबर्स कहीं पर कम ज़्यादा है, उस हिसाब से नहीं है। तो देखो महाराष्ट्र में जबकि ज़्यादा होना चाहिए, मणिपुर में दो है, मेघालय में छः है, जबकि महाराष्ट्र में बहुत ज़्यादा होना चाहिए, मिजोरम में एक है, ठीक है चलेगा। नागालैंड की बात करते हैं तो यहाँ पर तीन है, उड़ीसा में एक है, पुडुचेरी में एक है, पंजाब में सात है, राजस्थान में दस है, सिक्किम में एक है, तमिलनाडु में छः है। उसके बाद में हम अगर तेलंगाना की बात करते हैं पाँच है, त्रिपुरा की बात करते हैं दो है, और यहाँ पर अगर हम बात करते हैं उत्तराखंड की तो हमें यहाँ पर एक देखने को मिलता है। बट अगर हम यूपी की बात करते हैं तो यहाँ पर थर्टी सिक्स, वेस्ट बंगाल में हमें थर्टीन देखने को मिलती है। तो अभी के टाइम पे एट प्रेजेंट अगर हम समझते हैं तो जैसा कि पीछे मैंने आपको बताया था क्या गुजरात, तो गुजरात में टोटल कितने थे, गुजरात में लगभग बाईस के करीब था, बट यहाँ पर अगर हम देखते हैं उत्तर प्रदेश में तो यहाँ पर छत्तीस है। तो टॉप पे कौन है, यूपी है। यूपी में सबसे ज़्यादा फूड सेफ्टी ऑन व्हील हमें देखने को मिलते हैं, जिनका नंबर क्या है थर्टी सिक्स है। तो यहाँ पर यूपी जो है वो विनर है एक तरीके से हम कह सकते हैं, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर टू हमारे सामने आता है, इस चीज को ध्यान से समझना। क्वेश्चन नंबर टू जो है इसने बहुत ज्यादा लोगों को क्या किया, परेशान किया, ठीक है। तो ये क्वेश्चन ऐसा था कि देखो क्या होता है कि जो लोग फूड सेफ्टी ऑफिसर एग्जाम की प्रिपरेशन करते हैं, टेक्निकल ऑफिसर की प्रिपरेशन करते हैं, उनको FSSAI वाले पोर्शन में थोड़ा वेटेज मिल जाता है, बट उनके लिए रीजनिंग और मैथ थोड़ा टफ हो जाता है। वही बच्चे जो एसएससी और बैंकिंग में प्रिपरेशन करते हैं उनके लिए रीजनिंग और मैथ थोड़ा ईजी हो जाता है, बट FSSAI पोर्शन में क्या होता है वो पंद्रह क्वेश्चन भी सही नहीं कर पाते हैं। तो सबका अपना अपना है, ठीक है, तो ऐसे परेशान नहीं होना आपको। तो अगर क्वेश्चन नंबर टू में देखें, यहाँ पर पूछा गया है कि dash of the food safety and standard regulation 2011 specifies the standards for various infant product, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है, पहली बात ये क्वेश्चन जो पूछा गया है इतना इजी था नहीं, ठीक है, इतना इजी ये क्वेश्चन था नहीं। तो दो से तीन क्वेश्चन मैं आपको बताऊंगा, जैसे कि इसको हम उस लिस्ट में डाल सकते हैं अगर हम इस पे स्टार मार्क कर लें। स्टार मार्क करने का मतलब ये नहीं कि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, स्टार मार्क करने का मतलब ये है कि दो से तीन क्वेश्चन आपको ऐसे दिखाऊंगा कि जहां पर अगर आपने तुक्का लगा लिया तब तो ठीक है, अदरवाइज छोड़ना ही सही था और वो पॉसिबल नहीं था कि आप उनको कर पाओ, ठीक है। कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं। तो यहाँ पर क्या पूछ रहा है कि dash food safety in standard regulation 2011, तो एट प्रेजेंट हमारे पास में कितने रेगुलेशन है FSSAI में 28, ठीक है, 28 क्या है, रेगुलेशंस हैं। बट यहाँ पर क्या लिखा गया है कि रेगुलेशन 2011 रेगुलेशन का नाम नहीं मेंशन किया गया है, ठीक है, ध्यान रखना। तो ऐसे बहुत सारे रेगुलेशन है। अब 2005 की बात करते हैं तो यहाँ 2011 की बात करते हैं तो यहाँ पर टोटल हमारे पास में कितने रेगुलेशन है, फाइव रेगुलेशन है। एट प्रेजेंट टोटल रेगुलेशन की बात करें तो 28 है FSSAI में, बट अगर हम 2011 वाले रेगुलेशन की बात करते हैं तो उसमें भी हमारे पास में कितने रेगुलेशन है, पांच रेगुलेशन है। तो यहाँ पर ये कुछ नहीं मेंशन किया गया है रेगुलेशन का पूरा नाम, कहाँ से क्वेश्चन पूछा गया। अब ये पूछ रहा है कि ये जो वेरियस infant products हैं, ठीक है, इनको लेकर के जो स्टैंडर्ड्स हैं उनको कहाँ स्पेसिफाई किया गया है। तो जस्ट अगर देखें यहाँ पर तो डायरेक्टली FSSAI आपकी मेमोरी चेक कर रहा है, ये नहीं चेक कर रहा है कि आप कितने समझदार हो, वो चेक कर रहा है कि आपकी कितनी मेमोरी है, तो ये आप कितना चीज़ों को याद रख सकते हो। ऑप्शन नंबर वन था 2.3, 2.1.9, 2.4 एंड 2.2.9, ठीक है। थोड़ा इजी भी अगर इसको समझो तो किसी भी रेगुलेशन को जब हम देखते हैं तो यहाँ पर ये जो टू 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 दिया है स्टार्टिंग में, इसका मतलब क्या है, टू मतलब क्या है, ये चैप्टर है, स्टार्टिंग का जो टू है वो है चैप्टर। एंड यहाँ पर जो आप देखोगे कि जो 2.3 दिया गया है वो क्या है, सेक्शन, ठीक है। और उसके बाद में जैसे यहाँ पर 2.1.9 दिया गया है वो क्या है, सब सेक्शन है। इसके भी अंदर अगर कुछ होगा तो हम उसको क्या बोलेंगे, क्लॉज बोलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर I hope आपको इतनी चीज समझ में आई होगी कि ये क्या पूछ रहा है। तो यहाँ पर जो आपसे पूछा इसके अकॉर्डिंग अगर हम देखते हैं वेरियस इन्फेंट प्रोडक्ट्स के बारे में, तो यहाँ पर मेंशन किया गया है 2.1.9 में, यानी कि food safety in standard regulation 2011 को लेकर के एक रेगुलेशन है।
जिसका नाम है फूड प्रोडक्ट्स को लेकर के, फूड एडिटिव को लेकर के, ठीक है। तो वहां पर उसका जो चैप्टर नंबर टू है, यहां पर लिखा गया है 2.1.9, यानी कि चैप्टर नंबर टू का, ठीक है, चैप्टर नंबर टू का सेक्शन नंबर वन का सब सेक्शन नंबर नाइन में यहाँ पर इसके बारे में मेंशन किया गया है, ठीक है। तो ये इतना डिटेल में यहाँ से क्वेश्चन आया था। अब आपको क्या चीज़ ध्यान रखनी है कि इस तरीके का अगर कोई और क्वेश्चन आता है इस पर्टिकुलर रेगुलेशन से, तो आप उसको कैसे डील करोगे, यहाँ पर हम समझते हैं। तो टोटल रेगुलेशन की बात करें तो ये 240 प्लस पे 240 से ज़्यादा पेजेस का ये रेगुलेशन है। हमारा पूरा का पूरा जो फूड लॉ है उसमें क्या क्या चीज़ें होती हैं। सबसे पहला है कि food safety in standard act 2006 आपके असिस्टेंट एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट है, इससे भी तीन से चार क्वेश्चंस आपके बने हैं, ठीक है। तो इसको आपको तो पढ़ना ही पढ़ना है, इसको बिल्कुल स्किप नहीं करना है। दूसरा हमारा रूल्स आता है, रूल्स में कुछ क्वेश्चंस बन जाते हैं, ठीक है, बट एक्ट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो रूल्स 2011 है। उसके बाद में रेगुलेशन है, ठीक है। तो आपका जो असिस्टेंट का पेपर आया था उसमें एक क्वेश्चन आपका यहाँ से बना है, एक या दो क्वेश्चन लाइसेंसिंग एंड रजिस्ट्रेशन वाले से, एक क्वेश्चन जो आपका यहाँ पे बनता है वो बनता है सेकंड वाले से, जिसका नाम है food product standards and food additive को लेकर के एक रेगुलेशन है, ठीक है। तो अभी जो हमने क्वेश्चन पीछे डिस्कस किया इन्फेंट वाला, वो यहाँ से आया है, ठीक है। तो यहाँ से जो आया है तो कौन सा रेगुलेशन था, रेगुलेशन नंबर टू जो हमने देखा अभी वो food product and standards and food additive को लेकर के। इसको अगर हम डिवाइड करते हैं चैप्टर्स में तो यहाँ पर टोटल चैप्टर हमें कितने देखने को मिलते हैं, तो यहाँ पर टोटल चैप्टर की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर टोटल हमें थ्री चैप्टर देखने को मिलते हैं। तीन चैप्टर्स में उसको हम डिवाइड करते हैं और यहाँ पर कुछ इसमें अपेंडिक्स दिए गए हैं जो कुछ अदर इन्फॉर्मेशन होती है उसको हम यहाँ पर डाल देते हैं। तो ये जो हमारा रेगुलेशन है 2011 वाला, अगर हम इसको तीन चैप्टर्स हैं, chapter number one two three, chapter number two जो है जहां पर फूड प्रोडक्ट्स एंड स्टैंडर्ड्स लिखा हुआ है, यहां से आपका क्वेश्चन आया था, ठीक है। अब यहां से जो आपका क्वेश्चन बना था वो कहां से बना था उसको आप देख लो। तो अगर हम इसको फर्दर डिवाइड करते हैं तो अगर आप इस पूरे डॉक्यूमेंट को खोल के देखोगे तो आप देखोगे कि टोटल इसमें नंबर ऑफ पेजेस जो है वो 240 के ऊपर है, आपको पूरा पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो आपका क्वेश्चन आया था चैप्टर नंबर टू से। चैप्टर नंबर टू से जो आपका क्वेश्चन आया था, क्वेश्चन पूछा गया था यहां से डेयरी प्रोडक्ट्स एंड एनालॉगस वाले चैप्टर सेक्शन से, ठीक है। तो यहां पर जो चैप्टर नंबर टू है उसको डिवाइड किया गया है फर्दर। तो यहां पर ये chapter number two, chapter number two का आगे लिखा गया टू पॉइंट वन, यानी कि चैप्टर नंबर टू का सेक्शन नंबर वन। अब देखो यहाँ पर डेयरी प्रोडक्ट्स एंड एनालॉगस के बारे में लिखा गया है, तो इससे आपको थोड़ा सा आइडिया ये लग जाएगा कि यहाँ पर ये किस में है, सेक्शन नंबर वन में है। टू वाले में देखोगे यहाँ पर फैट्स एंड ऑयल के बारे में है, तो आपका जो इन्फेंट वाला था वो इसी के अंडर में आएगा, ठीक है। इससे आपको थोड़ा आइडिया लग जाएगा। उसके बाद में क्या है, थर्ड नंबर पे आप देखोगे यहाँ पर फ्रूट एंड वेजिटेबल्स के बारे में है, इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले लो। उसके बाद में आप देखोगे कि यहाँ पर 2.4 जो है वो हमारा क्या है, सीरियल्स प्रोडक्ट्स के बारे में है, और इसके बाद में 2.5 जो है वो मीट एंड मीट प्रोडक्ट्स के बारे में है। 2.6 की बात करते हैं तो फिश एंड फिश प्रोडक्ट्स के बारे में है। 2.7 की बात करते हैं स्वीट एंड कन्फेक्शनरी के बारे में है।
टू पॉइंट एट की बात करते हैं तो यहाँ पर स्वीटनिंग एजेंट्स इंक्लूडिंग हनी की बात करते हैं। उसके बाद में अगर हम 2.9 की बात करते हैं तो यहाँ पर सॉल्ट, स्पाइसेस और कॉन्डिमेंट्स के बारे में है। 2.10 बेवरेजेस और अदर देन डेयरी प्रोडक्ट्स हैं यहाँ पर। देखो बेवरेजेस है बट डेयरी प्रोडक्ट इंक्लूडेड नहीं है, ठीक है। 2.11 अदर फूड प्रोडक्ट्स हैं एंड इंग्रेडिएंट हैं यहाँ पर। 2.12 की बात करते हैं तो यहाँ पर प्रोप्राइटरी फूड, फूड है, ठीक है। उसके बाद में 2.13 बात करते हैं तो यहाँ पर रेडिएशन प्रोसेसिंग को लेकर के है। फिर यहाँ पर ग्लूटेन फ्री फूड है 2.14 में। अब यहाँ पर 2.1.5 जो है इसको यहाँ से रिमूव कर दिया गया, हटा दिया गया, ठीक है इसको, तो इस वजह से यहाँ पर खाली है। उसके बाद में चैप्टर नंबर 2.16 जो है यहाँ पर हेम्स और सीड एंड सीड प्रोडक्ट्स के बारे में पढ़ते हैं। अगर आप इनको और एक्सटेंड करते हो, अंदर जाते हो तो एक एक कभी किसी में 80 पेज है, किसी में 100 पेज है, किसी में 60 पेज है, ऐसे करके है, बट आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। इसका फटाक से स्क्रीनशॉट मारो, अगर आपको यहाँ से नेक्स्ट क्वेश्चन देखने को मिलता है तो आप इसको इजिली कर पाओगे, ठीक है। तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है थोड़ा। वैसे आपके सिलेबस में रेगुलेशन मेंशन नहीं है बट पूछ लिया गया है तो क्या कर सकते हैं, ठीक है। 3 से 4 क्वेश्चन ऐसे डाले जाएंगे जिनको आप ना कर पाओ, ठीक है, तो वहीं से एक मेन सिलेक्शन जो है वो हमारा डिसाइड होता है। क्वेश्चन नंबर 3 की अगर हम बात करते हैं तो what is the full form of FFRC, ठीक है। FFRC का फुल फॉर्म क्या है? बेसिक अगर आपने थोड़ा भी अगर फूड फोर्टिफिकेशन उन सब के बारे में पढ़ा होगा तो इजिली आप इसको कर पाओगे, बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है। ऑप्शन नंबर 1 है फूड फोर्टिफिकेशन। जैसे ये बहुत ईजी क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत ईजी क्वेश्चन है, बहुत बेसिक क्वेश्चन है, इसको भी छोड़ा है तो फिर आ, इसका मतलब आपने बेसिक चीज़ों को नहीं पढ़ा। Food fortification resource centre, fermented food resource centre, fermented food research centre और फूड फोर्टिफिकेशन रिसर्च सेंटर। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, फूड फोर्टिफिकेशन रिसोर्स सेंटर। तो ये हमारा क्या होगा, FFRC यानी कि फूड फोर्टिफिकेशन रिसोर्स सेंटर जो है वो हमारा यहाँ पर क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, FFRC। अब यहाँ पर देखो इसके बारे में थोड़ा सा और समझ लो कि ये जो FFRC है, पहली बात ये कहाँ से निकल करके आता है। तो FFRC यानी कि food fortification resource centre, FFRC is क्या है कि एक इस्टेब्लिश किया गया था, हम कह सकते हैं कि एक सेपरेट डिपार्टमेंट इस्टेब्लिश किया गया था स्पेशली FSSAI के द्वारा, और यहाँ पर किसके साथ में, established under India's government department that regulate food, जिसको हम क्या बोलते हैं, food safety and standard authority of India, of F of the India, जिसको हम FSSAI बोलते हैं, in the collaboration with the Tata trust. तो क्या क्या हमको यहाँ पर याद करना है, यहाँ पर हमको याद करना है FSSAI plus टाटा के साथ में, ठीक है। तो यहाँ पर FSSAI और टाटा के साथ में एक कोलैबोरेशन होता है, उसके बाद में इसको यहाँ पर क्या किया जाता है, एस्टैब्लिश किया जाता है। FFRC जो है वो वर्क क्या करता है, work dedicatedly to provide essential support To the stakeholders like relevant government ministries, ठीक है, फूड बिजनेसेस, डेवलपमेंट पार्टनर्स और promoting and supporting food fortification efforts across the India. देखो टाटा के बाद आ, पास में अगर हम देखें तो उनके पास में देखो सबसे बड़ा प्रोडक्ट आता है, हम देखते हैं जहां पर हम टाटा सॉल्ट हो गया, टाटा सॉल्ट सभी लोग कंज्यूम करते हैं और वहां पर हम किसका एक इंपॉर्टेंट आयोडीन हो गया, हम आयोडीन को वहां पर ऐड करते हैं, ठीक है, आयोडीन हो गया, आयरन हो गया, इन सब चीज़ों को क्या करते हैं हम वहां पर ऐड करते हैं। कैसे ऐड करते हैं? एज अ माइक्रोन्यूट्रिएंट्स ऐड करते हैं जिससे हम फूड फोर्टिफिकेशन कर सकें। तो टाटा के पास में ये सारी रिसर्च और रिसर्च को लेकर के लेबोरेटरी, सारी टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा ले, अच्छे लेवल पे अवेलेबल है। तो FSSAI ने उनके साथ में कोलेबोरेशन कर लिया और एक कह सकते हैं कि एक डिपार्टमेंट या फिर एक सेंटर बना दिया जिसको हम FFRC बोलते हैं, फूड फोर्टिफिकेशन रिसोर्स सेंटर। वो सारा जो है वो काम यहाँ पर देखते हैं। तो फूड फोर्टिफिकेशन रिसोर्स सेंटर बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। एक क्लास मैंने फूड फोर्टिफिकेशन का यूट्यूब पे डाला है, उसको आप बहुत अच्छे से देखना कि वहां पर हम कैसे कैसे करके क्या करते हैं, हम इंपॉर्टेंट माइक्रोन्यूट्रिएंट्स को ऐड करते हैं। तो फूड फोर्टिफिकेशन क्या होता है? देखो फूड फोर्टिफिकेशन एक बेसिक प्रोसेस होता है जिसमें हम क्या करते हैं, एडिशन ऑफ माइक्रोन्यूट्रिएंट्स करते हैं स्टेपल फूड में। स्टेपल फूड का मतलब है ऐसे फूड जिनको हम डेली लाइफ में कंज्यूम करते हैं, जैसे कि हम व्हीट फ्लोर को कंज्यूम करते हैं, राइस को कंज्यूम करते हैं, हम मिल्क को कंज्यूम करते हैं, हम ऑयल को करते हैं, हम इसके साथ ही साथ सॉल्ट को करते हैं, ठीक है। तो ये इनके बिना हम नहीं रह सकते, इनको हम कंज्यूम करते ही करते हैं। तो इन्हीं में हम क्या करते हैं, फोर्टिफाई फोर्टिफिकेशन करते हैं, हम माइक्रोन्यूट्रिएंट्स को ऐड करते हैं। माइक्रोन्यूट्रिएंट जैसे कि विटामिन्स और मिनरल्स को ऐड करते हैं। मिनरल्स में अगर सबसे ज़्यादा हम किसको ऐड करते हैं, हम ऐड करते हैं आयोडीन को, हम ऐड करते हैं आयरन को। विटामिन में हम सबसे ज़्यादा किसको ऐड करते हैं, विटामिन ए को एंड विटामिन डी को। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की कमी से कोई डिजीज होती है, ठीक है, क्या होती है, डिजीज होती है। अगर उनकी डिफिशियंसी हो जाती है तो डिजीज होती है, वो हमने कुछ फोर्टिफिकेशन में डिस्कस किया है। इसके अलावा और भी हम आगे कुछ आपको प्रोवाइड करा देंगे जिससे एक प्रॉपर लिस्ट आपके पास रहेगी और आप एग्जाम से पहले उसको देख लेना एक बार, ठीक है। अब यहाँ पर क्वेश्चन हमारे सामने आता है क्वेश्चन नंबर फोर। तो अभी तक एक क्वेश्चन हमें ऐसा मिला है जिसको हम कह सकते हैं कि वो टफ था, बाकी के क्वेश्चंस अगर आप नहीं कर पाए इसका मतलब आप पढ़ के नहीं गए थे, आप बस आपने बस ऐसे कहीं से पढ़ा था, आपने अच्छे से पढ़ाई नहीं करी थी। फिर आता है regulation on food safety and standards labelling, establish labelling requirements of packaged food which does not include the following, ठीक है। तो यहां पर भी एक रेगुलेशन से क्वेश्चन है, बट रेगुलेशन तो हमारे सिलेबस में है नहीं, तो इस क्वेश्चन को भी हम थोड़ा थोड़ा उस लिस्ट में डाल सकते हैं कि ये क्वेश्चन थोड़ा सा टफ बनाया गया था जानबूझ करके, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर भी हमारे में रेगुलेशन कहीं मेंशन नहीं है ऐसा कुछ, बट हमारे असिस्टेंट के पेपर में इसको पूछा गया।
तो यहाँ पर ये पूछ रहा है कि उसमें which does not include the, इनमें से क्या इंक्लूडेड नहीं है, परसेंट कंट्रीब्यूशन टू आरडीए, ठीक है, nutritional labelling, labelling of GM food यानी कि genetically modified food, fourth option है लेबलिंग ऑफ हैवी मेटल्स, ठीक है। तो अगर थोड़ा सा मतलब अगर आप थोड़ा सा सोचोगे इस बारे में, तो अगर आपने थोड़ा बहुत अगर आपको आइडिया है, जनरल चीज़ें भी अगर आप पढ़ते रहते हो, तो यहाँ पर देखो आरडीए को लेकर के भी यहाँ पर ये इंक्लूड होना चाहिए। न्यूट्रिशनल लेबलिंग तो होता ही होता है, लेबलिंग फॉर जीएम फूड तो होता ही है, लेबलिंग फॉर जो हैवी मेटल्स है ये हमें नहीं देखने को मिलता है, तो इसके हिसाब से ये इंक्लूडेड नहीं होता है, तो यानी कि विच डज नॉट इंक्लूड, यानी कि ये वाला हमारा ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा टफ नहीं था ये, बट हाँ थोड़ा थोड़ा हम देख लेते हैं। चलो इसको भी कंसिडर कर लेते हैं हम, इसको भी अगर हम कंसिडर करना चाहें तो कर सकते हैं। दूसरा क्वेश्चन ये कैसा हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर लेबलिंग ऑफ हैवी मेटल्स जो है वो इंक्लूडेड नहीं होता है उस पर्टिकुलर रेगुलेशन में, उसको लेकर के कुछ भी स्पेसिफाई नहीं किया गया है कि हैवी मेटल्स को लेकर के लेबलिंग वगैरह क्या होनी चाहिए। क्वेश्चन का मतलब ये था। बट यहाँ पर न्यूट्रिशनल लेबलिंग तो होती ही होती है। न्यूट्रिशनल लेबलिंग क्या डिफाइन करता है या फिर डिस्क्राइब करता है? Nutritional labels the nutrient content of the food and are intended to guide the consumer in food selection. पहली बात तो ये क्या करते हैं, जो न्यूट्रिशन कंटेंट होता है उसको वहां पर मेंशन किया जाता है, जिससे क्या होता है जो भी कंज्यूमर है उसको एक प्रॉपर गाइड मिल सके, वो देख सके इसमें क्या है, ये मेरे खाने लायक है या मेरे खाने लायक नहीं है। तो अभी हमारी गवर्नमेंट क्या कर रही है, अभी हमारी, आपने देखा होगा जब हम एसी खरीदने जाते हैं, हम फ्रिज खरीदने जाते हैं, तो उसके ऊपर हमें क्या स्टार्स देखने को मिलते हैं, ठीक है। अगर हम बोलते हैं वो थ्री स्टार है, फोर स्टार है, फाइव स्टार, अगर फाइव स्टार है तो इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन उसका कम है और वो हमारे लिए अच्छा है, वहाँ पर हमारी एनर्जी सेविंग होगी। तो जितने भी यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक्स हम मटेरियल जो भी होते हैं, इक्विपमेंट होते हैं, उनको अगर हम परचेज करते हैं तो वहाँ पर ये चीज़ हमें देखने को मिलती है। ऐसा ही अभी हमारे यहाँ पे सोचा जा रहा है, इसको लेकर के ड्राफ्ट आया था कि न्यूट्रिशनल रेटिंग को लेकर के, ठीक है। न्यूट्रिशनल रेटिंग में क्या होगा कि अगर आप कोई फूड प्रोडक्ट परचेज करते हो तो उसके ऊपर यहाँ पर क्या होगा, स्टार बने होंगे। अगर वहाँ पर फाइव स्टार है, इसका मतलब उसके अंदर होलसम और न्यूट्रिशियस फूड जो है उसके अंदर न्यूट्रिएंट्स का अमाउंट जो है वो काफ़ी अच्छा है। अगर आप उसको कंज्यूम करते हैं तो वो आपके हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है, ठीक है। न्यूट्रिशन का मतलब क्या है? न्यूट्रिशन का मतलब यही है हमारी बॉडी को फंक्शन करने के लिए जो भी माइक्रो न्यूट्रिएंट्स या फिर न्यूट्रिएंट्स जो हमें चाहिए होते हैं, अगर वो कहीं से मिल जा रहे हैं, इसका मतलब वो फूड अच्छा है। तो इसका मतलब यही है कि अगर फाइव स्टार है तो अच्छा है, वन स्टार है तो अच्छा है। बहुत सारे लोग पढ़े लिखे नहीं है बट स्टार तो गिन सकते हैं, तो काफ़ी ईजी हो जाएगा, काफ़ी ईजी हो जाएगा। तो लोग यहाँ पर अच्छे फूड का सिलेक्शन कर सकते हैं, बट इससे बहुत बड़ा मार्केट डिस्टर्ब होगा। तो अभी तक इसको इम्प्लीमेंट नहीं किया गया है, ठीक है। तो इम्प्लीमेंट करने में इसको टाइम लगेगा प्रॉपर मैनर में। तो देखो अभी इसको लेकर के ड्राफ्ट नोटिस आया है और उसके बाद में डिस्कशन वगैरह चल रहा है। जब कुछ फाइनल अपडेट आएगा तो हम अपडेट कर देंगे। बस ऐस, ऐसा हमारी गवर्नमेंट जो है वो कंसीडर कर रही है। तो न्यूट्रिशनल को लेकर के जैसे selection of the specific nutrients of the food component to be listed should be further further take into accounts label space the Analytical feasibility of the measuring of the, मतलब न्यूट्रिशन को लेकर के सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पर मेंशन करी जाएगी लेबल पे, तो हम उनको न्यूट्रिशनल लेबलिंग बोलेंगे। उसके बाद में परसेंट कंट्रीब्यूशन टू आरडीए, ठीक है, तो परसेंट कंट्रीब्यूशन टू आरडीए, ठीक है, तो न्यूट्रिशन के केस में आरडीए का नाम जरूर आता है, ठीक है। तो यहाँ पर न्यूट्रिशनल इंफॉर्मेशन जैसे कि पर 100 ग्राम और 100 एमएल और पर single consumption pack of the product as per the serve percentage, ठीक है, यानी कि कंजम जो जो हम बोलते हैं ना कि आप कितना कंज्यूम कर सकते हो, एक कैंडिडेट पर डे कितना कंज्यूम कर सकता है, वो सब यहाँ पर मेंशन किया जाता है, ठीक है। Contribution to the recommended daily allowances, ठीक है, तो कहने का मतलब ये है कि न्यूट्रिशन में भी आपकी एक लिमिट होती है कि आप पर डे कितना कंज्यूम कर सकते हो, तो उसको लेकर के यहाँ पर आरडीए में ये सारी चीज़ें मेंशन करी जाती है, जिसको हम रिकमेंडेड डाइटरी अलाउंसेस बोलते हैं। Calculated on the basis of the 2000 kilo calorie energy should be mentioned on the label. Labelling of the GM food, वो भी हमें देखने को मिलता है कि if the maximum residue level, जिसको हम एमआरएल बोलते हैं, of the GM ingredient reaches 1%, food products will have to display a message on their packaging that they contain GM food. तो यहाँ पर कहने का मतलब जो मैक्सिमम रेसिड्यू लेवल है वो सारी चीज़ें जो है यहाँ पर प्रॉपर मैनर में मेंशन होनी चाहिए। किसी भी कैंडिडेट को परचेस करना है या नहीं करना है उसके बाद में वो उसको देख सकता है। यानी कहने का मतलब यह है कि कंज्यूमर से हमें कुछ छुपा करके नहीं रखना है। As a food business operator अगर आप कोई फूड को बना रहे हो तो आपको आपको ऐसी चीज़ें नहीं छुपानी है कि अगर वो परचेस करते टाइम उनको देख रहा है तो लोग छुपा लेते हैं कि जिसकी वजह से वो उसका सिलेक्शन ना करे। तो क्या होता है, जो चीज़ें नहीं दिखानी चाहिए उनको हम थोड़ा साइड में करके मेंशन करते हैं, बट जो चीज़ें जो अच्छी होती है उनको तो हाईलाइट करके दिखाते हैं, बट जो ख़राब होती है उनको हाईलाइट नहीं करते हैं। तो सारी चीज़ें मेंशन करनी चाहिए, ठीक है। तो प्रॉपर आप देखते हो सामने जो होता है वो ब्रांडिंग होती है हमेशा, पीछे जो होता है वो हम यहाँ पर न्यूट्रिशन लेबलिंग वगैरह देखते हैं। तो लोग हमेशा आगे देख करके परचेज कर लेते हैं, जो पिक्चर और जो उस पर लेबलिंग वगैरह देखने को मिलती है, बट पीछे वो पढ़ के नहीं देखते। क्वेश्चन नंबर फाइव हमारे सामने आता है, ठीक है, ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं कि अभी तक हमें दो क्वेश्चंस ऐसे मिले हैं जो हम कह सकते हैं, एक तो बहुत टफ था रेगुलेशन वाला, एक जो था वहां पर थोड़ा थोड़ा हम कर सकते हैं, फिर भी हम दो क्वेश्चंस कंसिडर कर लेते हैं। हमारे पास आ जाते हैं दो स्टार। दो स्टार का मतलब दो क्वेश्चंस ऐसे थे जिन पे हमें बहुत ज़्यादा जो है वो ध्यान देना था, ठीक है। अगर कोई जनरल कैंडिडेट है, अगर वो बहुत ज़्यादा इधर उधर ना भाग करके बहुत अच्छे से प्रॉपर मैनर में जैसे तैयारी करनी चाहिए वो कर रहा है, तो एक्सपेक्टेड है कि वो दो क्वेश्चंस छोड़ सकता है। For the purpose of the FSS Act 2006 dash was finally recognized as an administrative ministry. तो एडमिनिस्ट्रेटिव मिनिस्ट्री के बारे में पूछ रहा है। For the purpose of FSS Act the finally जो ये सारा जो सिस्टम है हमारा फूड सेफ्टी इकोसिस्टम को लेकर के, इसको लेकर के एडमिनिस्ट्रेटिव मिनिस्ट्री के बारे में बात हो रही है, ठीक है, वो कौन सी है?
Ministry of commerce and industry, ministry of health and family welfare, या फिर ministry of consumers affair, food and public distribution, या फिर ministry of food processing industries, ठीक है। तो यहाँ पर ये हम ये कह सकते हैं काफ़ी इजी क्वेश्चन था ये, ठीक है, इजी क्वेश्चन था। अगर आपने चीज़ों को पढ़ा होगा तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, हमारा आंसर हो जाएगा ministry of health and family welfare. हमारा answer ministry of food processing industries नहीं होगा। हो लग, हो सकता है थोड़े से लोगों को ये लग रहा हो कि ये करेक्ट हो सकता है, बट इसको अभी हम डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। तो देखो चीज़ें अगर हम यहाँ पर चीज़ों को समझें, थोड़ा सा अगर हम यहाँ पर चीज़ों को और अच्छे से देखें तो आपको थोड़ी बात यहाँ पर ये समझनी पड़ेगी, थोड़ा सा बैकग्राउंड में आपको जाना पड़ेगा कि अगर हम 1954 से स्टार्ट करते हैं, हम देखो बहुत ज़्यादा पीछे नहीं जाते हैं, बहुत ज़्यादा पीछे इस वजह से नहीं जाते हैं क्योंकि 1947 में हम इंडिपेंडेंट हुए, उसके बाद में हमारी फर्स्ट टाइम आगे जाकर के गवर्नमेंट बनी, फिर 1950 के बाद में हमारा पूरा पार्लियामेंट का जो काम है वो चलना स्टार्ट हुआ, क्योंकि कोई भी लॉ बनाना है, कोई भी बिल पास करना है तो उसमें पार्लियामेंट का काम होता है। हम किसी भी ड्राफ्ट को या फिर बिल को इंट्रोड्यूस करते हैं किसी एक सदन में, ठीक है, चाहे वो लोकसभा हो चाहे राज्यसभा हो, उसमें हम करते हैं। उसके बाद में अगर वहाँ से वो अप्रूव हो जाता है तो हम प्रेसिडेंट के सामने ले जाते हैं। तो प्रेसिडेंट के पास में कई सारे ऑप्शंस होते हैं, वो चाहे तो उसको अपने पास रख सकते हैं और वो चाहे तो उस पर साइन करके उस पर अप्रूवल दे सकते हैं। अगर वो दे देते हैं तो वो फाइनली एक्ट बन जाता है, ठीक है, या अपनी प्रॉपर हम कह सकते हैं वो फूड फूड लॉ या फिर कोई भी लॉ बन जाता है, उसको हम आप कंट्री में इंप्लीमेंट कर सकते हैं। तो 1954 में आता है हमारे सामने PFA, prevention of food adulteration act. तो सबसे पहले गवर्नमेंट का यही था कि एटलीस्ट हम सबसे पहले अडल्ट्रेशन को रोकें, बाकी चीज़ों को हम क्या करेंगे बाद में देखेंगे। अभी हम सबसे पहले क्या करते हैं, हम अडल्ट्रेशन को रोकते हैं, जो मिलावट हो रही है उसको हम रोकें। तो इसको लेकर के पीएफए आया, ऐसे करके एक ऑयल के लिए एक नया ऑर्डर आया, मिल्क के लिए एक और अलग आया, फिर आप देखोगे फ्रूट के लिए आया, ठीक है, और आप देखोगे कि जो वेजिटेबल्स के लिए एक अलग आया। तो ऐसे करके टोटल नंबर ऑफ सेवन, हमें टोटल सेवन नंबर ऑफ क्या देखने को मिलते हैं, एक्ट या फिर ऑर्डर्स देखने को मिलते हैं। तो हमें क्या समझ में आता है जब हम देखते हैं तो वहां पर हमें एक चीज़ ये समझ में आती है कि हमें एक सिंगल लॉ की जरूरत पड़ती है। हमें ये देखने को मिलता है कि need for a single law with single regulatory body, यानी कि ये बोला जा रहा है नेशनल लेवल पे हमारी गवर्नमेंट ये सोचती है कि देखो भाई पहले जो चीज़ें थी वो हो गई, बट अगर हम 2000 वाले एरा में आते हैं, यानी कि 1999 के बाद हम दो, 2000 वाले एरा में आते हैं, तो हम वहाँ पर ये हमें देखने को मिलता है, हमारी गवर्नमेंट को ये पता चलता है, समझ में आता है कि भाई ये चीज़ें जो है वो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हो रही हैं। Multiple type of food law को डील करने के लिए हमें multiple type of regulatory bodies चाहिए, मल्टीपल टाइप ऑफ ऑफिसर्स चाहिए, मल्टीपल टाइप ऑफ एम्प्लॉयज़ चाहिए। इन सारे रेगुलेशन को इंप्लीमेंट करने के लिए, रूल्स एक्ट को इंप्लीमेंट करने के लिए, जो भी एक्ट और ऑर्डर्स थे उनकी बात अगर करें तो हमें बहुत ज़्यादा चीज़ें मैनेज करनी पड़ती थी। और एक फूड बिजनेस ऑपरेटर को अगर वो मल्टीपल टाइप्स ऑफ बिजनेस कर रहा है तो वहाँ पर उसे क्या ध्यान रखना पड़ता था, इन सारे लॉज को ध्यान में रखना पड़ता था। तो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें हो रही थी। तो हमें समझ में आया कि हमें एक तो पहली बात तो ये है कि हमें सिंगल लॉ की ज़रूरत है, यानी कि एक लॉ की ज़रूरत है जिसमें सारी चीज़ें इंक्लूडेड हों, सारे फूड को लेकर के।
हमें एक सिंगल रेगुलेटरी बॉडी की ज़रूरत है कि हमें एक ऐसी बॉडी चाहिए जो सारी चीज़ों को क्या कर सके, मैनेज कर सके नेशनल लेवल पे। ये भी नहीं कि स्टेट लेवल पे, नेशनल लेवल पे। ये तीन पॉइंट्स को ध्यान में रखते हुए on all food safety and related matters, यानी कि सारे के सारे जो मैटर्स हैं वहां पर हो सके। तो ये सारा हमारी गवर्नमेंट ने सोचा। फिर finally central government declare declared its intention in this behalf in the budget speech in 2022, sorry 2002, ठीक है। तो 2002 में क्या होता है, 2002 में हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट, जो भी गवर्नमेंट थी उस टाइम पे, तो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करती है, इस बारे में सोचती है और वो अपना इंटेंशन यहाँ पर डिक्लेयर करते हैं और वो क्या करते हैं, बजट स्पीच में इस बारे में बोलते हैं, बात करते हैं कि ऐसा कुछ होना चाहिए। उसके बाद में क्या होता है कि यह the work pertaining to consolidation of various act order governing food law entrusted to the ministry of ministry of food processing industries. तो उस टाइम पे अगर हम बात करते हैं 2002 में जब ये बात चली तो वहां पर ये काम किसको सौंपा गया, ये काम सौंपा गया किस मिनिस्ट्री को, मिनिस्ट्री ऑफ फूड प्रोसेसिंग को यहाँ पर दिया गया। Ministry of food processing industries को ये काम सौंपा गया, जिसको हम MOFPI भी बोलते हैं, ठीक है। तो उनको यहाँ पर ये काम जो है वो सौंपा गया। उसके बाद में क्या होता है, who piloted the food safety in standard bill. तो सबसे पहले देखो मैंने आपको बताया बिल आता है, उस बिल को इंट्रोड्यूस किया जाता है, आगे जाके चीजें होती हैं। तो 2005 में, तो 2002 में सबसे पहले गवर्नमेंट ने इस बारे में सोचा, 2005 में इसको लेकर के बिल आया, which which was finally enacted as the Food Safety in Standard Act 2006। तो 2006 में फाइनली हमारा क्या बन गया, एक्ट बन गया। अब जब ये एक्ट बन गया 2006 वाला, तो इस टाइम पे जैसे यहाँ बोला गया था कि हमें एक रेगुलेटरी बॉडी भी चाहिए। अब वो रेगुलेटरी बॉडी कौन सी थी, वो रेगुलेटरी बॉडी थी FSSAI. अब FSSAI को एस्टैब्लिश कर दिया गया 2008 में, ठीक है। FSSAI के फॉर्मेशन कब हुआ, 2008 में हुआ, और 2006 में हमारा लॉ बन के तैयार हुआ। इसके सेक्शन नंबर 4 का यूज करके हमने यहाँ पर क्या कर दिया, FSSAI को एस्टैब्लिश कर दिया। अब यहाँ पर इस एक्ट में जो चीजें मेंशन करी गई थी, स्टार्टिंग में ही मेंशन कर दिया गया था, जो एडमिनिस्ट्रेटिव मिनिस्ट्री होगी वो होगी ministry of health and family welfare. तो स्टार्टिंग में ministry of food processing industries था, बट एक्ट बनने के बाद में ministry of health and family welfare को सारी चीजें सौंप सौंप दी गई थी, क्योंकि कहीं ना कहीं आ, हमें हेल्थ से रिलेटेड ही चीजें देखनी है ना, फूड सेफ्टी और स्टैंडर्ड्स को लेकर के बात करनी है, तो यहाँ पर ministry of health and family welfare, जिसको ministry of health and family welfare, ठीक है, MOHFW को यहाँ पर ये सारा काम जो है वो सौंप दिया गया। इसका आप थोड़ा सा स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो आप ले सकते हो, बहुत जल्दी जल्दी से स्क्रीनशॉट लो, ज़्यादा टाइम मत लगाओ, ठीक है। I hope आपको पीछे की चीज़ जो है वो प्रॉपर क्लियर हो गई, ठीक है।
तो क्वेश्चन जो था वो इजी था। थर्ड क्वेश्चन हमारे सामने आता है, इस पे हम स्टार मार्क कर लेते हैं कि अगर आपने इसके बारे में रेगुलेशन को नहीं पढ़ा था तो आप इस क्वेश्चन को नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो ये है कि आप इसको छोड़ना पड़ेगा आपको, अगर आपने तुक्का लगा करके सही कर लिया, थोड़ा सा अगर आपने लॉजिक वगैरह लगा लिया, आपने कुछ अंडरस्टैंडिंग को यूज़ कर लिया, तो शायद आप इसको करेक्ट कर पाते हैं, अगर आपने थोड़ा बहुत समझ के चीज़ें करी होंगी। अदरवाइज हम ये कहते हैं कि ये क्वेश्चन भी थोड़ा बहुत छोड़ने लायक था। तो अभी तक हमें कितने क्वेश्चन मिले, तीसरा क्वेश्चन है ये हमारे सामने। द वेंडिंग कार्ट की अगर हम बात करते हैं, the vending cart working surface should be at least dash centimetre above the ground. Options दिए गए हैं 70 टू 80 सेंटीमीटर, या फिर 80 टू 100 सेंटीमीटर, या फिर यहाँ 70 टू, ए, 60 टू 70 सेंटीमीटर, या फिर यहाँ पर 85 से 95 सेंटीमीटर, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ये चीज़ समझनी है। तो क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, वेंडिंग कार्ट, यानी कि आप देखते हो कि छोटे-छोटे जो स्टॉल लगे होते हैं, स्पेशली अगर हम बात करते हैं जो, अ, फूड को लेकर के जो हब बने होते हैं, ठीक है, क्लीन स्ट्रीट फूड हब होते हैं, वहाँ पर बहुत सारे वेंडिंग कार्ट हमें देखने को मिलते हैं, ठीक है, वेंडिंग कार्ट देखने को मिलते हैं, जिनको हम फूड वेंडिंग कार्ट बोलते हैं, ठीक है। तो अब क्या होता है कि उनका पूछ रहा है कि हाइट कितना होता है, वो ज़मीन से, अ, उनका हाइट कितना होता है, वो कितना होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर मिनिमम अगर हम देखें तो वो 60 से 70 सेंटीमीटर यहाँ पर होना चाहिए, इतना ऊंचाई पे होना चाहिए। और इसके अलावा और कुछ पैरामीटर्स की ज़रूरत होती है, उनको अगर हम देखें तो यहाँ पर उनको आप ध्यान से समझ लो, ठीक है। तो यहाँ पर आपके सामने जो है वो यहाँ पर देखो ये कहाँ से क्वेश्चन आया था उसको मैं अगर आपको बताऊं तो इस बात को आप ध्यान से समझना। तो यहाँ पर देखो जो आपका क्वेश्चन आया था वो हमारा क्वेश्चन आया था कहाँ से, food safety and standard regulation से क्वेश्चन आया था। अब जैसे कि मैंने पीछे आपको बताया था इन्फेंट वाला, इन्फेंट वाला अलग रेगुलेशन से आया था, ये क्वेश्चन अलग रेगुलेशन से आया था। पहला एक्ट हो गया, रूल्स हो गया, रेगुलेशन नंबर जो 1 है, ठीक है, ये वाला जो रेगुलेशन है हमारा food safety and standard regulation 2011 for the licensing and registration. तो इन सारे रेगुलेशंस को हम अपने फूड सेफ्टी ऑफिसर वाले एग्जाम में तो पढ़ते हैं, बट असिस्टेंट में हम नहीं पढ़ते हैं। बट अभी आपकी क्लास में ऐड कर दिया गया है पूरा का पूरा रेगुलेशन, आप एप्लीकेशन पे देख सकते हो, ठीक है। तो एप्लीकेशन पे आपको पूरा का पूरा रेगुलेशन मिल जाएगा, इसके कुछ हाईलाइटेड पॉइंट्स भी आपको मिल जाएंगे, वो हाईलाइट करके वहां पर दिए गए, ठीक है। तो यहाँ पर यहाँ से ये हमारा क्वेश्चन आया था। अब इस पूरे को अगर हम डिवाइड करते हैं इस रेगुलेशन को, तो यहाँ पर भी अगर देखो तो इसको भी फर्दर हम कुछ चैप्टर्स में डिवाइड करते हैं, जैसे पीछे वाले रेगुलेशन को डिवाइड किया गया था, जैसे हमने पीछे डिवाइड किया था वैसे ही हम यहाँ पर भी इस रेगुलेशन को डिवाइड करेंगे। और यहाँ पर अगर हम डिवाइड करेंगे तो टोटल यहाँ पर कितने हैं, टोटल अगर आप यहाँ पर देखोगे टोटल हम यहाँ पर 2 चैप्टर्स में डिवाइड करते हैं। कितने चैप्टर्स में डिवाइड करते हैं, 2 चैप्टर्स में डिवाइड करते हैं। तो आपके सामने 2 चैप्टर्स दिए गए हैं। उसके अलावा अगर हम यहाँ पर आगे देखेंगे तो यहाँ पर इनको हम शेड्यूल में डिवाइड करते हैं। तो कितने शेड्यूल में डिवाइड किया गया है, शेड्यूल 4 है। तो पहला शेड्यूल है और जिसमें हम किस बारे में बात करते हैं, हम इस बारे में बात करते हैं कौन से फूड बिजनेस जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर में आएंगे, शेड्यूल नंबर दो में हम बात करते हैं कि फॉर्म्स के बारे में अगर आपको यहाँ पर अप्लाई करना है, अगर आपको नया फॉर्म अप्लाई करना है, ठीक है, आपको रजिस्ट्रेशन कराना है, आपको लाइसेंस के लिए अप्लाई करना है, आपको रिन्यू कराना है, तो उसके लिए कौन से फॉर्म होते हैं वो सब आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। फी कितनी देनी होती है, अगर सेंट्रल गवर्नमेंट का लाइसेंस है, स्टेट गवर्नमेंट का लाइसेंस है, तो उस केस में आपको कितना फीस देना होगा वो सब कहाँ पर मिलेगा, वो हमें शेड्यूल नंबर थ्री में मिलेगा। आपका क्वेश्चन जो आया था वो शेड्यूल नंबर फोर से आया था। अब शेड्यूल नंबर फोर से जो क्वेश्चन आया था, तो शेड्यूल नंबर फोर को भी अगर हम फर्दर डिवाइड करते हैं तो उसको भी टोटल पांच पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, ठीक है। शेड्यूल नंबर फोर को कितने पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, पांच पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। तो यहाँ से भी थोड़े बहुत क्वेश्चन बन सकते हैं, आप ध्यान देना। तो शेड्यूल नंबर फोर जो है वो कहता है कि general hygiene and sanitary practices to be required by food business operator, यानी कि कोई भी फूड बिजनेस ऑपरेटर है उसको लेकर के अगर हम बात करें, वो कोई भी फूड बिजनेस कर रहा है तो उसको लेकर के यहाँ पर कुछ जनरल हाइजेनिक और सैनिटरी प्रैक्टिसेस की जरूरत होती है, वो उसको यहाँ पर फॉलो करनी होती है। तो उनको यहाँ पर अकॉर्डिंग टू द बिजनेस यहाँ पर पांच कैटेगरी में डिवाइड किया गया। सबसे पहला है पार्ट वन। पार्ट वन में general and hygiene hygienic and sanitary practices to be followed by petty food business operator, यानी कि जिनका छोटा फूड बिजनेस है उनको लेकर के यहाँ पर बात कर रहा है। तो यहाँ पर यानी कि जिनका छोटा फूड बिजनेस है उनको केवल रजिस्ट्रेशन चाहिए होगा, और इसी वाले पार्ट से आपका क्वेश्चन आया था। तो क्वेश्चन कहाँ से आया था, इसी वाले से आया था। इसको जब हम और डिटेल में अंदर पढ़ते हैं तो हमें उसका एकदम प्रॉपर आंसर मिलता है जो आपका पूछा गया था कि वेंडिंग कार्ड का हाइट कितना होना चाहिए। तो आप देखो ये आपके सिलेबस में नहीं है, तो कोई भी टीचर अगर आपको पढ़ाएगा तो ये आपको चीज़ें नहीं पढ़ाएगा, ठीक है। बेसिकली आपको कोई भी नहीं पढ़ाएगा क्योंकि जरूरत ही नहीं है वहां पर। तो इस वजह से ये क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसको आप डाल सकते हो, ये क्वेश्चन टफ था, ठीक है। तो कितने क्वेश्चन हो गए हमारे, तीन क्वेश्चन हुए अभी तक, ठीक है। पार्ट नंबर टू में बात करते हैं तो जनरल रिक्वायरमेंट्स यहाँ पर भी है, बट किसके लिए है, फूड बिजनेस ऑपरेटर लाइसेंस के लिए, यानी कि जो बड़े फूड बिजनेस ऑपरेटर हैं उनके लिए यहाँ पर, ठीक है। अभी तक क्या था, पहले जो छोटा था फिर बड़े के लिए। उसके बाद में थर्ड पार्ट में जो है, थर्ड पार्ट में कौन कौन से प्रोडक्ट है, specially milk and milk product, ठीक है। मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट्स को थर्ड पार्ट में इंक्लूड किया गया। इनको लेकर के क्या क्या हाइजेनिक और सैनिटरी प्रैक्टिसेस रिक्वायर्ड है वो यहाँ पर है। पार्ट नंबर फोर में अगर हम जाते हैं तो यहाँ पर मीट प्रोडक्ट्स को इंक्लूड किया गया है, यानी कि मीट प्रोडक्ट्स को लेकर के यहाँ पर कौन कौन से general hygienic and sanitary practices follows करने हो, फॉलो करने होते हैं फूड बिजनेस ऑपरेटर को, वो यहाँ पर मेंशन किए गए हैं। उसके बाद में लास्ट में अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर पार्ट फाइव में जो सैनिटरी एंड हाइजेनिक प्रैक्टिसेस की अगर बात करते हैं तो यहाँ पर जैसे कि फूड सर्विस एस्टैब्लिशमेंट हो गया, कैटरिंग वगैरह हो गया, इनको लेकर के क्या क्या चीज़ें होती हैं वो यहाँ पर मेंशन करी गई हैं, ठीक है। तो पहले वाले पार्ट को अगर हम थोड़ा सा और आगे जाते हैं, जो सबसे पहला पार्ट था आपका क्वेश्चन वहीं से आया था। तो जो आपका क्वेश्चन सबसे पहला आया था वो आपका क्वेश्चन यहाँ से ही आया था। तो सैनिटरी एंड हाइजीन जो प्रैक्टिसेस हैं, तो सबसे पहला वाला था जहाँ पर पिटी फूड मैन्युफैक्चरर्स थे, उसके अंदर जाकर के भी एक हेडिंग है sanitary and hygiene practices requirement for the street food, street food vendors, उनको लेकर के and unit other than manufacturing processing. तो यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें मेंशन है। कुछ चीज़ें तो बहुत कॉमन है, जैसे कि potential source of contamination like rubbish, waste water, toilet facilities, open drains और stay, stray animals shall be avoided. तो यहाँ पर कहने का मतलब यही है कि प्रॉपर आपको साफ सफाई रखनी है वहाँ पर चीज़ें, आपको ध्यान रखना है कि वेस्ट वाटर और टॉयलेट फैसिलिटीज इन सबका होना चाहिए, ड्रेनेज सिस्टम प्रॉपर होना चाहिए, साथ ही साथ में एनिमल्स वगैरह वहाँ पर नहीं होने चाहिए, ये सब चीज़ें अलाउड नहीं होनी चाहिए। तो कहने का मतलब ये सब चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। द सरफेस एरिया ऑफ जो वेंडिंग कार्ट है वो पूरी तरीके से come in contact with the food और food storage utensil shall be built of solid rust corrosion resistance होना चाहिए। तो कहने का मतलब है कि अगर कोई वेंडिंग कार्ट है उसके ऊपर क्या करते हो आप, फूड को रखते हो, आप बर्गर बनाता है, कोई चाउमीन बनाता है, कुछ भी बनाता है, ठीक है, तो वहां पर अगर आप उसकी रख के पैकिंग कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, काट के दे रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, तो वो प्रॉपर क्लीन और सरफेस एरिया काफी अच्छा होना चाहिए। तो सबसे बेस्ट होता है स्टेनलेस स्टील। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कोरोजन रेजिस्टेंस होना चाहिए, तो कोरोजन रेजिस्टेंस तभी होगा स्टेनलेस स्टील का अगर हम यूज करेंगे तो वो यहाँ पर प्रॉपर क्लीन होगा, ठीक है। तो ये सारी बातें। अब इसके देखो यहाँ पर एक पॉइंट लिखा था, यही आपके पेपर में उठा के दे दिया गया है कि कितना उसका हाइट होना चाहिए। तो working surface of the vending cart shall be clean, hygienic, impermeable and easy to clean होना चाहिए, like the stainless steel, placed at least 60 to 70 centimetre from above ground. अब ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं रेगुलेशन में, बट क्या आपको पता है वहां से क्वेश्चंस बनेंगे? तो अगर आप इनके पीछे जाकर के अपना टाइम वेस्ट करते हो तो आप जो क्वेश्चंस कर सकते थे उनको आपको स्किप करना पड़ेगा, क्योंकि आप उनको रिवाइज नहीं कर पाओगे पेपर से पहले। तो ये आपको समझ में आया ये क्वेश्चन कहाँ से आया था, तो इसको हम डाल सकते हैं टफ क्वेश्चन में की कैटेगरी में। तो तीन क्वेश्चन हमारे हो गए, ठीक है, तीन क्वेश्चन हमारे यहाँ पर हो गए। तो स्क्रीनशॉट ले लो बहुत जल्दी से, ठीक है, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। तो स्ट्रीट फूड वेंडिंग वेंडर्स को लेकर के क्या क्या थोड़ा यहाँ पर इनको चीज़ें ध्यान देनी होती है वो सब यहाँ पर मेंशन है। सेकंड स्लाइड का भी स्क्रीनशॉट ले लो, इसको हम और डिटेल में नहीं पढ़ेंगे। एप्लीकेशन पे ये स्लाइड ऑलरेडी ऐड हो जाएगा, क्लास भी वहाँ पर अवेलेबल हो जाएगी, तो उनको प्रॉब्लम नहीं है, वो लोग आप प्रिंट लेना चाहो तो प्रिंट ले सकते हो, ठीक है। उसके बाद में देखो हमारे सामने क्वेश्चन नंबर सेवन आता है। क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या पूछ रहा है कि what is the full form of TOCP। तो ये जो क्वेश्चन है इसको हम कह सकते हैं ये भी कोई बहुत ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं था। अगर आपको थोड़ा बहुत भी आइडिया होगा इसको लेकर के, अगर आपने रुको के बारे में पढ़ा होगा तो उसी टाइम पे आपने इसके बारे में भी थोड़ा बहुत देखा होगा, क्योंकि ये एक तरीके का हम कह सकते हैं केमिकल कंपाउंड होता है जो हमारे लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल होता है, बट इसके कुछ एप्लीकेशंस भी होते हैं। तो सिंपली यहाँ पर इसका फुल फॉर्म पूछा है, तो ट्राई ऑर्थो कार्बन फॉस्फेट है, ठीक है, या फिर टेट्रा ऑर्थो कार्बन फॉस्फेट है, या फिर टेट्रा ऑर्थो क्रेसाइल फॉस्फेट है, या फिर ट्राई ऑर्थो क्रेसाइल फॉस्फेट है, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़ा बहुत कंफ्यूजन आपको ट्राई और टेट्रा में हो सकता है, बट एग्जैक्टली करेक्ट आंसर की बात करते हो तो ट्राई ऑर्थो क्रेसाइल फॉस्फेट हमारा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है।
अब इसके पीछे की चीजें थोड़ा समझो तो ट्राई ऑर्थो क्रेसाइल फॉस्फेट जो है, हम इसको बेसिक लैंग्वेज में अगर समझें कि आखिर में ये है क्या, तो यहाँ पर ये क्या है कि एक तरीके से आप ये कह सकते हो कि एक केमिकल कंपाउंड है, बेसिकली केमिकल कंपाउंड ही है, ठीक है। दूसरी चीज ये है कि is associated with the several significant health risk. इससे हमें कई सारे हेल्थ रिस्क देखने को मिलते हैं, जैसे कि primarily due to its neurotoxic properties. तो यहाँ पर इसकी कैसी प्रॉपर्टी है, न्यूरोटॉक्सिक प्रॉपर्टी। अब न्यूरोटॉक्सिक प्रॉपर्टी है तो हेल्थ तो खराब होगी ना, तो यहाँ पर हमें बहुत सारे हेल्थ रिस्क देखने को मिलते हैं। अगर कोई इंडिविजुअल एक्सपोज हो जाता है टीओसीपी को लेकर के, यानी कि when individual are expose to TOCP, अब एक्सपोज कैसे होगा, या तो उसकी बॉडी में चला जाए, आइदर थ्रू इंजेक्शन होगा, अगर आप सांस ले रहे हो तो एयर के थ्रू अगर आपकी बॉडी में चला जा रहा है, और स्किन कॉन्टेक्ट अगर हो जाता है, आप टच हो जाते हो उससे, it can lead to various health problem. तो इसकी वजह से बहुत सारी हेल्थ प्रॉब्लम हमें देखने को मिल सकती है। कैसी कैसी हेल्थ प्रॉब्लम, तो जिसके बहुत बड़े बड़े नाम है, तो इसको आप जस्ट नाम याद रखना, ठीक है। थोड़ा सा मैं यहाँ पे समझा दूंगा, स्क्रीनशॉट ले लेना और नाम याद रखना। तो नाम यहाँ पर क्या है, पहला है ऑर्गेनो, ठीक है। तो देखो organo, organophosphate induced delayed neuropathy, जिसको हम OPIDN, तो शॉर्ट फॉर्म में हो सकता है इसका नाम आपसे पूछ लिया जाए, ठीक है। तो TOCP is known cause of क्या है, OPIDN। OPIDN का मतलब ऑर्गेनोफॉस्फेट इंड्यूस्ड डिलेड न्यूरोपैथी, ठीक है। इज अ न्यूरोलॉजिकल, नाम से ही लग रहा है न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है that affect the peripheral nervous system. तो जब भी आप देखते हो कि कोई भी डिजीज अगर हमें ऐसी देखने को मिलती है जो न्यूरोलॉजिकल है, ठीक है, तो वहां पर हमें क्या चीज देखने को मिलती है, हमें देखने को मिलता है कि हमारा नर्वस सिस्टम वहां पर कुछ ना कुछ डिफेक्ट हो जाता है। OPIDN typically develops a few week after exposure. तो आपको जैसे एक्सपोजर होगा तो थोड़े टाइम के बाद में आपके ऊपर ये डेवलप होगा। तो ये सारी, और यहाँ पर इसके बाद में बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस आगे होने लगते हैं, बट इतना याद नहीं रखना। Acute toxicity in case of, अगर हम यहाँ पर देखते हैं टीओसीपी पॉइजनिंग अगर देखने को मिलता है, सिम्टम में इंक्लूड यहाँ पर नोजिया हो जाता है, हमें वोमिटिंग हो जाती है, एब्डोमिनल पेन होने लगता है, डायरिया हो जाता है, स्वेटिंग होती है, साथ ही साथ यहाँ पर क्या होता है, कंफ्यूजन, हेडेक होता है। उसके बाद में आप देखोगे मसल वीकनेस, तो हेडेक तो नॉर्मल है, बहुत सारी चीज़ों में होता है, बट यहाँ पर आपको इसकी वजह से भी देखने को मिलेगा। तो सबसे पहला हमारा नॉर्मल चीज़ों में आप देखते हो किसी भी चीज़ का हमें एक्सपोजर आता है, अगर कोई भी बहुत सेंसिटिव कैंडिडेट है तो उसके सर दर्द सबसे पहले स्टार्ट होता है, ठीक है, फिर उसे वॉमिटिंग होना और ये सब डायरिया वगैरह धीरे धीरे चीज़ें होना स्टार्ट होती हैं। क्रोनिक हेल्थ इफेक्ट की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर रिपीटेड और chronic exposure to TOCP can have the long term health effect हो सकते हैं, जैसे कि क्रोनिक Neurological problems, memory and cognitive impairments and other neurological disorders हमें देखने को मिलते हैं। तो मेमोरी को लेकर के भी डिसऑर्डर्स हमें देखने को मिल सकते हैं। तो ये कहने का मतलब ये है कि क्रोनिक हेल्थ इफेक्ट्स आगे जाकर के हमें हो सकते हैं, बहुत ज़्यादा घातक हो सकती हैं ये चीज़ें। रेस्पिरेटरी एंड स्किन इरिटेशन हमें हो सकता है, ठीक है, बेसिक है चीज़ें। तो it's important to note that, but इन सारी चीज़ों के साथ में आपको एक चीज़ और ध्यान देनी है, but it's important to note that TOCP, जिसको हम क्या बोलते हैं, triorthocresyl phosphate, is used in various industrial application. अब इसके बहुत सारे नुकसान भी हैं, बट इंडस्ट्री में यूज होता है, कुछ इसके एप्लीकेशंस भी हैं। And occupational exposure to this compound is a concern for worker in certain industries. Strict safety measures और protective equipment are necessary to minimize the risk of exposure in occupational setting. क्या होता है, पहली बात तो ये बहुत खतरनाक है हमारी हेल्थ के लिए, बट इंडस्ट्री में कहीं कहीं यूज़ भी होता है। बट इंडस्ट्री में जब ये यूज़ होता है तो उन वर्कर्स को बोला जाता है कि जो भी प्रोटेक्टिव मेजर्स हैं आप उनको लेकर के चलो, जिससे इसका एक्सपोजर कम से कम हो और हेल्थ रिस्क ना हो। तो कुछ चीज़ें खतरनाक तो होती हैं, बट इंडस्ट्री में उनके कुछ यूजेस भी होते हैं, तो इस वजह से उनको वहाँ पर किया जाता है। तो अभी तक हमें बहुत ज़्यादा टफ जो क्वेश्चंस मिले वो तीन क्वेश्चंस ही मिले। क्वेश्चन नंबर एट हमारे सामने है कि the scientific panel does not offer expert opinion on. तो ये क्वेश्चन हम कह सकते हैं इजी क्वेश्चन था। अगर आपने 2021 से भी क्लासेस वगैरह देखी होंगी, नोट्स वगैरह पढ़े होंगे, साइंटिफिक पैनल को लेकर के कोई भी क्लास और ये सब चीज़ें डिस्कस करी होंगी, तो ईजिली आप इस क्वेश्चन को कर पाते। तो ये क्वेश्चन जो था वो टफ नहीं था, ठीक है। तो यहाँ पर the scientific panel does not offer expert opinion, तो यहाँ पर आपसे क्वेश्चन डायरेक्टली यही पूछ रहा है कि इनमें से कौन सा एक ऐसा इशू है जिसपे साइंटिफिक पैनल ही नहीं है। क्वेश्चन यही है। तो scientific panel does not offer the expert opinion on, पहला ऑप्शन है न्यूट्रास्यूटिकल्स, दूसरा ऑप्शन है बायोलॉजिकल हैजार्ड, तीसरा ऑप्शन है रिकमेंडेड डाइटरी अलाउंसेस, चौथा ऑप्शन है हमारा कंटामिनेंट्स को लेकर के। तो अगर आपने इसको पढ़ा होगा तो यहाँ पर आप देखोगे जो ऑप्शन नंबर सी है वो हमारा करेक्ट होगा, क्योंकि इसको लेकर के कोई भी साइंटिफिक पैनल हमारे यहाँ पे नहीं बनाया गया है। तो यहाँ पर ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्या, रिकमेंडेड डाइटरी अलाउंसेस, ठीक है। अब यहाँ पर देखो साइंटिफिक पैनल को लेकर के फर्दर अगर कोई क्वेश्चन आता तो आप गलत मत करो, इस चीज को ध्यान रखो। तो साइंटिफिक पैनल और साइंटिफिक कमिटी दो टर्म्स आप सुनते होगे। तो जब हम FSSAI की बात करते हैं तो food safety and standard authority of India यानी कि FSSAI, FSSAI एक बहुत बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है। एक तरीके से ये सिंगल रेफरेंस पॉइंट है हमारी कंट्री में फूड सेफ्टी को लेकर के, फूड स्टैंडर्ड्स को लेकर के। FSSAI जो भी डिसीजंस लेगा वो एकदम सबसे इंपॉर्टेंट होंगे। सेंट्रल गवर्नमेंट डिसीजन ले रही है अगर FSSAI डिसीजन ले रहा है समझ लो, ठीक है। उसके बाद में जो भी डिसीजंस लिए जाएंगे उनको इंप्लीमेंट करना स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है।
तो यहाँ पर क्या होता है कि जब हम स्टैंडर्ड्स वगैरह बनाते हैं तो यहाँ पर scientific committee and scientific panel, दो चीजें निकल के आती हैं सबसे इंपॉर्टेंट। तो सबसे पहले साइंटिफिक पैनल्स होते हैं। साइंटिफिक पैनल्स में क्या होता है, डिफरेंट डिफरेंट मेंबर्स होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट रिसर्च बैकग्राउंड से होते हैं, कई साइंटिस्ट होते हैं, कई सारे रिसर्च स्कॉलर्स होते हैं। तो वो लोग मिलकर के एक पैनल बनाते हैं जिसकी जैसी एक्सपर्टीज होती है। जिसको अगर फूड एडिटिव का अच्छा नॉलेज है तो वो फूड एडिटिव वाले पैनल में रहेगा, जिसको एंटीबायोटिक के बारे में, जेनेटिकली मॉडिफाइड के बारे में नॉलेज है तो वो उसके अकॉर्डिंग उस पैनल में होगा। तो ऐसे करके बहुत सारे पैनल्स होते हैं। तो हमारे एट प्रेजेंट हमारे पास में 21 पैनल है, ठीक है, 21 पैनल है। अब इन 21 पैनल्स को भी डिवाइड कर दिया गया है टू पैनल्स में। 21 को डिवाइड कर दिया गया है टू पैनल्स में। सबसे पहला आता है हॉरिजॉन्टल पैनल, दूसरा आता है हमारे सामने वर्टिकल पैनल। एक है हमारा हॉरिजॉन्टल, एक है हमारा वर्टिकल। अब दोनों में क्या डिफरेंस है? अब यहाँ पर हॉरिजॉन्टल पैनल जो है उसमें हमारे टोटल 10 हैं, वर्टिकल पैनल जो है वो 11 है। तो 10 और 11 कितने हो गए, 21 हो गए। अब आपको याद कैसे रखोगे कि हॉरिजॉन्टल कौन सा है, वर्टिकल कौन सा है, ठीक है। तो इसको याद करने के लिए क्या करना है कि करंटली फूड अथॉरिटी के पास में कितने हैं, 21 पैनल है, 11 वर्टिकल है और 10 हॉरिजॉन्टल है। तो सबसे पहले अगर हॉरिजॉन्टल पैनल्स की अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो हॉरिजॉन्टल पैनल्स को जब हम पढ़ते हैं तो देखो सबसे पहले क्या लिखा गया है, फूड एडिटिव्स और फ्लेवरिंग और प्रोसेसिंग एड्स और material in contact with food, ठीक है। तो पहला हॉरिजॉन्टल पैनल क्या है, ये है। कैसे याद रखना है अभी बताएंगे कि कंफ्यूजन ना हो हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल पैनल में, वो भी हम समझेंगे, ठीक है। दूसरा क्या है, पेस्टिसाइड रेसिड्यू को लेकर के भी है पैनल, एंटीबायोटिक रेसिड्यू को लेकर के भी है panel, genetically modified organism and foods को लेकर के भी है, बायोलॉजिकल हजार्ड को लेकर के भी है panel, contaminants in the food chain इसको लेकर के भी है पैनल, लेबलिंग एंड क्लेम्स को लेकर के, एडवर्टाइजमेंट को लेकर के है panel, method of sampling and analysis को लेकर के है पैनल, न्यूट्रिशन एंड फोर्टिफिकेशन को लेकर के पैनल है, पैकेजिंग को लेकर के पैनल है। तो यहाँ पर हॉरिजॉन्टल में टोटल कितने हैं, 10 पैनल्स हैं, ठीक है। अब ये जो पैनल है इसमें आपको एक चीज दिख रही होगी कि ये सब फूड से रिलेटेड है। फूड एडिटिव क्या है, फूड एडिटिव कोई फूड है? फूड एडिटिव कोई भी फूड नहीं है, फूड एडिटिव फूड से रिलेटेड है। पेस्टिसाइड रेसिड्यू क्या फूड है? नहीं, वो फूड से रिलेटेड है, ठीक है। एंटीबायोटिक रेसिड्यू क्या है? फूड से रिलेटेड है। कंटामिनेंट्स क्या है? फूड से रिलेटेड है। पैकेजिंग क्या फूड है? फूड से रिलेटेड है। न्यूट्रिशन क्या है? न्यूट्रिशन क्या फूड है? नहीं, न्यूट्रिशन से रिलेटेड है, ए, फूड से रिलेटेड है। सैम्पलिंग एंड एनालिसिस क्या है? फूड से रिलेटेड है, ना कि ये फूड है। बट जब अगर हम वर्टिकल पैनल्स की बात करते हैं तो यहाँ पर एक मेजर डिफरेंस हमें देखने को मिलता है। क्या मेजर डिफरेंस हमें ये देखने को मिलता है कि हम हॉरिजॉन्टल वाले में फूड से रिलेटेड चीजों की बात कर रहे हैं, लेबलिंग उससे रिलेटेड है, कंटामिनेंट्स उससे रिलेटेड है, फूड एडिटिव उससे रिलेटेड है, और वहां पर हम जब बात करते हैं रेसिड्यू की वो भी उससे रिलेटेड है। बट जब हम यहाँ पर वर्टिकल की बात करते हैं तो ये क्या है, ये डायरेक्टली फूड है, डिफरेंट टाइप ऑफ फूड है। कैसे? पहला वर्टिकल पैनल आता है हमारा फंक्शनल फूड। फंक्शनल फूड क्या है? फूड है। न्यूट्रास्यूटिकल्स क्या है? फूड है, हम डायरेक्टली उसको कंज्यूम करते हैं, ठीक है। दूसरा क्या है? फिश एंड फिशरीज प्रोडक्ट, ये क्या है? ये भी फूड है।
उसके बाद में सीरियल्स एंड पल्सेस क्या है, फूड है। उसके बाद में फ्रूट एंड वेजिटेबल्स क्या है, फूड है। उसके बाद में मीट हो गया, फूड है, मिल्क हो गया, ऑयल, ऑयल हो गया, ठीक है, स्वीट हो गया, कन्फेक्शनरी हो गया, ये सब क्या है, फूड है। वाटर क्या है, फूड है। स्पाइसेस के एंड कलरिंग हब्स क्या है, फूड है। अल्कोहलिक बेवरेजेस क्या है, फूड है। इन सबको हम डायरेक्टली क्या कर सकते हैं, कंज्यूम कर सकते हैं। तो ये सब क्या है, फूड है। आपको इसमें कहीं भी, आपको इसमें कहीं भी रिकमेंडेड डाइटरी अलाउंसेस देखने को मिला? नहीं देखने को मिला, नहीं देखने को मिला। इसका मतलब इसको लेकर के कोई भी पैनल नहीं है। तो सबसे पहले आप इसका स्क्रीनशॉट लो। यहाँ पर देखो हॉरिजॉन्टल पैनल में क्या है, ये सब फूड से रिलेटेड है, ये सब क्या है, फूड से रिलेटेड है, ना कि फूड है, ठीक है। चाहे पैकेजिंग हो, चाहे न्यूट्रिशन हो, चाहे एनालिसिस हो, चाहे बायोलॉजिकल हैजार्ड हो। दूसरा क्या है, वर्टिकल वाले में ग्यारह है, बट ये क्या है, ये एक्चुअल में फूड है, डिफरेंट टाइप ऑफ फूड है। इसका भी एक आप एक स्क्रीनशॉट लो, ठीक है। नेक्स्ट स्लाइड पे मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन हमारे सामने आता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन की अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो ये क्वेश्चन भी इजी है, ठीक है, काफी इजी क्वेश्चन है। अगर आपने फूड सेफ्टी स्टैंडर्ड एक्ट को अच्छे से पढ़ा है, जिस डिटेल में मैंने आपको पढ़ाया है, अगर आप पढ़ के जाओगे तो कोई भी क्वेश्चन आप स्किप नहीं करोगे। क्वेश्चन नंबर नाइन है, क्वेश्चन नंबर नाइन क्या है, which of the following is a function of the designated officer. Directly यहाँ पर यही पूछ रहा है कि डेजिग्नेटेड ऑफिसर का फंक्शन क्या होता है। वीडियोस अगर आपने अटेंड किए होंगे, चिल्ला चिल्ला करके वहां पर हर बार में बताया है कि एफएसओ के क्या फंक्शंस होते हैं, डेजिग्नेटेड ऑफिसर के क्या फंक्शंस होते हैं, सबको हमने बहुत अच्छे से पढ़ा है। तो ऑप्शंस दिए गए हैं कि which of the following is a function of the designated officer. पहला है receiving reports and sample from the food safety officer in his area of jurisdiction. Option number two है analysis, analysing the food sample in the laboratory. Option number two, ordering the offender to compensate the representative in case of the customer injury or the death. Option number three. Option number four है conducting and inspection of an industrial facility that manufacturers or the processes processed food. ठीक है, तो यहां पर देखो अगर हम बात करते हैं, यहां पर अगर हम बात करते हैं तो यहां पर आप देखो जो हमारा करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा करेक्ट होगा। ऑप्शन नंबर ए क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा करेक्ट होगा। कैसे करेक्ट होगा, तो जो डेजिग्नेटेड ऑफिसर होता है वो क्या करता है, डेजिग्नेटेड ऑफिसर डिस्ट्रिक्ट में एक डेजिग्नेटेड ऑफिसर होता है, फूड सेफ्टी ऑफिसर जो भी काम करता है उससे वो रिपोर्ट वगैरह कलेक्ट करता है, उनको प्रॉपर मैनर में रखता है, पूरा रिकॉर्ड मेंटेन करके रखता है। दूसरा है analysing the food sample in the food laboratory, ये कौन करता है, ये फूड एनालिस्ट करता है, तो ये डेजिग्नेटेड ऑफिसर नहीं करता है। Ordering the offender to compensate the representative in case of customer injury और डेथ। सपोज दैट कोई, कोई कंज्यूमर है जिसने मार्केट से कोई फूड प्रोडक्ट्स परचेज किया, अगर उसने कंज्यूम किया, कंज्यूम करने के बाद में उसको बहुत ज़्यादा इंजरी हुई, ग्रीवेंस इंजरी हुई, ठीक है, उसको एक तरीके से हेल्थ हजार्ड देखने को मिलता है, या फिर हम देखते हैं उसकी डेथ हो जाती है। अगर उसकी डेथ हो जाती है तो उस, उसके बिहाफ पे कोई विक्टिम होगा, कोई रिप्रेजेंटेटिव होगा, जो मतलब जो विक्टिम था उसका कोई रिप्रेजेंटेटिव होगा, तो वहाँ पर उसको कंपनसेशन दिया जाता है, कंपनसेशन मिलता है ना, पाँच लाख रुपए, दस लाख रुपए, तो हर केस में फूड लॉ में मेंशन है। तो उसको लेकर के कौन ऑर्डर देगा, उसको लेकर के ऑर्डर कौन देगा, तो यहाँ पर देखो लिखा गया है, ये जो ऑर्डर देगा ये हमारा एडजुडिकेटिंग ऑफिसर देता है, एओ जिसको बोलते हैं। तो इसको लॉ का बहुत अच्छा नॉलेज होता है। तो स्टेट गवर्नमेंट जो होती है तो वहाँ पर जो हम कह सकते हैं जिसको बहुत अच्छा नॉलेज होता है लॉ का, या फिर मजिस्ट्रेट वगैरह जो होते हैं, उनको यहाँ पर अपॉइंट किया जाता है as a adjudicating officer. Adjudicating officer का मतलब यहाँ पर क्या है कि वो जो न्यायिक निर्णय होता है, जो भी डिसीजंस वगैरह लेने होते हैं, जैसे कि हमारा कोर्ट होता है वैसे ट्रिब्यूनल्स वगैरह होते हैं फूड को लेकर के, तो वो यहाँ पर जो भी लीगल डिसीजंस लेने होते हैं वो लेते हैं। Conducting an inspection of the industrial facility that manufacture और प्रोसेस फूड। तो इंस्पेक्शन वगैरह जो होता है वो कौन करता है, वो फूड सेफ्टी ऑफिसर करता है। फूड सेफ्टी ऑफिसर का काम क्या होता है, इंस्पेक्शन करना। बट इनको चाहे तो commissioner of food safety arrange कर सकता है, बट ग्राउंड लेवल पे करता कौन है, inspection of an industrial facility वगैरह हो गया और भी चीज़ें हो गई, तो कौन करता है, फूड सेफ्टी ऑफिसर करता है। तो लोगों को थोड़ा कंफ्यूजन रहता है कमिश्नर ऑफ फूड सेफ्टी या फिर फूड सेफ्टी ऑफिसर में। तो फूड सेफ्टी ऑफिसर में डायरेक्टली लिखा गया है इंस्पेक्शन को लेकर के, वो तो उसका एक तरीके से पावर्स प्रोवाइड करी गई हैं फूड सेफ्टी ऑफिसर को, ठीक है। उसके बाद में कुछ और फंक्शंस वगैरह दिए गए हैं जिनको आप यहाँ पर देख लो। तो ये भी क्वेश्चन हमारा बहुत ज़्यादा टफ नहीं था, तो ऑप्शन नंबर ए जो था वो हमारा करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर। तो अगर हम डेजिग्नेटेड ऑफिसर को लेकर के थोड़ा और चीज़ें देखें तो यहाँ पर the function of the performed by the designated officer shall be as follows. तो ये हमें कहाँ से मिलेगा, ये जब हम food safety and standard act 2006 पढ़ेंगे तो बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि हमें food safety and standard act 2006 पढ़ना चाहिए या नहीं पढ़ना चाहिए, तो आपको पढ़ना चाहिए। जब आप food safety and standard act पढ़ रहे हो तो कुछ बातें आपको ध्यान रखनी है, मैं आपको बता देता हूँ, आपका समय बचेगा। जब आप food safety and standard act 2006 जब आप पढ़ो तो सबसे पहले तो जो पहला चैप्टर है उसको आप थोड़ा सा देख लो, और उसके बाद में जब आप वहाँ पर देखोगे तो वहाँ पर जो डिफिनीशंस वगैरह दी गई हैं सेक्शन नंबर थ्री में, वो आप पढ़ लेना। तो पहला चैप्टर आपको देख लेना है। उसके बाद में जब आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कौन सी चीज़ें हो जाती हैं वो आपको FSSAI रिलेटेड जो चैप्टर नंबर टू है, चैप्टर नंबर टू आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। थ्री को आप छोड़ सकते हो, फोर जब आप पढ़ोगे chapter number four, chapter number four में जस्ट आपको क्या देखना है, जस्ट आपको ये देखना है कि वहाँ पर जो आप देखो कुछ फंक्शनल फूड को लेकर के या और जो रेसिड्यूज को लेकर के कुछ बताए गए हैं सेक्शंस वगैरह, जस्ट आपको सेक्शंस देख लेने हैं। बट यहाँ पर जब हम बात करते हैं हमारा फाइव वाला जो है उसको आप एकदम याद रखना, इंपोर्ट से रिलेटेड जब भी क्वेश्चन बनता है तो वहां से बनता है। सिक्स को आप थोड़ा सा स्किप कर सकते हो, ठीक है। जब आप सेवन की बात करोगे तो सेवन हमारे लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो सेवन हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सेवन जो है वो कहाँ से स्टार्ट होता है, वो I think हमारा सेक्शन नंबर सेक्शन नंबर ट्वेंटी नाइन है। सेक्शन नंबर ट्वेंटी नाइन से आपका स्टार्ट होता है चैप्टर नंबर सेवन, और वो शायद हमारे हिसाब से आपका शायद सेक्शन नंबर फोर्टी टू तक रहता है। तो इसके बीच में जो भी सेक्शंस आते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। क्यों हो जाते हैं? चैप्टर नंबर सेवन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, एट थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है और नाइन देख लेना, इसके बाद में आप चाहो तो छोड़ सकते हो। चैप्टर नंबर सेवन बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यही बताता है कि आपको food safety officer, designated officer, commissioner of food safety, इनके पावर्स क्या होते हैं, इनके क्या क्या फंक्शंस होते हैं और टोटल किस तरीके से पूरा इन्फोर्समेंट होता है वो आपको यही चैप्टर समझाता है। तो इस वजह से ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। उसके बाद में देखो यहाँ पर डेजिग्नेटेड ऑफिसर के बारे में बात कर रहे थे तो हम थोड़ा सा देख लेते हैं। To issue और cancel a licence of the food business operator, क्या कर सकता है? लाइसेंस को लेकर के क्या काम कर सकता है? कैंसिल कर सकता है, इशू कर सकता है। कौन? Designated officer. ध्यान रहे फूड सेफ्टी ऑफिसर केवल रजिस्ट्रेशन को इशू कर सकता है, बट डेजिग्नेटेड ऑफिसर लाइसेंस को इशू कर सकता है, कैंसिल कर सकता है। बट फूड सेफ्टी ऑफिसर के पास में लाइसेंस को लेकर के कोई राइट नहीं होता है, तो फूड सेफ्टी ऑफिसर आपके लाइसेंस को इशू नहीं कर सकता, ना ही कैंसिल कर सकता है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो डेजिग्नेटेड ऑफिसर ही कैंसिल करेगा, तो डेजिग्नेटेड ऑफिसर थोड़ा ऊपर होता है फूड सेफ्टी ऑफिसर से। दूसरा आता है to prohibit the sale of any article of food which is an contravention of the provision of the act and rules and regulation made there under. तो सेकंड पॉइंट ये कह रहा है कि वो प्रोहिबिट कर सकता है सेल को लेकर के, prohibit the sale of the any article of food. अगर कोई भी आर्टिकल ऑफ फूड है वो किसी तरीके से कोई कॉन्ट्रावेंशन करता है किसी भी लॉ का, किसी भी सेक्शन का, तो वहां पर इसकी जो सेल है उसको प्रोहिबिट किया जा सकता है, यानी कि उसको रोक रोका जा सकता है उसकी सेल को। To receive to receive reports and the sample of article of the foods from the food safety officer, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो इस वजह से यहाँ पर प्रॉपर मैनर में लिखा गया है। तो जब भी आप इन चीज़ों को पढ़ोगे तो कोई डायरेक्टली उठा करके स्टेटमेंट आपसे पूछ लिया है, तो ये बात आप ध्यान रखना। To make recommendation to the commissioner of food safety for the sanction to launch prosecution in case of the contravention of the punishable with the imprisonment. अगर यहाँ पर देखो क्या होता है कि डेजिग्नेटेड ऑफिसर को लगता है किसी फूड बिजनेस ऑपरेटर ने कोई कॉन्ट्रावेंशन किया है, अब उसको कोर्ट में चार्ज करना है और ऑफिशियली चार्ज करना है, ऑफिशियली उसको कोर्ट में लेकर के जाना है, तो उसके लिए एक पूरा प्रोसेस होता है। अगर ये समझ में आता है कि उसने इतना बड़ा क्राइम किया है और उसको जेल भी होगी, जेल के साथ में उसको अब जो भी पेनाल्टी वगैरह इंपोज करनी है तो वो भी होगी। तो उस केस में कमिश्नर ऑफ फूड सेफ्टी के पास में एक रिक्वेस्ट करेंगे, एक रिकमेंड करेगा डेजिग्नेटेड ऑफिसर कि सर आप क्या कर दो, यहाँ पर सैंक्शन कर दो। सैंक्शन का मतलब होता है कि परमिशन देना है, अब जब तक वो परमिशन नहीं देंगे तब तक नहीं जाएगा। तो उनसे एक परमिशन लेना होता है, किस लिए, प्रोसिक्यूशन को लॉन्च करने के। लॉन्च प्रोसिक्यूशन का मतलब उनको ऑफिशियली कोर्ट में कैसे चार्ज करना है, उनके अगेंस्ट कैसे ट्रायल चलाना है किसी भी फूड बिजनेस ऑपरेटर को लेकर के, तो वो यहाँ से परमिशन मिल जाएगी, तो इसको लेकर के रिकमेंड कर सकता है। To sanction और launch prosecution in case of the contravention of the punishable with the fine. अगर फाइन, फाइन वगैरह लग रहा है, अगर इम्प्रिजनमेंट हो रहा है उसको लेकर के, फाइन वगैरह लग रहा है उसको लेकर के, वो यहाँ पर कर सकता है। तो ध्यान रहे यहाँ पर अगर इम्प्रिजनमेंट हो रहा है यानी कि मतलब उसको सजा होगी, जेल होगी, अगर ऐसा कोई लॉ का कंट्रावेंशन हुआ है तो कमिश्नर ऑफ फूड सेफ्टी क्या करेगा, वहां पर सैंक्शन करेगा बट रिकमेंड करेगा। But designated officer to sanction और launch prosecution in case of the contravention of the punishable with the fine. तो इस केस में क्या करना है, अगर फाइन है, केवल फाइन लग रहा है, पेनल्टी छोटा मोटा लग रहा है, तो उस केस में यहाँ पर डायरेक्टली वो यहाँ पर सैंक्शन कर सकता है, खुद ही कर सकता है डेजिग्नेटेड ऑफिसर। इसके अलावा कुछ और चीज़ें हैं जैसे कि टू मेंटेन रिकॉर्ड्स, जैसा कि आपको मैंने बताया कि जो भी रिकॉर्ड्स वगैरह होते हैं उनको मेंटेन करता है कौन, डेजिग्नेटेड ऑफिसर। कैसे रिकॉर्ड्स होते हैं, टेस्टिंग वगैरह होती है, इंस्पेक्शन वगैरह होते हैं आर्टिकल ऑफ फूड को लेकर के, इन सारी चीज़ों को लेकर के जो भी चीज़ें होती हैं वो यहाँ पर प्रॉपर रिकॉर्ड वगैरह मेंटेन किया जाता है। To get investigated and complaint which may be made in writing in may be in writing in respect of the contravention of the provision of the act and rules and regulation made there under. तो यहाँ पर कहने का मतलब अगर कोई कंप्लेन करी जाती है, रिटर्न में कोई कंप्लेन आती है तो उसका प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन करना, तो ये भी काम होता है। Investigate any complaint which may be made in writing against the food safety officer. ठीक है, फूड सेफ्टी ऑफिसर किसी एरिया में कोई गलत काम करता है, ठीक है, गलत काम करता है, घूस वगैरह लेते हुए पाया जाता है, ठीक है, ऐसी चीज़ें बहुत देखने को मिलती हैं। अभी मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, एक केस है यूपी का, ठीक है, जनरली अगर हम बात करते हैं लखीमपुर खीरी आप जानते होंगे, तो वहाँ से हमें एक कॉल रिसीव होता है। तो वहाँ पर लाइसेंसिंग को लेकर के, रजिस्ट्रेशन को लेकर के बेसिकली क्या होता है, रजिस्ट्रेशन वगैरह इशू किया जाता है। तो आपने फूड सेफ्टी मित्रा का नाम सुना होगा, अभी मैं आपको बता देता हूँ, इसको सुनो। फूड सेफ्टी मित्रा का नाम सुना होगा। तो वो लोग क्या करते हैं, लाइसेंस वगैरह बनाने में और इन सब चीज़ों में हेल्प करते हैं। एक तरीके से उनका काम होता है कि वो यहाँ पर लाइसेंस वगैरह प्रोवाइड कर सकते हैं। तो वो जो लाइसेंस वगैरह प्रोवाइड करते हैं तो उस केस में क्या होता है कि जो डिजिटल मित्रा होता है वो वहाँ पर उनकी हेल्प कर सकता है। बट क्या हो रहा है कि पूरा का पूरा एक सिस्टम है, वो वहाँ पर क्या कहते हैं कि आप लाइसेंस वगैरह नहीं बना सकते हो, यानी कि अप्लाई नहीं कर सकते हो, आपको फूड डिपार्टमेंट के जो लोग हैं उन्हीं से बनाना पड़ेगा। तो वहाँ पर लोग 2000, 2500 रुपीज़ तक चार्ज करते हैं एक लाइसेंस या फिर रजिस्ट्रेशन का। बेसिक रजिस्ट्रेशन ही होता है, लाइसेंस तो बहुत बड़े लेवल पे होता है, रजिस्ट्रेशन होता है। तो उसके लिए पूरा का पूरा डिपार्टमेंट, उसमें फूड सेफ्टी ऑफिसर, कई लोग मिल करके क्या करते हैं, यहाँ पर 2500, 3000 तक रुपीज़ चार्ज करते हैं।
और क्या होता है, और रजिस्ट्रेशन की जस्ट फीस कितनी होती है, सौ रुपये का एक छोटा सा बेसिक रजिस्ट्रेशन होता है, बेसिक लाइसेंस जिसको बोलते हैं, वो लेकर के कोई भी अपना फूड बिजनेस कर सकता है। जस्ट सौ रुपये लगते हैं, बट यहाँ पर दो हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार रुपये तक। और दूसरा अगर वहाँ पर कोई हेल्प कर रहा है सौ रुपये लेकर के, डेढ़ सौ, फिफ्टी रुपीज़ एक्स्ट्रा लेकर के उसका फॉर्म वगैरह फिलअप कर रहा है, तो वो वहाँ पर उसको रोक देते हैं। तो ऐसी चीज़ें सिस्टम में जब आप जाओगे, तो जो भी लोग वीडियो देख रहे हो, अगर आप कल को सेलेक्ट होते हो तो प्लीज़ यार ऐसी चीज़ें मत करना। अगर आपको पैसा ही करना है, ये भी चीज़ें करनी है, तो अलग रास्ते बहुत सारे हैं, बट इन सारी चीज़ों को मत ऑप्ट करो। इसके अलावा बहुत सारे केसेस ऐसे भी हैं, कई फूड सेफ्टी ऑफिसर्स को लेकर भी हैं, जब उन वो पकड़ में आते हैं तो फिर वहाँ पर उनका पूरा का पूरा करियर तबाह हो जाता है। जिस चीज़ के लिए आप इतनी शिद्दत से इतनी मेहनत कर रहे हो, तो प्लीज़ यार जब आपको मिले, जब आपको मिले तो आप उसको अच्छे से यूटिलाइज करो और देखो आप कैसे चेंजेस ला सकते हो और कैसे चेंजेस ला सकते हो। कुछ टाइम बाद आपको लगता है मुझे बहुत पैसा कमाना, कुछ बड़ा करना है, आप 10 साल सर्विस करो, 15 साल सर्विस करो, थोड़ा सा पैसा जमा करो, फिर आप रिजाइन दे दो, फिर कुछ और स्टार्ट करो, अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकते हो, ऐसी चीजें आप कर सकते हो, बट ऐसा कुछ आप मत करना, ठीक है। To perform such other duties as may be entrusted by the commissioner of food safety. Commissioner of food safety अगर कुछ ड्यूटीज वगैरह असाइन करता है तो वो इसको कर सकता है, ठीक है। आई होप आपको चीजें समझ में आ रही होंगी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन हमारे सामने आता है। क्वेश्चन नंबर टेन भी हमारा food safety in standard act 2006 से है, ठीक है। क्वेश्चन पूछ रहा है कि the regulation governing the food safety officers function, क्या पूछ रहा है, food safety officers function are referenced under dash of the food safety in standard regulation 2011, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन पूछा गया है यहाँ पर रेगुलेशन का नाम मेंशन है, बट ये जो नीचे ऑप्शंस दिए गए हैं ये सारे के सारे कहाँ से निकल करके आते हैं, हमारे food safety and standard act से निकल करके आते हैं। तो ये पूछ रहा है कि जो फूड रेगुलेशंस वगैरह बनेगा, ठीक है, जो भी रेगुलेशन बनेगा वहां पर जब हम रेगुलेशन में जो भी रेफरेंसेस वगैरह को यूज करेंगे, फूड सेफ्टी ऑफिसर्स के जो फंक्शंस वगैरह हैं जिनको हम असाइन करेंगे, ऐसा कुछ अगर होगा, कुछ भी अगर करेंगे तो वहां पर हम कहाँ से रेफरेंस लेंगे, कौन से एक्ट को हम यूज करेंगे, एक्ट के कौन से सेक्शन को यूज करेंगे, sub section number four of the section number 28 या फिर sub section number six of the section number 47, sub section number four of the section number 15 या फिर sub section number five of the section number 29। तो आपके अकॉर्डिंग यहाँ पर क्या होना चाहिए? अगर देखो आपने एक्ट को पढ़ा है तो आप इनको आसानी से एलिमिनेट कर सकते हो। जैसे कि 47 को आप तुरंत कर सकते हो क्योंकि ये आपका चैप्टर नंबर 7 में आता नहीं है। चैप्टर नंबर 7 ही मैंने आपको बताया कि वहां पर इंपॉर्टेंट है, जिसमें हम इन्फोर्समेंट ऑफ द एक्ट के बारे में पढ़ते हैं। तो ये सारी बातें कहाँ मिलेंगी? चैप्टर नंबर 7 में मिलेंगी। अब चैप्टर नंबर 7 कहाँ से स्टार्ट होता है? 29 सेक्शन से स्टार्ट होता है और 42 तक जाता है। 47 को पहले ही एलिमिनेट कर दो, ठीक है।
Section number 15, section number 15 में FSSAI के बारे में बताया गया, ठीक है। तो वहां पर भी चीज़ें नहीं है, क्योंकि यहाँ पर चीज़ें हैं फंक्शंस को लेकर के, पावर्स को लेकर के, यानी कि ऑफिसर्स के जो भी हैं उनके फंक्शंस को लेकर के, यानी कि इन्फोर्समेंट को लेकर के बात हो रही है, तो इसको भी आप एलिमिनेट कर सकते हो। अब आपको गेम खेलना है 28 29 में, तो 29 से ही स्टार्ट हो रहा है, थोड़ा आसपास है, तो 28 भी एलिमिनेट हो जाएगा, हमारा आंसर हो जाएगा सबसेक्शन नंबर। तो अगर आपने चीज़ों को पढ़ा है, मैं कहता हूँ ना लोग रटते हैं और बोलते हैं कि हमने पढ़ा वहाँ से कुछ नहीं आया, ऐसे लोगों का सिलेक्शन होगा भी नहीं, ठीक है, बिल्कुल भी नहीं होगा ऐसे लोगों का सिलेक्शन। तो यहाँ पर आप चीज़ों को समझो कि क्या पूछ रहा था फंक्शंस के बारे में, यहाँ पर चीज़ों को समझ करके आप कर सकते थे। तो ये इजी क्वेश्चन था, कोई टफ क्वेश्चन था नहीं, तो हमारा ऑप्शन नंबर ये सही हो जाए। सब सेक्शन नहीं भी याद है चलेगा, बट सेक्शन तो याद है 29, और 29 से ही सारी चीज़ें स्टार्ट हो रही हैं, तो इसको आप स्किप मत करना, अच्छे से पढ़ लेना एक बार, क्लासेस में भी मैंने आपको बताया। तो यहाँ पर sub section number 5 of the section number 29, as per section number 29 food safety and standard act 2006 के authorities responsibilities for enforcement of act को लेकर, यानी कि इन्फोर्समेंट ऑफ एक्ट है चैप्टर का नाम, ठीक है पूरा। तो यहाँ पर the food authority and the state, उसमें और भी चीज़ें लिखी गई हैं और सारे कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं, उनको भी हम यहाँ पर देख लेते हैं। जैसे कि food authority and the state food safety authorities shall be responsible for the enforcement of this act, ठीक है। तो इन्फोर्समेंट ऑफ दिस एक्ट में और क्या लिखा गया सबसे पहला, तो 29 वाला सेक्शन हम पढ़ रहे हैं, हमसे पूछा कहाँ गया था, फिफ्थ नंबर का जो पॉइंट लिखा गया है वो डायरेक्टली यहाँ पर मेंशन किया गया था। यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि जो फूड अथॉरिटीज हैं, यानी कि FSSAI है, स्टेट अथॉरिटी है, स्टेट फूड अथॉरिटीज हैं, वो लोग मिल करके क्या करेंगे यहाँ पर इन्फोर्समेंट ऑफ द एक्ट करेंगे। इन्फोर्समेंट ऑफ द एक्ट का मतलब यहाँ पर क्या है कि एक्ट में जो भी प्रोविजंस लिखे गए हैं उनको ग्राउंड लेवल पे इंप्लीमेंट करना, ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं, इन्फोर्समेंट बोलते हैं, इन्फोर्समेंट, ठीक है। किसी भी एक्ट को एक तरीके से इन्फोर्स करना, उसको क्या करना, इंप्लीमेंट करना, उसको हम ये बोलते हैं, ठीक है। अब कौन कौन रिस्पॉन्सिबल होगा, फूड अथॉरिटी, FSSAI भी, स्टेट गवर्नमेंट, स्टेट अथॉरिटीज भी, ठीक है। The food authority and the state food safety authorities shall monitor, क्या करेंगे, मॉनिटर करेंगे एंड वेरीफाई करेंगे that the relevant requirement of law are fulfilled by the food business operator at all stage of food business. तो फूड बिजनेस ऑपरेटर की कई सारी स्टेजेस होती हैं। सबसे पहले वो क्या करता है, कलेक्शन करता है, स्टोर करता है, प्रोसेसिंग करता है, सेल करता है, मार्केटिंग करता है, स्टोरेज करता है, बहुत सारी चीजें करता है। इन सारे स्टेप में क्या वो फूड लॉ को फॉलो कर रहा है या नहीं कर रहा है, कौन करेगा इसको चेक करेगा, FSSAI चेक करेगा और फूड सेफ्टी अथॉरिटीज जो है स्टेट की वो चेक करेंगे, मॉनिटर करेंगे, मॉनिटर करने के बाद में वेरीफाई करेंगी।
ऑप्शन नंबर थर्ड है the authorities shall maintain a system of control and other activities as appropriate to the circumstances including the public communication on the food safety risk. किसको लेकर के? Food safety risk, food safety surveillance and the other monitoring activities covering all stage of the food business. तो यहाँ पर अथॉरिटीज का ये बेसिक काम है। क्या मतलब? पूरी तरीके से निगरानी रखना, मॉनिटर करना चीज़ों को एक तरीके से, सब किसका काम है? क्या काम है इनका? फूड अथॉरिटी यानी कि FSSAI और state food authority, including public communication of the food safety and risk. क्या होता है अगर कोई रिस्क आ जाता है तो पब्लिक के साथ कम्युनिकेट करना होता है, वहां से हमें जो भी इंफॉर्मेशन मिल रही है, हम वहां पर उस टाइम पे जो भी वहां पर अवेलेबल था उससे हम बात करते हैं, उससे हम इंफॉर्मेशन लेते हैं। तो पब्लिक कम्युनिकेशन बहुत ज़रूरी है, ठीक है। ये हो गए हमारे तीन पॉइंट। उसके बाद में देखो हमारा चौथा पॉइंट आता है, the food safety officer shall enforce. Food safety officer क्या करेगा? शैल इन्फोर्स करेगा एंड एग्जीक्यूट करेगा within their area of the provision of this act the respect to which the duty is not imposed expressly और by necessary implication on the same other authority. तो यहाँ पर फूड सेफ्टी ऑफिसर क्या करेगा? इन्फोर्स करेगा, एग्जीक्यूट करेगा अपने एरिया में। वो जिस एरिया में है उसको जो एरिया दिया गया है वहां पर ये लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करेगा, एग्जीक्यूट करेगा चीजें। आपका जो क्वेश्चन बना था वो फिफ्थ पॉइंट से बना था, तो फिफ्थ पॉइंट से बना था। तो आप देखो कि जो फोर्थ पॉइंट है, फिफ्थ पॉइंट है, सिक्स पॉइंट है, आपको नंबर्स भी याद रखने पड़ेंगे। नंबर्स अगर नहीं याद है, अगर जनरली आपने पढ़ा है अच्छे से चीजों को समझ करके, तो इतना याद रखने की जरूरत नहीं है। मैंने आपको बताया कैसे आपको एलिमिनेट करना है चीजों को, ठीक है। तो यहां से आपका क्वेश्चन बना था, देखो लिखा गया the regulation under this act shall specify which of the food safety officer food safety officer are enforce and execute then either generally or in relation to cases of a particular uh, description or particular area, and any such regulation or order may provide for the giving of the assistance and information by an authority concerned to the administration of the uh, regulation or order or any provision of the act any other authorities concerned for the purpose of their respective duties under them. तो यहाँ पर आपको ये चीज़ें समझ में आई कहाँ से निकल करके आ रही है, हमारे एक्ट से निकल करके आ रही है। अब यहाँ पर डायरेक्ट वो स्टेटमेंट नहीं दिया गया, ठीक है, डायरेक्ट हमारा वो स्टेटमेंट नहीं दिया गया है। इस बात को आपको समझना, थोड़ी सी चीजें आपको समझनी पड़ेंगी क्वेश्चन में कैसे पूछ रहा था और यहाँ पर क्या चीजें दी गई हैं। तो यहाँ पर रेगुलेशन अंडर दिस एक्ट लिख दिया गया, वहां पर क्या मेंशन था, रेगुलेशन। तो रेगुलेशन, जो भी रेगुलेशंस होंगे अंडर दिस एक्ट, इस एक्ट के अंडर में, shall specify which of the food safety officer are enforce and execute them. तो उसके फंक्शंस की बात हो रही थी ना, तो फंक्शंस की बात हो रही तो वो यहीं से निकल करके आता है। इसके अंडर में जो भी रेगुलेशंस बनेंगे और फूड सेफ्टी ऑफिसर्स के फंक्शंस वगैरह हैं, तो वो रेफरेंस कहाँ से लिया जाएगा, यहीं से रेफरेंस लिया जाएगा, ठीक है। लास्ट वाला है the commissioner of the food safety and designated officer shall exercise the same powers as are conferred on the food safety officer and follow the same procedure specified in this act.
Designated officer commissioner of food safety चाहे तो ये सेम पावर्स का यूज कर सकता है, बट उनको भी सेम प्रोसीजर फॉलो करना पड़ेगा जो हमारे food authorities time to time notify करती रहती है। तो हमारे एक्ट में जो प्रोसीजर लिखे गए हैं या फिर उस एक्ट का यूज करके रेगुलेशन में जो प्रोसीजर्स बताए गए हैं वो सारे प्रोसीजर्स को फॉलो करना होगा। और designated officer commissioner of food safety चाहे तो सेम पावर्स को क्या कर सकता है, यहाँ पर एग्जीक्यूट कर सकता है और उनका यूज कर सकता है। ठीक है, आई होप आपको ये चीज़ यहाँ पर समझ में आई। तो अभी तक हमने कितने क्वेश्चन डिस्कस किए, केवल और केवल टेन क्वेश्चन डिस्कस किए, दस क्वेश्चन डिस्कस किए। अभी भी हमारे सामने पंद्रह क्वेश्चन हैं, बट आप यकीन मानो सारी क्लासेस को अगर आप देख लोगे अच्छे से तो शायद आप कई दो चार दिनों में इतनी पढ़ाई करोगे जितनी आपकी पढ़ाई या दो एक या दो तीन घंटे जो भी लगेंगे उसमें आपकी हो जाएगी। फिर हमारे सामने आता है question number eleven. Question number eleven जो पूछ रहा है, क्वेश्चन नंबर इलेवन पूछ रहा है कि recognised audit agency should have valid accreditation against. आप क्या बोलोगे इस क्वेश्चन को, ये क्वेश्चन इजी था या बहुत टफ था? ठीक है, तो ये क्वेश्चन अगर देखा जाए तो बहुत इजी था। 2021 में जब मैंने ऑडिट को लेकर के आपको पढ़ाया था तो वहाँ पर क्लियरली इस बारे में मेंशन है कि जो भी ऑडिट एजेंसी होंगी उनके पास में कौन सा यहाँ पर सर्टिफिकेशन या फिर एक्रेडिटेशन वगैरह होना चाहिए। तो अगर आपने इस क्वेश्चन को स्किप किया है, छोड़ा है, तो इसका मतलब आपने वीडियोस को अच्छे से नहीं देखा है। तो इसको तो मैं तो इजी की कैटेगरी में डालूंगा जब मैंने पढ़ाया है आपको। तो यहाँ पर पूछा गया है कि जो भी ऑडिट एजेंसीज होती हैं, जब हम आपको मैंने थर्ड पार्टी ऑडिट पढ़ाया होगा, ऑडिट एजेंसीज होती हैं उनके पास में कौन सा वैलिड एक्रेडिटेशन होना चाहिए। ISO IEC 18020, 18020 and ISO IEC 17021। तो इनका कोई खास मतलब नहीं है नंबर्स का, बस याद रखना, ठीक है, थोड़ा बहुत। उसके बाद में दूसरा आता है ISO IEC 17020 and ISO IEC 17021। Option number third है ISO IEC 17020 and ISO IEC 18021। उसके बाद में आता है ISO IEC 18020 and ISO IEC 18021। तो देखो इसको, इसको अगर आपने पढ़ा होगा, अगर आपने छोटी सी झलक भी देखी होगी वहां पर वीडियो में, आपने थोड़ा समझा भी होगा बहुत अच्छे से। उस वीडियो को बनाने में मुझे दो दिन तीन दिन कंटेंट बनाना पड़ा था। अब देखो जो भी क्लास आती है उसमें बहुत सारी मेहनत लगती है और अगर आप उसको ऐसे ही छोड़ देते हो तो वो फिर आपकी गलती है। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा, आपका आंसर ये होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है वो हमारा, मतलब टू जो है वो हमारा करेक्ट होगा। देखो सबसे बड़ी बात जो है ऑप्शन नंबर पहले को पढ़ो ना तो वहां पर दोनों ही अलग अलग आईएसओ हैं, ठीक है, एक ये 18 है, एक 17 है।
अब यहाँ पर केवल और केवल सेकंड नंबर वाला आईएसओ ऐसा है कि दोनों में 17 17 से स्टार्ट हो रहा है, दोनों सीक्वेंस में है, 20 21 20 21। अब यहाँ पर है 17 18 है, यहाँ पर 18 18 है, बट 17 17, अगर 17 भी आपको याद था, दोनों में 17 17 याद था, लास्ट में 20 21 याद था, तो भी आपने इजिली किया होगा, बट आपने पढ़ा ही नहीं है तो आप कैसे कर पाओगे, ठीक है। इसका मैं आपको प्रूफ देता हूँ। ये वीडियो का स्लाइड है, यूट्यूब पे अभी भी वीडियो पड़ा है थर्ड पार्टी ऑडिट को लेकर के, आप वहां पर देखोगे criteria for the recognition of the auditing organisation agencies. तो ऑडिट के बारे में बहुत डिटेल में यहाँ नहीं पढ़ेंगे, ऑलरेडी मैंने आपको पढ़ाया हुआ है, यूट्यूब पे पढ़ाया हुआ, 2021 में पढ़ाया था, आज भी वो वीडियो काफ़ी वैल्यू रखता है। They should be a legal entity होना चाहिए पहली बात तो इंडिया में, ठीक है। They should have the valid accreditation against the ISO IEC 17020 and ISO IEC 17021। तो यहाँ से आपका ये क्वेश्चन बना था, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ये क्वेश्चन बना था, तो इस वजह से करेक्ट हो जाएगा। इसके अलावा और क्या चाहिए होता है, और accreditation bodies is a member of IAF, ठीक है। जो भी एक्रेडिटेशन बॉडीज होती हैं वो पहली बात तो यहाँ आईएएफ का मेंबर होना चाहिए। तो जब यहाँ पर आईएसओ सर्टिफिकेट हम लेते हैं तो एक आईएएफ होता है, एक नॉन आईएएफ होता है। अगर आप कुछ बेसिक सा कुछ छोटा मोटा कुछ चलाते हो, कोचिंग इंस्टीट्यूट्स वगैरह कुछ भी नॉर्मल चीज़ें करते हो जहां पर आपके बिजनेस पे उससे कोई खास फर्क नहीं पड़ता, तब आप नॉन आईएफ वाला आईएसओ सर्टिफिकेट लेते हो। अगर आपका अच्छी ब्रांडिंग बनानी है तो वहां पर चीज़ें अगर हैं तो आपको यहाँ पर आईएफ वाला, आईएफ मतलब इंटरनेशनल एक्रेडिटेशन फोरम होता है, उसका सर्टिफिकेट अगर आपके पास में है तो आप यहाँ पर इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। किसके लिए? ऑडिट ऑर्गेनाइजेशन के लिए। Should have a minimum of three qualified auditor होने चाहिए उसके पास में। साथ ही साथ it is desirable to have indemnity insurance वगैरह इसके पास होना चाहिए। इसको हमने बहुत डिटेल में इस पूरे को डिस्कस किया है, आप एक बार सर्च कर लेना, पढ़ लेना, उसके बाद जाना, ठीक है। ये भी ऑलरेडी क्लास में डिस्कस कर चुके हैं वहां पर, ठीक है। और बेसिक हमने पढ़ा भी था कि थर्ड पार्टी ऑडिट क्या होता है, सेकंड पार्टी फर्स्ट पार्टी क्या होता है, पूरा अच्छे से समझा था। तो आपका आंसर तो ये हो जाएगा। अब बेसिक समझो कि ऑडिट एजेंसी करती क्या है, वीडियो में जाके और डिटेल में समझ लेना। तो ऑडिट एजेंसी क्या करती है, ऑडिट करती है। ऑडिट करने का मतलब क्या होता है कि एक इंडिपेंडेंट एग्जामिनेशन होता है, डॉक्यूमेंट्स का एक चेक करते हैं, वहां पर प्रॉपर जो आ, जो आप पूरा सिस्टम लगा होता है, ठीक है, वहां पर जो भी आप देखते हो, जो भी फंक्शंस वगैरह होते हैं, जो भी पूरा सिस्टम होता है, उस पूरे प्रेमाइसेस में जो भी चीज़ें यूज हो रही है वहां पर प्रॉपर एक एग्जामिनेशन होता है, एक इंडिपेंडेंट एग्जामिनेशन होता है, अकाउंट्स वगैरह चेक होते हैं, रिकॉर्ड्स वगैरह चेक होते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, ऑडिटिंग बोलते हैं। अब ऑडिटिंग जो करती है वो ऑडिट एजेंसी होती है। तो FSSAI यहाँ पर थर्ड पार्टी ऑडिट को इन्वॉल्व करता है कि FSSAI अपने बिहाफ पे क्या करता है, उनको लाइसेंस वगैरह देता है कि आप जाकर के ऑडिट कर सकते हो, वहां पर रिपोर्ट यहाँ पर आप सबमिट कर सकते हो। तो ऐसे ही जो भी ऑडिट एजेंसीज होती हैं उनके पास में अगर आपको अप्लाई करना है FSSAI में, आप कहते हो कि मुझे यहाँ पर एज अ ऑडिटर काम करना है और ऑडिट एजेंसी के तौर पे काम करना है। तो FSSAI अपनी वेबसाइट पे जाकर लिस्ट कर देगा आपका नाम, और जिसको भी, जिस कंपनीज को भी ऑडिट कराना होगा वो आपसे कांटेक्ट करेंगे और ऑडिट करा लेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से इसको हम थर्ड पार्टी ऑडिट बोलते हैं, ठीक है। यानी कि FSSAI और आपके अलावा यहाँ पर एक थर्ड पार्टी है जो यहाँ पर ऑडिट कर रही है। तो यहाँ पर थर्ड पार्टी जो ऑडिट होता है इसके लिए बेसिक प्रोसेस होता है। तो सबसे पहले आपको अप्लाई करना होता है FSSAI में, एज अ ऑर्गेनाइजेशन आप अप्लाई करोगे तब आपको लाइसेंस मिलेगा। तो सबसे पहले ऑडिट एजेंसीज क्या करेंगी, applies for recognition along with fees. तो जो भी फीस वगैरह रिक्वायर्ड होती है उसके साथ में आप अपने यहाँ, अपना यहाँ पर एप्लीकेशन सबमिट करोगे। Application reviewed by FSSAI। FSSAI क्या करेगा, उस एप्लीकेशन को चेक करेगा कि प्रॉपर जो भी चीज़ें चाहिए वो आपने दी है या नहीं दी है। Application placed before the screening committee, <coughs> क्या होगा, एप्लीकेशन किसके पास में जाएगा, स्क्रीनिंग कमेटी के पास में जाएगा। Placed before the screening committee उससे पहले जाएगा। फिर S, uh, assessed by screening committee on the basis of qualification, experience and if necessary through interview, exam। और यहाँ पर क्या होगा कि आप देखोगे कि जो स्क्रीनिंग कमेटी है वो यहाँ पर जब चीज़ों को चेक करेगी तो वो यहाँ FSSAI ने पास कर दिया, स्क्रीनिंग कमेटी के पास गया, स्क्रीनिंग कमेटी उसको चेक करेगा प्रॉपर क्वालिफिकेशंस वगैरह उनके पास है या नहीं है, जो भी सर्टिफिकेट चाहिए आईएसओ वो है या नहीं है, ठीक है, थ्री ऑडिटर मिनिमम चाहिए वो है या नहीं है इनके पास में। तो उसके बेसिस पे क्या करेगा, अगर है तो फिर आगे बढ़ेंगे, अप्रूव कर देंगे, अदरवाइज उसको वहीं पर रिजेक्ट कर देंगे, ठीक है, वहीं पर एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर दिया जाएगा। अगर अप्रूव्ड हो जाता है इसका मतलब है। उसके बाद में certificate of the provision recognition issued and the list of the recognised auditor of the agency publish on the FSSAI website with the validity and scope of audit. तो क्या होगा कि अगर क्वालिफाई कर जाते तो यहाँ पर सर्टिफिकेट दे दिया जाएगा, FSSAI की वेबसाइट पर उनको लिस्ट कर दिया जाएगा और यहाँ पर मेंशन कर दिया जाएगा उनका वैलिडिटी कितना है, दो साल तीन साल कितना है। उसके साथ ही साथ स्कोप ऑफ ऑडिट, मतलब किस टाइप ऑफ बिजनेस में वो ऑडिट कर सकते हैं, वो मिल्क की कैटेगरी में कर सकते हैं, मीट की कैटेगरी में कर सकते हैं, ये सब वहां पर हमें देखने को मिलेगा। FBO choose the auditor as per their business requirement. तो यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट ऑडिटर हमें देखने को मिलेंगे। कोई ऑयल से ऑयल की इंडस्ट्री में कर सकता है, कोई मिल्क की इंडस्ट्री में, कोई मीट की इंडस्ट्री में, कोई फ्रूट की इंडस्ट्री में। तो फूड बिजनेस ऑपरेटर उसके अकॉर्डिंग चेक करेगा कि हमें किससे ऑडिट कराना है, तो उसके अकॉर्डिंग वो यहाँ पर करा सकता है। तो आई होप आपको ये चीज़ समझ में आई। तो अभी तक केवल शुरू में हम देखें तो टोटल तीन क्वेश्चन हमें ऐसे मिले हैं जो कह सकते थे टफ हैं, ठीक है। इसके अलावा तो फर्जी का आपका रोना है कि पेपर बहुत टफ था, क्वेश्चंस बहुत वैसे थे, यहाँ से नहीं आया वहाँ से नहीं आया, सब बेकार की चीज़ें हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की अगर हम बात करते हैं तो a one day workshop is organised, a one day workshop is organised for dash to learn about the.
Importance of food safety, the Food Safety and Standards Act and the other key administrative role in the enforcing the act. तो यहाँ पे पूछ रहा है कि one day workshop is organised, ठीक है, तो वन डे वर्कशॉप, तो वर्कशॉप के बारे में जब आप Food Safety and Standard Act में पढ़ते हो तो वहां पर जब आप पढ़ोगे चैप्टर नंबर सेवन को ही, तो उसी में से जो एक ऑफिसर है जो चैप्टर नंबर सेवन में ही आप पढ़ोगे कहीं ना कहीं आपको ये चीज़ दिखेगी, ठीक है। अगर आपको थोड़ा बहुत याद आ रहा होगा तो आप इस क्वेश्चन को कर सकते हो। तो चैप्टर नंबर सेवन हमारा बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे लोग बोलते हैं एक्ट को पढ़ें या छोड़ दें, एक्ट को पढ़ो यार, हमने पढ़ाया है उसको टोटल सेवनटीन क्लासेस में। अब यहाँ पर आ जाता है हमारा एडजुडिकेटिंग ऑफिसर है या फिर डेजिग्नेटेड ऑफिसर है या फिर फूड सेफ्टी ऑफिसर है या फिर ज्वाइंट फूड सेफ्टी कमिश्नर है, ठीक है। तो अगर आपने उसको पढ़ा है तो कमिश्नर के केस में, फूड सेफ्टी जो कमिश्नर होता है उनके केस में आपको ये चीज़ देखने को मिलेगी। क्या देखने को मिलेगा? Workshop, workshop is organised for to learn about the importance of the food safety, the Food Safety and Standard Act and the other key administrative roles in the enforcing this act, ठीक है। तो ये कौन करता है यहाँ पर? ज्वाइंट फूड सेफ्टी कमिश्नर। तो फूड सेफ्टी कमिश्नर वगैरह इसको ऑर्गेनाइज करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखो अगर हम बात करते हैं, ये भी क्वेश्चन आप देखोगे तो बहुत डायरेक्टली नहीं है कि मतलब एकदम प्रॉपर स्टेटमेंट वहां से लिख दिया गया हो, बट थोड़ा अंडरस्टैंडिंग अगर आपके पास में है, चीजें आपने पढ़ी हैं तो आप कर पाओगे। तो ये क्वेश्चन भी हमारा टफ नहीं था। The commissioner of food safety shall perform all or any of the following function, namely कौन कौन से फंक्शन है कमिश्नर ऑफ फूड सेफ्टी को लेकर के। तो commissioner of food safety state में केवल एक होता है, ठीक है। सीनियर आईएएस ऑफिसर को as a commissioner of food safety appoint करती है स्टेट गवर्नमेंट, ठीक है। Prohibit in the interest of public health, ठीक है, prohibit in the interest of public health, ध्यान रखना, prohibit in the interest of public health the manufacture, storage, distribution of, sale of any article of food either either in whole of the state, either in whole of the state or any area or part thereof for such period not exceeding one year, क्या है, not exceeding one year as may be specified in the order notified in this behalf in the official gazette. तो कमिश्नर ऑफ फूड सेफ्टी क्या कर सकता है? पहली बात तो प्रोहिबिट कर सकता है किसी भी आर्टिकल ऑफ फूड को लेकर के उसकी मैन्युफैक्चरिंग को, उसके स्टोरेज को, उसके डिस्ट्रीब्यूशन को, ठीक है, और सेल को। क्यों कर सकता है? पब्लिक इंटरेस्ट में। अगर उसको लगता है इसकी वजह से पब्लिक को किसी भी तरीके की हानि हो रही है, किसी भी तरीके की यहाँ पर अगर फूड पॉइजनिंग वगैरह हो रही है, किसी भी तरीके का हजार्ड देखने को मिलता है, हेल्थ रिस्क देखने को मिलता है, तो वो चाहेगा उसको प्रोहिबिट कर दे, यानी कि उसका सेल को, उसके स्टोरेज को, सबको यहाँ पर प्रोहिबिट कर देगा, ठीक है। एनी आर्टिकल ऑफ फूड को या तो वो पूरे स्टेट में कर सकता है, अगर पूरे स्टेट में ऐसी सिचुएशन है तो पूरे स्टेट में कर देगा। अगर उसको लगता है किसी पर्टिकुलर रीजन में ऐसी सिचुएशन है तो वो पर्टिकुलर रीजन में इनहिबिट कर सकता है, प्रोहिबिट कर सकता है, तो वो उसके अकॉर्डिंग होगा जैसा भी कमिश्नर ऑफ फूड सेफ्टी को सही लगेगा, but not exceeding one year.
यहाँ पर नॉट एक्सीडिंग वन ईयर, यानी हम ये कह सकते हैं कि वन ईयर से ज़्यादा नहीं होगा, max to max one year तक होगा। As may be specified in order notified in the behalf in the, मतलब और आगे करना होगा तो गैजेट ऑफ इंडिया में नोटिफाई वगैरह ये सब चीज़ें करनी होगी, वो अलग का प्रोसेस है। Carry out survey of the industrial unit engaged in the manufacture और processing of the food in the state to find out, uh, find out compliance by the such unit of the standard notified by the food authority for the various articles of food. ठीक है, तो ये जो सेकंड वाला पॉइंट है ये थोड़ा सा आपको लेकर के कंफ्यूजन क्रिएट कर सकता है। जैसे पीछे हमने देखा था यहाँ पर carry out survey of the industrial unit engage, but जब इंस्पेक्शन की बात आती है तो वहां पर फूड सेफ्टी ऑफिसर का नाम आता है। अब यहाँ पर लिखा गया है कैरी आउट सर्वे, तो सर्वे कौन करा सकता है? कमिश्नर ऑफ फूड सेफ्टी करा सकता है। किसका? इंडस्ट्रियल यूनिट का, engaged in the manufacture or processing of the food in the state to find out the compliance by the such unit the standard notified by the food authority for the various article of food। तो क्या कर सकता है? एक सर्वे करा सकता है। सर्वे कराने से उसको क्या इन्फॉर्मेशन मिलेगी? जो भी यूनिट्स हैं, इंडस्ट्रियल यूनिट्स हैं, जो भी एक तरीके से इंगेज्ड हैं मैन्युफैक्चरिंग में, आर्टिकल ऑफ फूड की मैन्युफैक्चरिंग में, प्रोसेसिंग में, तो वहां पर वो सर्वे कराएगा तो उससे वहां पर क्या पता चलेगा? उसको ये पता चलेगा कि जो भी आर्टिकल ऑफ फूड को लेकर के मैन्युफैक्चरिंग हो रही है या फिर प्रोसेसिंग हो रही है, तो उसको लेकर के एज पर लॉ जो भी यहाँ पर कंप्लायंस जरूरी है, जो भी प्रोविजंस को फॉलो करना है, इंप्लीमेंट करना है, वो सब किए जा रहे हैं या नहीं किए जा रहे हैं, तो ये सब कैसे पता चलेगा? ये सब हमें सर्वे करा के पता चलेगा। कंडक्ट और organise training programme for the personnel of the office, office of the commissioner of the food safety and on a wider scale the different segment of the food chain for generating awareness of the food safety। तो ये क्या कर सकता है? कंडक्ट कर सकता है, ऑर्गेनाइज कर सकता है क्या? ट्रेनिंग प्रोग्राम को for the personnel of the office of the commissioner of the food safety. तो commissioner of the food safety जो होता है उसका एक प्रॉपर ऑफिस होता है, काफी बड़ा ऑफिस होता है, ठीक है, अच्छा खासा ऑफिस होता है, उसमें बहुत सारे लोग एम्प्लॉयज होते हैं, जो पर्सोनल्स होते हैं, जो भी वहाँ का जो भी ह्यूमन रिसोर्स होता है, जो भी एम्प्लॉयज़ वगैरह होते हैं, उनको हम बोल सकते हैं पर्सोनल। तो उनको लेकर के एक प्रॉपर यहाँ पर ट्रेनिंग वगैरह ऑर्गेनाइज कराई जाती है, जिससे क्या होता है उनको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन मिल सके और उनको अवेयरनर अवेयरनेस हो सके फूड सेफ्टी चेन को लेकर के। Ensure efficient and uniform implementation of the standards, की उसका ये काम होता है कि स्टैंडर्ड्स जो है उनका यूनिफॉर्म मैनर में इंप्लीमेंटेशन हो। ऐसा नहीं है कि कहीं पे कम इंप्लीमेंट हो रहे हैं, कहीं पे कुछ प्रोविजंस इंप्लीमेंट हो रहे हैं, कहीं पे ज़्यादा प्रोविजंस इंप्लीमेंट हो रहे हैं, कहीं पे कम हो रहे हैं। तो ये एक यूनिफॉर्म होना चाहिए क्योंकि स्टैंडर्ड सभी के लिए कॉमन है। उसके बाद में sanction prosecution for the offences, अगर सैंक्शन वगैरह को अगर वहां पर किसी को सजा होनी तो वो सैंक्शन वगैरह कर सकता है, पीछे भी हमने देखा था। Such other function as the state government, अगर स्टेट गवर्नमेंट वहां पर कुछ अदर फंक्शंस वगैरह असाइन करती है फूड अथॉरिटी के साथ में बात करके तो वो भी यहाँ पर दिए जा सकते हैं।
The commissioner of food safety, ध्यान देना, the commissioner of food safety by order delegate subject to such condition and restriction as may be specified in the order such of his power and function under this act except the power to appoint the designated officer or food safety officer and food analyst as may, may deem necessary or expedient to any expedient to any subordinate to him. कहने का मतलब यह है कमिश्नर ऑफ फूड सेफ्टी चाहे तो अपनी पावर्स को किसी के पास में ट्रांसफर कर सकता है, ठीक है। क्या कर सकता है, डेलीगेट कर सकता है, बाय ऑर्डर ट्रांसफर कर सकता है। बट यहाँ पर जो कमिश्नर ऑफ फूड सेफ्टी के पास में एक पावर हो सकती है, appointment of the designated officer, food safety officer, food analyst, उनको वो यहाँ पर क्या नहीं कर सकता, उनको वो यहाँ पर ट्रांसफर नहीं कर सकता है। स्क्रीनशॉट इतना टाइम नहीं है कि मैं बार बार रुकूं, तो एप्लीकेशन पे जो लोगों ने, जो लोग एप्लीकेशन वगैरह से पढ़ रहे हैं उनको वहाँ पर ये पीडीएफ वगैरह मिल जाएगा। बाकी आप अपनी कॉपी में जल्दी जल्दी नोट डाउन करते चलो, ठीक है। थोड़ा बहुत चीज़ों को आप ध्यान रखना उसी के अकॉर्डिंग। टाइम काफ़ी कम है तो कोशिश करेंगे जल्दी जल्दी चीज़ों को डिस्कस कर लें और अच्छे से चीज़ों को कवर कर लें, ठीक है। ISI mark is used in product like, ठीक है, ISI mark is used in product like, तो ये हम कह सकते हैं थोड़ा सा टफ क्वेश्चन था, थोड़ा सा टफ ऐसे था। आईएसआई मार्क को लेकर के एक बहुत लंबी लिस्ट है, बहुत लंबी लिस्ट क्या थाउजेंड्स में प्रोडक्ट्स हैं, ठीक है, याद रख पाना बहुत मुश्किल है, बट फिर भी थोड़ा बहुत आइडिया आपको इससे लग जाता है। अगर आप एगमार्क के बारे में पढ़ते हो तो जिनको लेकर के एगमार्क की ज़रूरत है वहां पर आप देखोगे कि ये आईएसआई मार्क थोड़ा सा अलग रहता है। तो आईएसआई मार्क थोड़ा सा अलग रहता है, तो आप इस चीज़ को समझ सकते हो कि अगर आपने एगमार्क के बारे में पढ़ा है, आईएसआई के बारे में पढ़ा है, दोनों को साथ में पढ़ा है, तो आप इस क्वेश्चन को एलिमिनेट कर सकते थे, तो बहुत ज़्यादा टफ नहीं था। जैसे कि ISI mark is used product like, पहला है पल्सेस, हनी और यहाँ पर स्किम्ड मिल्क पाउडर है, उसके बाद में वेजिटेबल ऑयल है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा जो आंसर होगा वो तो हमारा ऑप्शन नंबर सी होगा। बट अगर आपने एगमार्क के बारे में पढ़ते हो तो एगमार्क में क्लियरली लिखा रहता है जो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस है ना, तो वहां पर हम जैसे पल्स हो गया, हनी हो गया, वेजिटेबल ऑयल हो गया, इसके अलावा आप देखोगे कि और भी एग्रीकल्चर प्रोड्यूस हो गए, उन सभी पे एगमार्क को ही हम अप्लाई करते हैं। तो एगमार्क के बारे में अगर आपने पढ़ा है तो थोड़ा बहुत यहाँ पर उससे रिलेट करके आप स्किम्ड मिल्क प्रोडक्ट्स को मार्क कर सकते थे, क्योंकि बाकी के लिए एगमार्क की जरूरत होती है लगभग, ठीक है। तो यहाँ पर आईएसआई मार्क के बारे में और अच्छे से पढ़ना, तो हमने एक बीआईएस को लेकर के ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, उससे बेस्ट वीडियो अभी तक पूरे यूट्यूब पे नहीं है, ठीक है, अभी तक नहीं बना है। अगर कुछ लगेगा कि हमें और इन्फॉर्मेशन उसमें ऐड करनी है तो हम बाद में दूसरा बना देंगे, बट अभी तक आप देखोगे वो आपके लिए इन्फॉर्मेशन जो है वो सफिशियंट है। तो ISI mark is the mandatory for the certain products to be sold in India, ठीक है। तो आईएसआई कहाँ के लिए है, इंडिया के लिए है। अगर हम इंटरनेशनल मार्केट में सेल करते हैं तो वहां पर आईएसओ की जरूरत होती है, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर स्टैंडर्डाइजेशन। और यहाँ पर हम किसकी बात करते हैं, इंडिया में आईएसआई की मार्क करते हैं, कौन देता है, BIS, bureau of Indian standard, ठीक है।
तो यहाँ पर जैसे कि इलेक्ट्रिकल अप्लायंस पे बहुत ज़रूरी होता है, जहाँ पर हमारी सेफ्टी यहाँ पर बहुत ज़रूरी होती है कि अगर हम उनको यूज़ कर रहे हैं तो हमारी सेफ्टी बहुत ज़रूरी है। तो इलेक्ट्रिकल अप्लायंस में हमें देखने को मिलता है, ठीक है। तो इलेक्ट्रिकल में आप देखोगे जैसे कि अगर हम बात करते हैं वायर वगैरह हो गया, ठीक है। आप देखोगे सबसे बड़ा एग्जाम्पल हो गया जैसे कि स्विच हो गया, इलेक्ट्रॉनिक मोटर्स वगैरह, इलेक्ट्रिक मोटर्स वगैरह हो गया, वायरिंग केबल्स हो गया, हीटर्स हो गया, किचन अप्लायंस हो गया, ठीक है। ये सब हमें क्या देखने को मिलता है, यहाँ पर आईएसआई मार्क देखने को मिलता है। प्रेशर कुकर पे हमें देखने को मिलता है, आप गैस सिलेंडर पे देखोगे, आप रेगुलेटर पे देखोगे, सब पे आपको आईएसआई मार्क देखने को मिलेगा, जहाँ पर सेफ्टी बहुत ज़्यादा होती है, इंपॉर्टेंट होता है सेफ्टी को ध्यान में रखना। अदर प्रोडक्ट जैसे कि आप देखोगे कि पोर्टलैंड सीमेंट हो गया, एलपीजी वॉल्व हो गया, ठीक है, एलपीजी सिलेंडर हो गया, ऑटोमेटिव टायर्स वगैरह हो गए, तो इनमें सब में हमें आईएसआई मार्क देखने को मिलता है। तो आईएसआई मार्क इस बात को इंश्योर करता है कि इसकी क्वालिटी को लेकर के बहुत ज़्यादा ध्यान रखा गया है। क्वालिटी किस बेसिस पे, हमारी सेफ्टी को लेकर के, ठीक है, परफॉर्मेंस के बेसिस पे नहीं, हमारी सेफ्टी को लेकर के कि हमारी सेफ्टी कितनी अच्छी है यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद में ISI mark is the standard compliance mark for the for the industrial products in the in India since 1955। तो आईएसआई बहुत पहले से चला आ रहा है, तो उसके बाद में धीरे धीरे करके हम बीआईएस में शिफ्ट हुए और ये सारी चीज़ें हैं, इसकी पूरी जर्नी हमने डिस्कस करी है। तो यहाँ पर ये कौन प्रोवाइड करता है, बीआईएस प्रोवाइड करता है। The ISI mark is by far the most recognised certification mark है हमारे इंडिया में, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे ज़्यादा रिकॉग्नाइज्ड, जो बिना पढ़ा लिखा लोग भी है ना, जिसको ज़्यादा मतलब एजुकेशन उन्होंने नहीं ली है, लेकिन फिर भी वो भी आज मार्केट में कुछ परचेज करने जाते हैं, कहते हैं आईएसआई मार्क है, तो बोला जाता है उनको, ईजिली समझ में आ जाता है। अगर बोल दो कि इसमें आईएसआई मार्क है, वो समझ जाते हैं कि हाँ ये अच्छी क्वालिटी का है। एग मार्क की देखो अगर बात करते हैं तो एग मार्क भी एक सर्टिफिकेशन मार्क है, इसको लेकर के ऑलरेडी वीडियो अवेलेबल है। Used for the agriculture product, agriculture product के लिए हम यूज करते हैं in India. This mark assures that the product conforms to the set of standards approved by the Directorate of Marketing and Inspection of the Government of India. इस वीडियो के बाद में एग मार्क सर्च करना और यूट्यूब पे देख लेना, ठीक है। Currently Agmark standards cover quality guidelines for the various product, जैसे कि इसेंशियल ऑयल हो गया, वेजिटेबल हो गया, पल्स हो गया, हनी हो गया, सीरियल हो गया, फ्रूट हो गया, वेजिटेबल हो गया, and semi processed product like जैसे कि जैसे कि वर्मिसेली। तो यहाँ पर आप देखोगे कि बहुत सारे प्रोडक्ट्स ऐसे हैं जो एग्रीकल्चर की कैटेगरी में जो आते हैं, उनके ऊपर यहाँ पर एग मार्क का सर्टिफिकेट हमें देखने को मिलता है। तो एग मार्क का सर्टिफिकेट अगर आप इंटरनेशनल मार्केट में भी कोई चीज़ सेल करो तो वहाँ पर भी एग मार्क का सर्टिफिकेट लग करके जाता है। तो एग मार्क का सर्टिफिकेट भी हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो किन के लिए एग मार्क है अगर ये आपको पता है तो आप ऑप्शन में एलिमिनेट कर सकते थे आसानी से। तो एग मार्क तो पढ़ाया था मैंने आपको, ठीक है, आप देख सकते हो ये वीडियो आपको मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर 14 हमारे सामने आता है।
क्वेश्चन नंबर 14 जो आता है तो हम ये कह सकते हैं कि ये क्वेश्चन थोड़ा टफ था, ठीक है। यहाँ पर भी हम एक स्टार मार्क करेंगे। तो कितने क्वेश्चन हो गए टोटल? टोटल 4 क्वेश्चन ऐसे हो गए जिनको थोड़ा करना मुश्किल था। क्यों मुश्किल था? क्योंकि बहुत लंबी लिस्ट है और ये थोड़ी पता था कि हमें केवल कन्फेक्शनरी के लिए पूछ लिया जाएगा, ठीक है। तो इस बात को, इस बात को अगर ध्यान में रखें तो ये क्वेश्चन टफ था। क्वेश्चन नंबर हमारा चौथा एक ऐसा क्वेश्चन आता है जो बहुत टफ था, जिसको छोड़ा जा सकता था, ठीक है। What is the frequency of audit for confectionery with 51 to 80% audit score? Option number 1 है once in 12 month, once in 6 month, once in 8 month, once in 4 month, ठीक है। तो हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है वो करेक्ट होगा। इसमें ऐसा कुछ है नहीं जो आपको समझाया जाए, तो यहाँ पर इसको बस आपको याद रखने वाली चीज़ें थी। तो हमारा वंस इन 12 मंथ। अब जैसे बताया आपकी मैंने ऑडिट क्या होता है, तो वैसे ऑडिट कराना होता है कंपनी को, ठीक है। तो जो भी ऑडिटर्स होते हैं उनसे ऑडिट कराना होता है। तो यहाँ पर जब हम ऑडिट कराते हैं तो ऑडिट का एक फ्रीक्वेंसी होता है कि आपको साल में 2 बार कराना है, या 3 बार कराना है, या 4 बार कराना है, 6 बार कराना है, कितनी बार कराना है। तो what is the confectionery, what is the frequency of, sorry, what is the frequency of audit for confectionery with a 51 to 80% accuracy के साथ में, तो यहाँ पर साल में एक बार, ठीक है। तो यहाँ पर वंस इन 12 मंथ हमारा जो है वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ऑडिट क्या होता है अगर हम देखें, बेसिक अगर हम एक डिफिनीशन समझें कि ये ऑडिट होता क्या है, तो इसको अगर आप समझो तो जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि ऑडिट एक तरीके का क्या है, एक सिस्टमेटिक और साथ ही साथ एक इंडिपेंडेंट और एक डॉक्यूमेंटेड प्रोसेस है। ऑडिट क्या है? ऑडिट एक systematic, independent and documented process है for obtaining, for obtaining audit evidence, ठीक है, and evaluating it objectively to determine the extent to which the audit criteria are fulfilled. तो सबसे पहली बात इसमें क्या है कि ऑडिट एक तरीके का क्या है, सिस्टमेटिक है, एक पूरा सिस्टम के साथ होता है। ये नहीं कि गए ऑडिट इधर ऐसे कर दिया उधर वैसे कर दिया, ऐसा कुछ नहीं। ऑडिट एक सिस्टमेटिक है, इंडिपेंडेंट है, ठीक है, किसी भी तरीके का इसमें इंटरफेरेंस नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद में डॉक्यूमेंटेड प्रोसेस है, प्रॉपर डॉक्यूमेंटेड प्रोसेस है, सारी चीज़ें रिटर्न में लिखी जाती हैं, वहाँ से रिकॉर्ड्स जो मिलते हैं उनका प्रॉपर, उनका एक तरीके से जिरोक्स वगैरह करा के उनकी कॉपीज़ वगैरह कलेक्ट करी जाती हैं, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। प्रोसेस ऑब्टेनिंग ऑडिट एविडेंस, उसके बाद में उसको इवेल्युएट किया जाता है। जब हम इवेल्युएट करते हैं तो वहाँ पर ऑब्जेक्टिविटी होता है, यानी कि वहाँ पर ऑब्जेक्टिविटी दिखती है, सब्जेक्टिविटी नहीं दिखती है। सब्जेक्टिविटी का मतलब क्या है कि एक के साथ थोड़ा ऐसे कर दिया, एक के साथ में अपने अकॉर्डिंग थोड़ा ऊपर नीचे कर दिया, ऐसा कुछ नहीं। एक जो पैरामीटर बनाया गया उसी ऑब्जेक्टिविटी के साथ में यहाँ पर चीजें होंगी to determine the extent to which the audit criteria are fulfilled. तो उसके बाद में सारी चीजें वहां पर चेक करी जाती हैं। तो उसमें पूरा पूरा क्या होता है, एक इंस्पेक्शन होता है। तो audit is a process where the authorised auditor, सबसे बड़ी बात क्या है, ऑथराइज्ड ऑडिटर, जिनको FSSAI ने क्या किया है, देखो ऑडिट के लेकर के बहुत सारी चीज़ें पीछे भी बात कर चुके हैं, तो ऑडिट ध्यान रखना, ऑडिट वाला वीडियो देख लेना, ये सब ध्यान रख लेना, ऑडिट से कोई क्वेश्चन आएगा तो आप कर पाओगे। ऑडिटर क्या करेगा, विजिट करेगा फैसिलिटी, यानी कि उस प्रेमाइसेस में जहां पर वो बिजनेस है, food safety compliance. During the audit the auditor carries out an inspection of the facility, inspection करेगा उस फैसिलिटी का, observe the food handling practices, जो फूड हैंडलिंग को लेकर के जो प्रैक्टिसेस यूज हो रही हैं उनको यहाँ पर क्या करेगा, ऑब्जर्व करेगा, ठीक है, उनको यहाँ पर ऑब्जर्व करेगा। And review food safety documentation including the food safety programme and monitoring. तो इन सारी चीज़ों को प्रॉपर मैनर में चेक करेगा, वहाँ पे जो फैसिलिटी है उसको वहाँ पर चेक करेगा, साथ ही साथ इंस्पेक्शन करेगा और उस टाइम पे वो वहाँ पर जो भी प्रैक्टिसेस वगैरह हैंडलिंग प्रैक्टिसेस यूज़ हो रही हैं उन सबको वहाँ पर प्रॉपर मैनर में मॉनिटर करेगा, चेक करेगा। Food safety audit, अब आपसे पूछा जाए फूड सेफ्टी ऑडिट क्या होता है, तो food safety audit means a systematic and functionally independent examination of the, हम फूड सेफ्टी ऑडिट में किसका एग्जामिनेशन करते हैं, हम करते हैं sanitary and hygiene compliance as per the schedule number 4। जब हम food safety and standard regulation, food safety and standard regulation 2011 का एक लाइसेंसिंग एंड रजिस्ट्रेशन को लेकर के एक रेगुलेशन है, उसका जब हम शेड्यूल, जैसे मैंने आपको बताया तो वहाँ पर 4 शेड्यूल हैं, उसको यहाँ पर जो चैप्टर्स में डिवाइड कर दिया गया है, चैप्टर के साथ ही साथ उसको शेड्यूल में डिवाइड किया गया है। उसमें जो शेड्यूल है 4 है, चैप्टर है 2 है, 4 शेड्यूल है। चारों शेड्यूल में जो शेड्यूल नंबर 4 है, शेड्यूल नंबर 4 क्या बताता है, हाइजीन प्रैक्टिसेस के बारे में बताता है, यानी कि sanitary and hygiene practices to be required by the food business operator, वो क्या है, वो शेड्यूल नंबर 4 में लिखी हैं। तो यहाँ पर ऑडिट में उन्हीं को चेक किया जाता है कि उन सारे की सारी चीज़ों को इंप्लीमेंट किया गया या नहीं किया गया। I hope आप चीज़ों को कनेक्ट कर पा रहे होगे। Food safety measures based on the HACCP and the hazard standards, example जैसे product standard adopted by food business operator to meet the regulatory requirement, तो ये सारी चीज़ें वहाँ पर चेक करी जाती हैं, ठीक है। तो ऑडिट कैसे होता है, ऑडिट में फूड सेफ्टी ऑडिट क्या होता है, फूड सेफ्टी ऑडिट में हम क्या चेक करते हैं, हम ये चेक करते हैं शेड्यूल नंबर 4 को वहाँ पर इंप्लीमेंट किया गया है या नहीं किया गया है, ठीक है। अब यहाँ पर देखो एक चीज़ है जहाँ से आपको क्वेश्चन बना था, अगर नेक्स्ट टाइम दोबारा से क्वेश्चन आता है तो कुछ यहाँ पर प्रोडक्ट्स हैं, जैसे कि कन्फेक्शनरी को लेकर के पूछा गया था। I hope आपको चीज़ें हो सकता है दिख रही हो, हो सकता है ना दिख रही हो, तो जूम तो नहीं हो पाएगा बट देखेंगे हम बाद में। आप यहाँ पर थोड़ा सा चीज़ें I hope आपको अब दिख रही होंगी, ठीक है। तो यहाँ पर एक चीज़ को ध्यान से देखो, कि यहाँ पर पहले प्रोडक्ट दिया गया है, ठीक है, प्रोडक्ट के बाद में यहाँ पर ऑडिट स्कोर रेंज है और क्या है, ऑडिट फ्रीक्वेंसी यहाँ पर बताई गई है, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं जिनको आप ध्यान रखना। तो यहाँ पर जो हमारा क्वेश्चन आया था वो कन्फेक्शनरी से आया था। जैसे कि यहाँ पर सबसे पहला है डेयरी प्रोडक्ट्स हैं। डेयरी प्रोडक्ट्स, अगर कोई food business operator dairy products का कोई बिजनेस कर रहा है तो उसको अगर ऑडिट कराना है तो ऑडिट अगर वो कराना चाहता है तो उसके पास में यहाँ पर तीन तरीके के ऑप्शंस दिखाए गए हैं। वो साल में एक बार भी करा सकता है, वो नौ महीने में एक बार करा सकता है और वो छः महीने में एक बार करा सकता है। बट जब वो साल में एक बार कराएगा तो उसका जो स्कोर है वो यहाँ पर 81 से 100% के बीच में होना चाहिए। अगर वो नौ महीने में एक बार कराता तो उसका स्कोर 51 से 80% के बीच में होना चाहिए। अगर उसका स्कोर 50 से नीचे है, मैक्स टू मैक्स 50 तक है, तो वो यहाँ पर सिक्स महीने में, अगर वो सिक्स मंथ में करा रहा है तो वो यहाँ पर इस हिसाब से करा सकता है। तो हमसे भी यहाँ पर इसी तरीके क्वेश्चन पूछा गया था, वो कन्फेक्शनरी को लेकर के पूछा गया था। अगर हम फैट की बात करते हैं तो फैट में हमें यहाँ पर हमें तीन तरीके के देखने को मिलते हैं। जैसे कि आप देखोगे 18 महीने में अगर आप करा रहे हो तो इक्यासी से 100 के बीच में, अगर आप यहाँ पर 12 महीने में करा रहे हो तो 51 से 80 परसेंट के बीच में, अगर यहाँ पे 50 से कम है या मैक्स टू मैक्स 50 तक है तो यानी कि सिक्स मंथ में आप एक बार ऑडिट करा सकते हो। तो ये कुछ फ्रिक्वेंसी है, ऐसे एडिबल आइसेस के फॉर्म में है, 81 से 100 है और ये कितने हैं 18 महीने में। तो इसी तरीके से आप इसका क्या करो, एक स्क्रीनशॉट ले लो, यहाँ पे फ्रूट्स हो गया, फिर आगे दिया गया है, ठीक है, इसको ज़्यादा डिस्कस करने का कोई मतलब नहीं है। नेक्स्ट स्लाइड पे हम चलते हैं, तो इसी के आगे थोड़े से और हैं, ठीक है, थोड़े से और हैं यहाँ पर, जैसे कि आप इनको देख लो, ठीक है, आप इनको देख लो, जैसे कि अगर आपको यहाँ पर और दिख रहा है, जैसे फिश एंड फिशरीज प्रोडक्ट्स वगैरह हैं, उनकी अगर हम बात करें तो उनको लेकर के देखो यहाँ पर ऑडिट के बारे में बताया गया है कि स्कोर कितना होना चाहिए और फ्री, अ, मतलब फ्रिक्वेंसी कितनी होनी चाहिए, अ, साल में एक बार कराना है, नौ महीने में एक बार या फिर छः महीने में एक बार। एग प्रोडक्ट्स को लेकर के है ऐसे, तो इसका भी आप यहाँ पर एक खटाक से स्क्रीनशॉट मारो, बाद में आप इसको अपने अकॉर्डिंग याद कर लेना, ठीक है। तो यहाँ पर सारे के सारे आप यहाँ पर एक बार देख लो, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग आप चीज़ों को यहाँ पर समझ सकते हो। जैसे कि कन्फेक्शनरी का यहाँ पर दिया गया है, ये आपको दिख रहा होगा पॉइंट नंबर फाइव पे, पॉइंट नंबर फाइव पे हमें कन्फेक्शनरी वाला दिख रहा है। तो यहाँ पर आप देखो जो कन्फेक्शनरी को लेकर के दिया गया है, यहाँ पर हमारा जो क्वेश्चन आया था, हमारा क्वेश्चन जो आया था वो ये आया था 51 से 80 परसेंट को लेकर के। तो ये कहाँ से आया था, ये आया था हमारा वंस इन ट्वेल्व मंथ। तो हम इस क्वेश्चन को थोड़ा टफ बोल सकते हैं क्योंकि इनमें से कौन सा आ जाए पता नहीं, तो ये हम टफ की लिस्ट में डालेंगे। तो टोटल फोर क्वेश्चन हमारे अभी तक हो, ठीक है। तो आई होप आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। अब हम आगे चलते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आता है, अरे भाई, तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टीन नंबर पे, ठीक है।
15 नंबर पे ये क्वेश्चन आता है। तो 15 नंबर का जो क्वेश्चन था, अगर आपने थोड़ा बहुत अगर आप बायोलॉजी वगैरह पढ़ते हो, ठीक है, तो अगर आप जीएस वगैरह पढ़ते हो, अगर उस टाइम पे कुछ थोड़ा बहुत आप जनरल साइंस वगैरह पढ़ते हो तो आप इस क्वेश्चन को कर सकते थे। क्वेश्चन ये था हमारा कि आयरन डिफिशियंसी लीड्स टू, तो आयरन डिफिशियंसी की वजह से आप ये कह सकते हो कि किस तरीके की डिजीज हमें देखने को मिलती है। ऑप्शंस दिए गए हैं यहाँ पर। पहला है कि मेंटल रिटार्डनेस होता है, रिटार्डेशन जिसको हम बोलते हैं, मेंटल रिटार्डेशन। ऑप्शन नंबर टू दिया गया है रिड्यूस्ड फिजिकल कैपेसिटी, या फिर यहाँ पर आप देखोगे कि कॉम्प्रोमाइज्ड इम्यून रिस्पॉन्स, या फिर ग्रोथ रिटार्डेशन, ठीक है। थोड़ा सा टफ हो सकता है ये क्वेश्चन अगर आपने बेसिक साइंस वगैरह नहीं पढ़ी है, ठीक है। तो अगर हम इसको भी अगर कंसिडर करना चाहें तो कर सकते हैं, बट इतना भी टफ नहीं था कि आप इसको बिल्कुल कर ही ना पाओ, ठीक है। तो आयरन डिफिशियंसी के बारे में अगर आप पढ़ोगे, अगर आपने फोर्टिफिकेशन के बारे में पढ़ा होगा, जब आप फोर्टिफिकेशन के बारे में पढ़ते हो, जब आप चाहोगे फोर्टिफिकेशन बहुत अच्छे से पढ़ो, तो फोर्टिफिकेशन में हम माइक्रो न्यूट्रिएंट्स का फोर्टिफिकेशन करते हैं, उनको ऐड करते हैं। बेसिकली हम क्यों ऐड करते हैं, तो ये सारी चीज़ें अगर आप पढ़ोगे तो आपको वहाँ पर आंसर मिल जाएगा। तो यहाँ पर आयरन की डिफिशियंसी से हमें रिड्यूस फिजिकल कैपेसिटी हमें देखने को मिलता है। बट ऐसा नहीं है कि आयरन की डिफिशियंसी से ये जो फिजिकल कैपेसिटी हमें जो देखने को मिल रही है, इसमें जो फिजिकल कैपेसिटी में कमी आ जा रही है, रिड्यूस हो जा रहा है, ये कोई मेजर डिफिशियंसी नहीं है। इसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं। बट अगर हम इस क्वेश्चन में ऑप्शंस को पढ़ें तो उसके हिसाब से हमारा ऑप्शन नंबर टू जो है वो हमारा करेक्ट होगा। बट इसके अलावा और भी चीज़ें हैं। इसके अलावा क्या है, इसके अलावा और भी चीज़ें हैं। और भी चीज़ें कैसे हैं, जैसे कि iron deficiency can lead to the variety of health problem. यहाँ पर बहुत सारी हेल्थ प्रॉब्लम हमें देखने को मिलती है। इसी वजह से हम क्या करते हैं, इसी वजह से हम आयरन को ऐड करते हैं किसके साथ में, सॉल्ट के साथ में। क्या करते हैं, फोर्टिफिकेशन करते हैं, जिससे हम एक तरीके से आयरन की जो भी कमी होती है उसको हम दूर कर सकें। Iron is an essential mineral है एक तरीके से, that plays a crucial role in the body, primarily in the production of the haemoglobin. तो जो हीमोग्लोबिन होता है, हीमोग्लोबिन जो कि ब्लड का पार्ट है, तो जो हीमोग्लोबिन होता है उसके प्रोडक्शन के लिए एक तरीके से हमें क्या चाहिए होता है, हमें आयरन चाहिए होता है, which is necessarily for the oxygen transport in the blood. तो ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट के लिए हमें जो चाहिए होता है, क्या चाहिए होता है, हीमोग्लोबिन। तो हीमोग्लोबिन का प्रोडक्शन के लिए हमें क्या चाहिए, आयरन चाहिए। अब जब हीमोग्लोबिन का प्रोडक्शन नहीं होगा तो ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट नहीं होगा ब्लड में, ब्लड में अगर ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट नहीं होगा तब तो कुछ नहीं होगा, ठीक है। When the body does not have the enough iron it can lead to, अगर उसमें इनफ आयरन नहीं है तो क्या होगा, हमें एनीमिया देखने को मिलेगा, ठीक है।
ब्लड की कमी हो जाएगी, जिसकी वजह से हमें फटीक, ठीक है, थकान, वीकनेस आने लगेगी, पेल स्किन पीली पड़ जाएगी, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीदिंग, आप सांस लोगे तो उसमें आपको लगेगा कि थोड़े थोड़े से ब्रेक्स आ रहे हैं, प्रॉपर सांस नहीं ले पा रहे हो। तो ये सब चीज़ें कहाँ हैं, ये सब हमें आयरन की वजह से देखने को मिलती हैं। फटीग की अगर बात करते हैं तो फटीग तो हमें देखने को मिलेगा, leading to the constant tiredness and fatigue, एक थकान सी हमें लगेगी। और उसके बाद में आप देखोगे पेल स्किन हो जाती है। Insufficient iron can cause the reduction of the in the number of the red blood cells, जब कम हो जाएंगी तो स्किन हमारी पीली पड़ने लगेगी, ठीक है। तो बेसिक था, बहुत कुछ टफ नहीं था। अगर आपने थोड़ा बहुत चीज़ों को समझा होगा, कभी सिम्टम्स वगैरह पढ़े होंगे या फिर कुछ पढ़ा होगा मिनरल्स के बारे में, इस मिनरल की कमी से ये होता है, तो आयरन तो बहुत बेसिक है, ठीक है, तो इतना टफ क्वेश्चन नहीं था। वीकनेस हो जाती है, ठीक है, और हेडेच हो जाता है, ठीक है, डिजीनेस हो जाता है, कुछ आपको समझ में नहीं आता, सर घूमने लगता है पूरी तरीके से, ठीक है। उसके बाद में कोल्ड हैंड्स एंड फीट हो जाता है। Iron deficiency can affect the circulation, making extremities like hands and feet feel cold, ठीक है। उसके बाद में आप देखोगे कि यहाँ पर ब्रिटल नेल्स हो जाते हैं, फिर आप देखो शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ हो जाता है, फिर आप देखोगे रेस्टलेस लेग सिंड्रोम हमें देखने को मिलता है। तो ये सब आप क्या करो, याद रखना, ठीक है, चीज़ों को अगर आपसे दोबारा से पूछा जाता है तो आप इन सारी चीज़ों को ध्यान रखना। तो यहाँ पर एक आप स्क्रीनशॉट मारो, एनीमिया, फटीग और पेल स्किन हो जाता है आयरन की डिफिशियंसी की वजह से। इसके अलावा हेडेच हो जाता है, कोल्ड हैंड्स, ब्रिटल नेल्स और शॉर्टनेस ऑफ ब्रीदिंग हो जाता है, रेस्टलेस लेग सिंड्रोम वगैरह हमें देखने को मिलता है, ठीक है। और उसके बाद में आप देखो कॉग्निटिव इंपेयरमेंट हमें देखने को मिलता है, पीका देखने को मिलता है। तो it is important to note that the iron iron deficiency can have the various causes including the inadequate dietary intake of the iron. ये सब बेसिक चीज़ें हैं, आप इनको देख लो, ठीक है। तो हमने आपको समझा दिया कि यहाँ पर आयरन की वजह से आप कितनी सारी डिजीज हमें यहाँ पर देखने को मिल सकती हैं। क्वेश्चन नंबर 16 पे आते हैं। अभी से ही लगभग हमारा क्लास जो है वो दो घंटे का हो चुका होगा। क्वेश्चन नंबर 16 हमारे सामने ये आता है कि who is the part of the food safety enforcement machinery in the state, ठीक है। Option number one food safety officer, independent scientist, stake holder और सेंट्रल मिनिस्ट्रीज। एकदम इजी क्वेश्चन था, इसको भी अगर आपने गलत किया है तो आपका मतलब फालतू का नंबर यहाँ पर समझ लो आपने गवा दिया। ऑप्शन नंबर वन जो है वो हमारा करेक्ट होगा, यानी कि फूड सेफ्टी ऑफिसर जो है फूड सेफ्टी इन्फोर्समेंट मशीनरी जो होती है एक तरीके से स्टेट में उसका पार्ट होता है। फूड सेफ्टी का पूरा इकोसिस्टम होता है, उसमें फूड सेफ्टी ऑफिसर जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर चीज़ों को थोड़ा सा और देखें, ठीक है, यहाँ पर चीज़ों को अगर हम थोड़ा सा और देखें, जैसे फूड सेफ्टी ऑफिसर को अगर हम समझें तो यहाँ पर देखो क्या होता है, एक स्टेट होता है, सबसे पहले सेंटर में कौन है, FSSAI है, स्टेट की बात हो रही थी, सेंटर में कौन है, FSSAI है, और सेंटर में जैसे सेंट्रल फूड सेफ्टी ऑफिसर है, वैसे ही अगर हम जनरली फूड सेफ्टी ऑफिसर की बात करते हैं तो वो स्टेट फूड सेफ्टी ऑफिसर की बात करते हैं। तो स्टेट फूड सेफ्टी ऑफिसर की अगर हम बात करते हैं तो वहां पर कौन कौन होता है, सबसे पहले सबसे टॉप लेवल पे स्टेट में कौन होता है, कमिश्नर ऑफ फूड सेफ्टी, ठीक है, कमिश्नर ऑफ फूड सेफ्टी सबसे टॉप लेवल पे होता है। उनसे थोड़ा सा नीचे कौन आता है, उनसे थोड़ा सा नीचे आता है डेजिग्नेटेड ऑफिसर, ठीक है।
कौन आता है? आता है डेजिग्नेटेड ऑफिसर, डेजिग्नेटेड ऑफिसर। तो यहाँ पर जो डेजिग्नेटेड ऑफिसर होता है, डेजिग्नेटेड ऑफिसर के केस में आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि ये जो ऑफिसर होता है ये भी स्टेट डेजिग्नेटेड ऑफिसर की हम बात कर रहे हैं। फिर इनसे नीचे आता है एफएसओ, ठीक है, इनसे नीचे क्या आता है, एफएसओ आता है, यानी कि फूड सेफ्टी ऑफिसर। तो फूड सेफ्टी ऑफिसर एक तरीके से जो स्टेट का फूड सेफ्टी मैकेनिज्म जो पूरा होता है उसमें एक तरीके से मशीनरी का पार्ट होता है। तो कमिश्नर ऑफ फूड सेफ्टी भी है, डेजिग्नेटेड ऑफिसर भी है, फूड सेफ्टी ऑफिसर है, तीनों ही वहां पर होते हैं, ठीक है। तो एक तरीके से आपको इस बात को ध्यान रखना है। फिर हमारे सामने आता है क्वेश्चन नंबर 17। क्वेश्चन नंबर 17 जो हमारे सामने आता है, क्वेश्चन नंबर 17 में ये पूछ रहा है कि the total duration of the application phase of the induction training working days. तो इंडक्शन ट्रेनिंग के बारे में आपने समझा होगा कि जब फूड सेफ्टी ऑफिसर बन जाते हैं तो सबका एक ट्रेनिंग होता है। Basically food induction training majorly food safety officers और डेजिग्नेटेड ऑफिसर इनका होता है। तो ये जो क्वेश्चन पूछा गया था इसमें यही पूछ रहा है कि जो इंडक्शन ट्रेनिंग है, ठीक है, इंडक्शन ट्रेनिंग है उससे रिलेटेड क्वेश्चन है। अब इंडक्शन ट्रेनिंग में भी एक फेज होता है, एप्लीकेशन फेज, तो वो उसका ड्यूरेशन कितना होता है। तो सबसे पहले आपको इंडक्शन ट्रेनिंग के बारे में पता होना चाहिए। ऑप्शंस दिए गए हैं twenty one, twenty three days का, 21 डेज का, 20, 25 डेज का। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो 1 है वो करेक्ट होगा हमारा, 23 डेज का ये होता है, ठीक है। अब आपको यहाँ पर एक बात ये ध्यान रखनी है, क्वेश्चन बहुत ज़्यादा टफ नहीं था, थोड़ा सा टफ हो सकता था क्योंकि आपको समझने में प्रॉब्लम हो सकती थी कि यहाँ पर ये पूछ रहा है इंडक्शन ट्रेनिंग के बारे में, बट इसने ये नहीं मेंशन किया है ये किसका इंडक्शन ट्रेनिंग के बारे में पूछ रहा है, फूड सेफ्टी ऑफिसर के बारे में पूछ रहा है, डेजिग्नेटेड ऑफिसर के बारे में पूछ रहा है, किसके बारे में पूछ रहा है, या फिर जो पूरा अदर किसी एम्प्लॉय के बारे में पूछ रहा है। तो यहाँ पर हालांकि आपने असिस्टेंट एग्जाम के लिए अप्लाई किया, लेकिन ज़्यादातर क्वेश्चन तो फूड सेफ्टी ऑफिसर से पूछे गए, तो इस बात को आप ध्यान रखना। तो एज अ असिस्टेंट आप वहां पर काम करने जा रहे हो, बट आपको पूरा का पूरा सिस्टम देखना है food safety and standard authority of India. तो यहाँ पर क्वेश्चंस जो आपके बनेंगे वो एफएसओ से रिलेटेड ही बनेंगे, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। तो मेन जो है वो फूड से food safety and standard authority of India में फूड सेफ्टी ऑफिसर एक बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत मेन ऑफिसर होता है, इसी वजह से उससे रिलेटेड क्वेश्चंस यहाँ पर पूछे जाते हैं। तो 23 जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बारे में थोड़ा सा जान लो अगर क्वेश्चन आता है इसके अलावा और, ठीक है। तो सपोज दैट कि कोई फूड सेफ्टी ऑफिसर है या फिर डेजिग्नेटेड ऑफिसर है, वो अपॉइंट होता है। अपॉइंट होने के बाद में FSSAI में उसकी ट्रेनिंग चलती है। जब उसकी ट्रेनिंग चलती है तो स्टेट में भी ट्रेनिंग चलती है और सेंट्रल में भी ट्रेनिंग चलती है। स्टेट में भी क्या होता है, डिफरेंट डिफरेंट स्टेट में जो लोग अपॉइंट होते हैं उनकी ट्रेनिंग भी FSSAI ही कराता है, अभी जो फूड सेफ्टी ऑफिसर बनते हैं। माना कि आपने FSSAI में आपने एग्जाम क्रैक कर लिया, अब आप जा रहे हो वहाँ पर आपकी सीधे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है, उसके बाद में आपकी ज्वाइनिंग से पहले आपकी ट्रेनिंग होगी। जो आपकी ट्रेनिंग होगी उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं इंडक्शन ट्रेनिंग। एक आपकी इंडक्शन ट्रेनिंग होती है, एक आपकी रिफ्रेशर ट्रेनिंग होती है और तीसरी आपकी एक ऐसी ट्रेनिंग होती है अकॉर्डिंग टू द नीड, अगर कोई special type of training required है तो वो वहाँ पर आपको दी जाएगी। तो यहाँ पर आपको कितने टाइप ऑफ ट्रेनिंग देखने को मिली, तीन टाइप ऑफ। पहली है हमारी इंडक्शन ट्रेनिंग, दूसरी है हमारी रिफ्रेशर ट्रेनिंग, तीसरी हमारी कौन सी है, एक special type of training according to the situation जो भी होगा। अब ये जो हमारा इंडक्शन ट्रेनिंग होता है, इंडक्शन ट्रेनिंग को भी फर्दर डिवाइड किया जाता है तीन पार्ट्स में। उनमें से एक होता है एप्लीकेशन फेज। तो आपका क्वेश्चन था कि एप्लीकेशन फेज में कितने डेज होते हैं, तो to implement this act, to implement the act, act यानी कि 2006 वाला जो एक्ट है उसमें जो भी प्रोविजंस लिखे गए हैं, जो भी आपने पढ़े, उनको इम्प्लीमेंट करने के लिए हमें किसकी ज़रूरत होगी, हमें ज़रूरत पड़ेगी ह्यूमन रिसोर्स की, यानी कि हमें लोग चाहिए होंगे, हमें एम्प्लॉय चाहिए होंगे उन सारी चीज़ों को इम्प्लीमेंट करने के लिए at various level involving different stakeholder, जिसमें डिफरेंट डिफरेंट स्टेक होल्डर्स होंगे। जैसे कि सबसे important food chain from the farm to fork which include the regulator. अब इसमें बहुत सारे रेगुलेटर्स होते हैं, रेगुलेटर जैसे कि ऑफिसर्स वगैरह होते हैं। फार्म टू फोर्क का मतलब जो आप देखोगे एग्रीकल्चर लैंड पे कोई प्रोडक्ट बना, उसके बाद में आपकी टेबल तक जब वो आता है तो उसके बीच में बहुत सारी चीज़ें होती हैं, तो उसको लेकर के बहुत सारी एक्टिविटीज़ होती हैं, स्टोरेज होता है, मार्केटिंग होती है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, पैकेजिंग, लेबलिंग, तो ये सब इनको सबको रेगुलेट करने के लिए रेगुलेटर्स होते हैं। तो जैसे कि डेजिग्नेटेड ऑफिसर, जैसे कि एडजुडिकेटिंग ऑफिसर, जैसे कि फूड सेफ्टी ऑफिसर, ठीक है। इसके अलावा फूड, ये तो मेन रेगुलेटर्स होते हैं, इसके अलावा जैसे फूड ऑडिटर्स होते हैं, उसके बाद में फूड एनालिस्ट होते हैं जो कि माइक्रोबायोलॉजी और केमिकल टेस्टिंग्स करते हैं, बेसिकली दो टाइप्स की होती हैं। फूड हैंडलर्स होते हैं जिसमें मैन्युफैक्चरर्स, होलसेलर, रिटेलर ये सब आ जाते हैं। ये सब, इन सबको कहीं ना कहीं ट्रेनिंग की ज़रूरत पड़ती है। अब ये जो मैन्युफैक्चर, होलसेलर और रिटेलर होते हैं, इनको ट्रेनिंग कैसे मिलती है, फोस्टैग का आपने एग्जाम्पल देखा होगा, तो फोस्टैग के द्वारा इनको ट्रेनिंग प्रोवाइड करी जाती है। अब यहाँ पर third phase of the induction training, जो इंडक्शन ट्रेनिंग होती है उसका जो थर्ड फेज होता है वो होता है एप्लीकेशन फेज। अब एप्लीकेशन फेज जो होता है यहाँ पर क्या होता है, जब थर्ड फेज होता है एप्लीकेशन फेज, यानी कि इसके पहले दो फेज और होते हैं, तो यहाँ पर वेयर ट्रेनिंग क्या करते हैं, will be sent to the field for practical experience. The aim of this phase is the assimilation of all the knowledge gathered by the trainee during two previous phases. तो क्या होता है यहाँ पर हम क्या करते हैं, एप्लीकेशन फेज से पहले जो दो फेजेस होते हैं उनमें उन्होंने जो भी नॉलेज एक्वायर किया है उस नॉलेज को लेकर के उनको फील्ड में भेजा जाता है कि अब आप जाओ फील्ड में, इस नॉलेज को आप इंप्लीमेंट करो जाके। अब वो इस नॉलेज को क्या करेंगे, इंप्लीमेंट करेंगे, पूरे के पूरे नॉलेज को इंप्लीमेंट करेंगे जो पहले की दो स्टेजेस में इन्होंने फेजेस में सीखा है।
अब सीखने के बाद में वो क्या करेंगे, टोटल ड्यूरेशन ऑफ द जो 23 डेज होगा वो जो भी चीज़ें सीखेंगे during this phase the trainee will be given specific task. उसमें उनको एक स्पेसिफिक टास्क दिया जाएगा। जैसे कि आप देखोगे सिविल सर्विसेज वगैरह में होता है, जब भी उन आईएएस ऑफिसर्स होते हैं, जब भी उनकी ट्रेनिंग वगैरह होती है, ट्रेनिंग में क्या किया जाता है, उनको भेजा जाता है कई कई जगह, कई गाँव में भेजा जाता है, उनको एक सर्वे करना होता है, रिकॉर्ड वगैरह मेंटेन करना होता है, बाद में क्या करना होता है, रिपोर्ट वगैरह सबमिट करनी होती है। सेम यहाँ पे होता है। After after finishing each task trainee क्या करेगा, has to prepare a report को प्रिपेयर करेगा and has to submit the same to his और her appointing authority with a copy to the food authority. तो स्टेट गवर्नमेंट ने अगर उसको अपॉइंट किया तो वहां पर उनको भेजेगा, साथ ही साथ फूड अथॉरिटी को भी भेजेगा। तो यहाँ पर इस तरीके से होता है, रिपोर्ट्स वगैरह उसको भेजनी होती है। I hope आपको ये चीज़ समझ में आई। थोड़ा सा और चीज़ों को समझो, यहाँ पर ध्यान दो। जैसा कि मैंने आपको बताया as per the food safety standard rules, यहाँ पर जो ट्रेनिंग है उनको तीन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। पहला इंडक्शन ट्रेनिंग, ठीक है, इसको आप नोट डाउन कर लेना। पहला यहाँ पर क्या है, इंडक्शन ट्रेनिंग है, फिर रिफ्रेशर ट्रेनिंग है, फिर यहाँ पर स्पेशल नीड बेस्ड ट्रेनिंग है। जिस तरीके से रिक्वायर्ड होगा स्पेशल टाइप ऑफ ट्रेनिंग का, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर ट्रेनिंग है। तो तीन तरीके की यहाँ पर ट्रेनिंग है, बट हमारे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कौन सी है, ये जो इंडक्शन ट्रेनिंग है, इससे हमसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इंडक्शन ट्रेनिंग जो है, अब इंडक्शन ट्रेनिंग को मैंने आपको बताया था तीन फेजेस में डिवाइड किया गया, हमारा क्वेश्चन बना था थर्ड वाले फेज से। तो इंडक्शन ट्रेनिंग को अगर हम फर्दर डिवाइड करते हैं, अगर हम देखें इंडक्शन ट्रेनिंग को, ठीक है, अगर हम इंडक्शन ट्रेनिंग को फर्दर डिवाइड करें तो यहाँ पर जो सबसे पहला फेज होगा, फेज नंबर वन, उसको हम फाउंडेशन फेज बोलते हैं। फाउंडेशन फेज जो बोलते हैं वो हमारा ऑनलाइन मोड में होगा। कितने डेज का होगा, इंपॉर्टेंट है आपके लिए, फाइव डेज का होगा। कितने डेज का होगा यहाँ पर, फाइव डेज का होगा, ये आपको याद रखना है, ठीक है। उसके बाद में देखो दूसरा जो हमारे सामने आएगा वो क्या आएगा, वो आएगा हमारे सामने लर्निंग फेज। अब ये जो लर्निंग फेज आएगा ये क्लासरूम ट्रेनिंग होगा। अब ये कितने डेज का होगा, ये हमारा ट्वेल्व डेज का होगा, याद कर लेना, स्क्रीनशॉट मारो तुरंत, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर थर्ड नंबर पे हमारा सामने आता है एप्लीकेशन फेज, ठीक है। जो एप्लीकेशन फेज होता है ये ऑन जॉब ट्रेनिंग होता है, जिसमें हम ग्राउंड में लोगों को भेजते हैं और उनको एक स्पेसिफिक टास्क दिया जाता है, उस टास्क को कंप्लीट करते हैं, फिर वो रिपोर्ट सबमिट करते हैं। ये हमारा सबसे बड़ा होता है twenty third day, twenty three days का, ठीक है। I hope आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी, तुरंत इसका स्क्रीनशॉट मारो, नेक्स्ट हम स्लाइड पे मूव करते हैं, ठीक है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर एटीन, ठीक है, क्वेश्चन नंबर एटीन की अगर हम बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर एटीन हमारे सामने पूछा जाता है, asafoetida is adulterated with except, ठीक है, असाफोएटिडा यानी कि हींग। तो हमारे सामने क्वेश्चन क्या है कि जो असाफोएटिडा है is adulterated with except. Question ये पूछ रहा है कि जो असाफोएटिडा है उसको, उसका अडल्ट्रेशन किसके साथ में किया जाता है, पहले बात आपको ये पता होना चाहिए, और पूछ रहा है इनमें से किसमें नहीं किया जाता है। तो देखो इस क्वेश्चन को ध्यान से समझना, यहाँ पे कुछ चीजें हैं अभी बताता हूँ आपको। असाफोएटिडा को लेकर के क्वेश्चन आया था, यानी कि हींग के बारे में पूछ रहा है कि हींग में एक अडल्ट्रेशन अगर पाया जाता तो इनमें से यहाँ पर किसका अडल्ट्रेशन नहीं होता है, मेज कॉप का, चाक पाउडर का, क्ले का या फिर स्टार्च का। तो यहाँ पर देखो इस क्वेश्चन में थोड़ा सा एरर है मेरे हिसाब से, ठीक है। मेरे हिसाब से ये एरर है कि इनके FSSAI के अकॉर्डिंग इसका आंसर जो है वो स्टार्च दिया है, बट अगर हम देखते हैं, अगर हम स्टार्च की बात करते हैं, ठीक है, अगर हम स्टार्च की बात करते हैं तो starch as a adult adulterant asafoetida में पाया जाता है, ठीक है। असाफोइटिडा यानी कि हींग में स्टार्च का अडल्ट्रेशन होता है। तो इस क्वेश्चन को आप कह सकते हो कि हो सकता है कि FSSAI से कुछ मिस्टेक हुई हो, ऐसी चीज़ें हो जाती हैं। अगर आपका पेपर वगैरह बनता तो आपको वहाँ पर मार्क्स मिल जाते। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन थोड़ा सा गलत है, तो इसको लेकर के, बट इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन आपसे बन सकते हैं उनको लेकर के हम बात करेंगे। तो ये जो आपका आंसर स्टार्च है तो यहाँ पर ये गलत होगा, क्योंकि स्टार्च में भी आ, मतलब स्टार्च एज अ अडल्ट्रेंट पाया जाता है असाफोइटिडा यानी कि हींग में। अब आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें आती हैं, इनको नोट डाउन करना स्टार्ट करो फटाफट, नोट डाउन करना या फिर स्क्रीनशॉट लेना स्टार्ट करो, हो सकता है ये चीज़ें आपको जल्दी नहीं मिलेंगी, ठीक है। तो काफ़ी ज़्यादा है यहाँ पर, टोटल हमने 50 के करीब में 40, 40 से 50 के बीच में कुछ होंगे फूड, और जिनमें अडल्ट्रेंट एज अ अडल्ट्रेंट कौन सा यूज़ होता है वो चीज़ यहाँ पर बताई गई है। यानी कि आपको पता होना चाहिए कि किसी भी आर्टिकल ऑफ फूड में कैसा अडल्ट्रेंट यूज़ किया जाता है। देखो अडल्ट्रेशन के सबसे पहले मतलब समझो, अडल्ट्रेशन का मतलब है क्या, एक बेसिक कॉन्सेप्ट को ये समझो कोई कोई भी फूड बिजनेस ऑपरेटर जब भी कोई अडल्ट्रेशन करता है, अडल्ट्रेशन का मतलब यहाँ पर क्या है कि वो अपने फाइनेंशियल बेनिफिट के लिए वो चाहता है कि मेरा कोई भी अगर 20 केजी का कोई फूड है, ठीक है, 20 केजी यानी कि उसका पूरा का पूरा क्वांटिटी 20 केजी है, नंबर में है कुछ भी है, अगर उसका क्वांटिटी है पूरा 20 केजी है, वो चाहता है कि उसको 25 केजी करना है, तो वो उसमें कुछ ना कुछ मिलावट करेगा। अब वो यहाँ पर ऐसी मिलावट करेगा कि जो देखने में सेम एज उसी के तरीके हो। अगर वो वहाँ पर अगर वो वहाँ पर कुछ ऐसी चीज़ मिला रहा है, जैसे कि आप देखते हो हल्दी वगैरह में, हल्दी का कलर जैसा होता है येलो होता है, तो वो चाहेगा ना कि कुछ येलो टाइप का कोई सब्सटेंस हो जो खाने में बहुत ज़्यादा अलग ना हो और लोगों को पता भी ना चले और उससे सस्ता आता हो और हम उसको डाल दें। तो अडल्ट्रेशन के टाइम पे दो चीज़ें वो ध्यान रखता है, एक तो उसका फाइनेंशियल बेनिफिट होना चाहिए, फाइनेंशियल बेनिफिट के लिए ही मेन अडल्ट्रेशन किया जाता है। दूसरी चीज़ यहाँ पर यह देखी जाती है कि जो भी अडल्ट्रेंट आप यूज़ कर रहे हो वो ज़्यादा महंगा नहीं होगा, वो सस्ता होगा, नहीं तो उसको अडल्ट्रेट करने का कोई फ़ायदा ही नहीं है, फिर वो क्यों करेगा, इतना पैसा थोड़ी बर्बाद करेगा अडल्ट्रेशन को लेकर के। तो वो ये दो चीज़ें सोचता है कि ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। तो यहाँ पर इन स्लाइड्स में हम ये देखेंगे कि हम कोई केमिकल या फिर कोई सब्सटेंस जो यूज़ होता है किसी भी आर्टिकल ऑफ फूड में वो क्या होता है। जैसे कि ट्राई ऑर्थो क्रेसाइल फॉस्फेट, सबसे पहला क्वेश्चन यही आता था। अगर अडल्ट्रेशन के बारे में आपने पढ़ा होता तो इसका फुल फॉर्म कर लेते। अब इसका फुल फॉर्म पूछ लिया गया था, टीओसीपी क्या होता है, तो बहुत बेसिक क्वेश्चन आ जाते हैं। अब टीओसीपी किस में ऐड होता है? ऑयल में ऐड होता है, ठीक है। ऑयल में टीओ जो टीओसीपी है उसको एज अ अडल्ट्रेंट यूज किया जाता है। स्टार्च मिल्क में किया जाता है, तो बहुत बेसिक क्वेश्चंस आते हैं ऐसे अगर आपसे आएंगे तो स्टार्च मिल्क में आपको देखने को मिलेगा एज अ अडल्ट्रेंट। इसका स्क्रीनशॉट ले लो, बाकी हम देख रहे हैं, ठीक है। यूरिया मिल्क में किया जाता है, तो मिल्क में आपको यूरिया देखने को मिलेगा। Starch sources adulteration in the ghee, हमें घी में स्टार्च देखने को मिलेगा। स्टार्च अडल्ट्रेशन इन बटर हमें देखने को मिलेगा, ठीक है। एक्स्ट्रानियस मैटर हमें किसमें, फूड ग्रेन्स में देखने को मिलते हैं, क्योंकि फूड क्या होते हैं, ग्रेन्स होते हैं, तो उसमें एक्स्ट्रानियस मैटर का ही अडल्ट्रेशन हमें देखने को मिलता है। उसी कलर के थोड़े ग्रेन्स हम मिला देते हैं, पता ही नहीं चलता, वेट बढ़ जाता है, ठीक है। धतूरा की अगर बात करें तो adulteration in the food grains हमें देखने को मिलता है। फिर आप देखोगे खेसरी दाल जो है, अडल्ट्रेशन इन तूर दाल, खेसरी दाल बहुत जगह पे बैन है। आपको जब हम वो रेगुलेशंस अगर आपने पढ़े होंगे तो प्रोहिबिशन वाला रेगुलेशन आपको असिस्टेंट में नहीं पढ़ाया क्योंकि आपके में है नहीं, फूड सेफ्टी ऑफिसर वाले एग्जाम में पढ़ाते हैं, तो वहाँ पर खेसरी दाल देखोगे उसको बैन किया गया है, उसका यूज़ नहीं करना होता है, ठीक है। तो अडल्ट्रेशन इन तूर दाल, तो तूर दाल में हमें खेसरी दाल देखने को मिलती है, पता ही नहीं चलता है, और जबकि ये खाना नहीं चाहिए, इतना ज़्यादा अच्छा हमारे लिए नहीं होता है हेल्थ के लिए, तो ये बात अब आपको यहाँ पर देखनी पड़ेगी, ठीक है। उसके बाद में हम नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं, इसका भी आप फटाक से स्क्रीनशॉट लो, फिर हम डिस्कस करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर चीज़ों को ये समझो, बाद में ले लेना चाहे screenshot. Extraneous matter adulteration in the आटा और मैदा में हमें देखने को मिलता है। फिर आप देखो कि मैलाकाइट ग्रीन जो होता है ना, मैलाकाइट ग्रीन, वो हमें adulteration in green vegetables with the blotting paper हमें देखने को मिलता है, ठीक है। उसके बाद में आप देखोगे कि यहाँ पर पपाया सीड्स जो होते हैं वो किसमें होते हैं, black pepper with the magnifying glass हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं। तो आप देखो ब्लैक पेपर जो होता है, ठीक है, उसमें आप देखोगे पपाया सीड, तो ब्लैक पेपर और पपाया देखने में सेम होते हैं, पता ही नहीं चलेगा, आप खा भी जाओगे, पीस भी दोगे, सब्जी में पड़ जाएगा, खाना बन के रेडी हो जाएगा, पता नहीं चलेगा। तो ऐसी चीज़ों को ऐड किया जाता है। पपाया सीड तो बहुत लोग पपाया खाते हैं, वेस्ट जाता है, उसको कलेक्ट कर लिया, उसको मिला दिया और उससे इनका फायदा हो गया। ब्लैकबेरीज की बात करते हैं तो यहाँ पर ब्लैक पेपर में देखने को मिलता है। आर्टिफिशियल कलर की बात करते हैं तो यहाँ पर रेड चिली पाउडर में हमें देखने को मिलता है, ठीक है, आर्टिफिशियल कलर। उसके बाद में आप देखोगे एग्जॉस्टेड क्लोव्स की अगर बात करते हैं तो यहाँ पर क्लोव्स वगैरह में जो क्लोव्स होता है, तो जो एग्जॉस्टेड क्लोव्स है वो हमने मिला दिया, पता ही नहीं चलेगा सही है गलत है। आप देखोगे यहाँ पर कैसिया बार्क हो गया, ये हमें सिनामन में देखने को मिलता है, ठीक है। उसके बाद में ग्रास सीड हो गया, ये हमें देखोगे आप क्यूमिन सीड्स जो होते हैं उसमें हमें यहाँ पर ग्रास ग्रास सीड्स देखने को मिलेंगे, ठीक है। फिर आप ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट इसको ध्यान रखना कि जो आर्जीमोन सीड्स होते हैं ये हमें मस्टर्ड सीड्स में देखने को मिलेंगे, मस्टर्ड सीड्स होते हैं उनमें मिला दिया जाता है, ठीक है, आर्जीमोन सीड्स। तो ऐसी चीज़ों को मिलाते हैं कि जल्दी कोई पकड़ ना पाए, दूर से आप मार्केट में जाओगे परचेस करने आपको समझ में नहीं आएगा। इसका आप जल्दी से एक स्क्रीनशॉट लो जिसने नहीं लिया अभी तक, ठीक है, ये आपके बहुत काम आने वाली चीज़ें हैं।
उसके बाद में हम आ जाते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे, ठीक है। जल्दी जल्दी करते रहो नोट डाउन। तो आप सोचो कि ये कोई एमसीक्यू डिस्कशन नहीं था, यहाँ पर आपकी पूरी पढ़ाई हो जाएगी। क्ले की अगर बात करते हैं, adulteration in the coffee powder, coffee powder में हमें क्ले देखने को मिलता है। चिकोरी पाउडर की अगर बात करें तो ये हमें कॉफी में देखने को मिलता है, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है ये, ठीक है। एग्जॉस्टेड टी लीव्स जो होती है, एग्जॉस्टेड मतलब उनमें कुछ बचा ही नहीं है, ठीक है। टी लीव, ये हमें टी लीव्स में देखने को मिलता है, ठीक है। उसके बाद में आयरन फिलिंग्स हमें देखने को मिलती है, किसमें, टी लीव्स में हमें आयरन फिलिंग्स देखने, आयरन फिलिंग देखने को मिलती है। वाटर की बात करते हैं तो यहाँ पर अडल्ट्रेशन इन मिल्क, हम मतलब वाटर के द्वारा वाटर मिला देते हैं मिल्क में, बहुत कॉमन है। स्टार्च हमें मिल्क में देखने को मिलता है। अगर हम मैलाकाइट ग्रीन देखें तो ये तो हम देख चुके हैं। और आप देखोगे कि मैलाकाइट ग्रीन और देखते हैं किसमें हम करते हैं, वेजिटेबल्स और लिक्विड पैराफिन्स के साथ में करते हैं, ठीक है। पहले उसके बाद में देखोगे कि आर्टिफिशियल कलर जो है हम ग्रीन पीस में करते हैं। फिर आप देखोगे चाक को हम करते हैं किसमें, सॉल्ट में डाल देते हैं चौक को। कॉमन सॉल्ट की अगर हम बात करते हैं, इसमें हम क्या करते हैं, आयोडाइज सॉल्ट, जो कॉमन सॉल्ट है वो आयोडाइज सॉल्ट में मिला देते हैं। कॉमन सॉल्ट सस्ता होता है थोड़ा, आयोडाइज सॉल्ट जो है वो महंगा होता है, पता ही नहीं चलता है, ठीक है। उसके बाद में देखो हमारे सामने आता है यहाँ पर oil adulteration in, sorry screenshot नहीं दिलाया आपको, है जल्दी से ले लो, अरे भाई, ठीक है। अब नेक्स्ट स्लाइड पे हम आ जाते हैं। नेक्स्ट स्लाइड हमारे सामने आता है oil adulteration in coconut oil, ठीक है। Oil adulteration in coconut oil, तो कोकोनट ऑयल जो होता है उसमें मिला देते हैं ऑयल, जो भी थर्ड क्वालिटी का ऑयल होता है वो मिला देते हैं। Honey adulteration in the sugar, ये हमें देखने को मिलता है। चॉक अडल्ट्रेशन इन शुगर, ठीक है। फिर आप देखोगे एक्सेस ब्रेन जो होता है, ब्रान जिसको बोलते हैं bran, excess bran adulteration in the wheat flour, तो व्हीट फ्लोर में हम डाल देते हैं एक्सेस ब्रान, तो वहां पर पता ही नहीं चलता है। फिर आप देखोगे colour adulteration in the food grains हम डाल देते हैं। टर्मरिक, यहाँ पर देखोगे आप सेला राइस होता है, टर्मरिक अडल्ट्रेशन हम करते हैं किसमें, सेला राइस में। फिर आप देखोगे कि रोडामाइंस होता है, अडल्ट्रेशन इन द रागी हम करते हैं। फिर आप देखोगे यूरिया अडल्ट्रेशन इन द किसमें, फिर आप किसमें देखोगे पार्च्ड राइस होता है, उसमें हम यहाँ पर करते हैं। फिर आप देखोगे कि यहाँ पर rhodamine B adulteration in the sweet potato हम करते हैं। फिर आप देखोगे कि यहाँ पर इरिथ्रोसिन जो है वो हम किसमें, वाटरमेलन में यहाँ पर मिलाते हैं। तो इस तरीके से आप इनको याद रखते हो। तो इसका आप एक जल्दी से स्क्रीनशॉट लो, फिर हम नेक्स्ट स्लाइड पे मूव करते हैं। बाकी सब आप इनको पढ़ते रहना, याद करना आपका काम है, ठीक है। फिर आप देखोगे लेड क्रोमेट की अगर हम बात करते हैं, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत पूछा जाता है, किसमें है, टर्मरिक में हम करते हैं, ठीक है। उसके बाद में आप देखोगे कि यहाँ पर सॉडस्ट, सॉडस्ट और इसके साथ ही साथ पाउडर जो ब्राउन होता है, adulteration in the powdered spices में हम करते हैं। फॉरेन रेजिन को हम यूज करते हैं किसमें, असाफोर्टिडा में। तो असाफोर्टिडा से रिलेटेड एक और क्वेश्चन है, पीछे स्टार्च था, यहाँ पर ये। उसके बाद में starch adulterated in the asafoetida, starch को भी हम असाफोर्टिडा में यूज करते हैं, ठीक है। उसके बाद में आप देखोगे सोप स्टोन और अर्थी मैटर्स जो होते हैं उसको भी हम असाफोर्टिडा में यूज करते हैं। तो असाफोर्टिडा के जितने हैं सब याद रखना, ठीक है। Starch adulteration in the powder spices है, ठीक है। Artificial colour adulteration in the turmeric है, artificial colour adulteration in the turmeric हम करते हैं। ड्राइड और टेंड्रिल्स ऑफ मेज कॉप जो होता है, मेज कॉप जो पीछे आया था।
Adulteration in the saffron with the fingers, ठीक है, तो यहाँ पर इस बात को आप ध्यान रखना। मेज कॉप से रिलेटेड एक और है, adulteration in the saffron with hot water, ठीक है, तो इस बात को आप ध्यान रखना है। इसका एक जल्दी से आप स्क्रीनशॉट लो, ठीक है। आई थिंक अभी ये खत्म हो गया है, अभी एक स्लाइड और है, ठीक है, एक स्लाइड और है, इसको भी आप देख लो जल्दी से। यहाँ पर पपाया सीड जो है adulteration in the black pepper with the water, ठीक है, papaya seed adulteration in the black pepper with water. उसके बाद में डिटर्जेंट का हम यूज करते हैं इन मिल्क में। चिली पाउडर हम करते हैं adulterated with with brick salt और टॉक पाउडर में हम करते हैं। Rice adulterated with the kernel blunt हम करते हैं। शुगर को हम यूज करते हैं as a adulterant with urea, ठीक है। अब यहाँ पर देखो अडल्ट्रेशन किसका कर रहे हैं, अडल्ट्रेंट शुगर को यूज कर रहे हैं यूरिया में, कंफ्यूज मत होना कि यूरिया शुगर में डालना है। मिल्क अडल्ट्रेटेड विद द किसमें, मेल्टोडेक्स्ट्रीन, ठीक है, क्या है, माल्टोडेक्स्ट्रीन, बोलते बोलते गला बैठने लगा अभी। फिर turmeric powder adulterated with the yellow clay, ठीक है। उसके बाद में हम बात करते हैं बेसन जो होता है अडल्ट्रेटेड विद द खेसरी दाल फ्लोर, ठीक है। उसके बाद में आप देखोगे कि यहाँ पर जो बूरा शुगर होता है adulterated with the washing soda, ठीक है। जो बूरा शुगर होता है, शुगर के बहुत सारे टाइप्स होते हैं, तो एक बूरा शुगर होता है, ठीक है, उसको हम वॉशिंग सोडा उसमें डाल के अडल्ट्रेट कर देते हैं, ठीक है। इसका आप एक स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से, जिससे आपको ये चीज़ें याद रहे, ठीक। उसके बाद में देखो आप यहाँ पर और देख लेते हैं, जैसे कि आपके सामने घी बटर, तो यहाँ पर लिखा गया जो घी बटर है adulterated with the coal tar dyes, तो यहाँ पर आपको नहीं दिख रहा होगा, तो जो यहाँ पर है घी बटर, तो घी बटर अडल्ट्रेटेड विद किसके साथ अडल्ट्रेट करते हैं, कोल तार डाई है, ठीक है। वहां पर आइसक्रीम की अगर हम बात करते हैं adulterated with the metanil yellow के साथ में हम करते हैं, ठीक है। उसके साथ में अगर हम जगरी की बात करते हैं जो गुड़ होता है adulterated with the baking soda, फिर हम jaggery adulterated with the washing powder भी हम करते हैं, मैदा rice flour adulterated with the boric acid हम करते हैं, मस्टर्ड ऑयल को हम किसके साथ करते हैं, विद आर्जीमोन ऑयल करते हैं, ठीक है। उसके बाद में हम देखते हैं oil adulterated with the prohibited colour like the metanil yellow. उसके साथ में हम देखो पल्स की अगर हम बात करते हैं, दाल की बात करते हैं, adulterated with the metanil yellow. फिर आप देखोगे जिसका जैसा कलर होता है वैसी चीजें मिक्स करते हैं। स्वीट कर्ड की बात करते हैं, अडल्ट्रेटेड विद द वनस्पति हाइड्रोजिनेटेड एडिबल ऑयल के साथ में। टर्मरिक पाउडर, चिली पाउडर की बात करते हैं, adulterated with the lead chromate हम यहाँ पर करते हैं। फिर आप देखोगे कि turmeric powder adulterated with the chalk powder हम यहाँ पर करते हैं। इसका फटाक से एक स्क्रीनशॉट मारो, आगे बढ़े जल्दी से, ठीक है। अभी बहुत सारी चीजें हैं। फिर देखो हमने क्वेश्चन नंबर 18 को डिस्कस कर लिया, क्वेश्चन नंबर 19 हमारे सामने आता है। क्वेश्चन नंबर 19, एक बात ध्यान रखना, ये क्लास आपकी जो होने वाली है ना, ये जो जब कंप्लीट हो जाएगी आपको रियलाइज होगा कि one of the best class पूरे यूट्यूब पे आपको पेड क्लास, फ्री क्लास कहीं भी आपको इसके कंपैरिजन में क्लास नहीं मिलेगी, ठीक है। तो इसको आप बहुत अच्छे से पढ़ना, बहुत मेहनत करके इसको मैंने बनाया, बहुत कुछ सोच समझ करके इसको मैंने आप बनाया है, ठीक है।
Refers to the examination of the paper submitted by the food importer to the authorized officer prior to the uh, arrival of the food articles. तो अगर आपने इंपोर्ट वाला पूरा चैप्टर अच्छे से पढ़ा है, ठीक है, तो आप इस क्वेश्चन को बहुत अच्छे से कर पाओगे, बट नहीं पढ़ा है तो हो सकता है थोड़ी सी मुश्किलें आएंगी, ठीक है। तो क्वेश्चन पूछ रहा है कि रेफर्स टू द, एक पूरा स्टेटमेंट उठा के पूछा है, refers to the examination of the paper, examination of the paper है submitted by the food importer, food importer कर रहा है to the authorized officer prior to the arrival of food article, ठीक है। तो अराइवल ऑफ जो फूड आर्टिकल है, अराइवल ऑफ फूड आर्टिकल है, उससे पहले फूड इंपोर्टर को क्या करना पड़ता है, एग्जामिनेशन ऑफ पेपर्स जो होते हैं वो क्या करने होते हैं, सबमिट करने होते हैं, सबमिट करने होते हैं, ठीक है, सबमिट करने होते हैं पेपर। किसको करने होते हैं, ऑथराइज्ड ऑफिसर को सबमिट करने होते हैं। किससे पहले, arrival of the food article से पहले करने होते हैं। तो उसको बोलते क्या है, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। उसको क्या बोलते हैं, नॉन कन्फर्मेंस रिपोर्ट बोलते हैं, ट्रांजिट डॉक्यूमेंट स्क्रूटनी बोलते हैं, प्री अराइवल डॉक्यूमेंट स्क्रूटनी बोलते हैं, कस्टम रिपोर्ट बोलते हैं। तो बहुत इजी क्वेश्चन था, अगर क्वेश्चन को पढ़ के समझोगे तो। यहाँ पर सबसे पहली बात है, फूड इंपोर्टर जो इंपोर्ट कर रहा है, ऑथराइज्ड ऑफिसर वो ऑफिसर है जो सारा आपका पूरा का पूरा चीज़ें चेक करेगा, जो आप इंपोर्ट कर रहे हो उन सारी चीज़ों को लेकर के जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह होते हैं वो सब चेक करेगा, उसके बाद में आपको एनओसी प्रोवाइड करेगा। तो यहाँ पर लिखा ही गया है the arrival of the food है, तो यहाँ पर प्री अराइवल डॉक्यूमेंट स्क्रूटनी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट हो जाएगा, बाकी के गलत हो जाएंगे। बहुत इजी क्वेश्चन था, बहुत बिल्कुल भी टफ नहीं था। तो प्री अराइवल डॉक्यूमेंट स्क्रूटनी हो जाएगा। तो कभी कभी होता है क्वेश्चन को पढ़ लिया करो दो तीन बार, आंसर आपको मिल जाएगा। तो जो प्री अराइवल डॉक्यूमेंट स्क्रूटनी होता है उसको हम क्या बोलते हैं, refer to the scrutiny of the documents होता है submitted by the food importer. इसको सबमिट करता है, किसको सबमिट करता है, ऑथराइज्ड ऑफिसर को सबमिट करता है, before the actual arriving of the article of the food to facilitate the faster clearance of the article of the food imported at the custom port. क्या होता है कि अगर ये सारे डॉक्यूमेंट उसके पास में पहले चले जाएंगे ऑथराइज्ड ऑफिसर के पास में, तो उनको चेक कर लेगा, पढ़ लेगा, समझ लेगा, तो क्या होगा, उससे कस्टम में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। जो भी आर्टिकल ऑफ फूड है, हो सकता है वो खराब होने वाला हो, उसकी सेल्फ लाइफ बहुत ज़्यादा ना हो, तो उसको जल्दी से जल्दी क्लियरेंस मिल जाएगा, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है। ऑथराइज्ड ऑफिसर कौन होता है, authorised officer means the person appointed as such by the chief executive officer, उसको अपॉइंट करता है chief executive officer of the FSSAI authority of the India by order for the purpose of the performing function under the section number 25। तो section number 25 of the food safety standard act 2006 जो चैप्टर नंबर 5 में है, चैप्टर नंबर 5 में एक ही सेक्शन है, वहां का सेक्शन नंबर 25 है, उसके अंदर जो भी फंक्शंस लिखे गए उनको परफॉर्म करने के लिए एक ऑफिसर को अपॉइंट किया जाता है। कौन अपॉइंट करता है, chief executive officer of the FSSAI appoint करता है, उसको हम क्या बोलते हैं, ऑथराइज्ड ऑफिसर बोलते हैं, ठीक है।
उसके बाद में देखो एक चीज़ और समझ लो यहाँ पर, जैसे कि हमने पीछे देखा उसी तरीके से अगर नॉन कन्फर्मेंस रिपोर्ट अगर हमें देखने को मिलती है, एक अराइवल को लेकर के थी, स्क्रूटनी को लेकर के, अगर नॉन कन्फर्मेंस है तो उसको क्या बोलते हैं, means a report issued to the custom authorities and the food importer को हम यहाँ पर करते हैं बाय द ऑथराइज्ड ऑफिसर। तो ये कौन इशू करता है, ये ऑथराइज्ड ऑफिसर इशू कर रहा है, किसको, इंपोर्टर को इशू कर रहा है, या फिर जो इंपोर्ट करने वाली जो एजेंसी है, ठीक है, उसको कर रहे हैं। क्या बोलते हैं इसको, नॉन कन्फर्मेंस रिपोर्ट बोलते हैं। On any other officer specifically authorised for this purpose by the food authority for non compliance of the provision of the act and the rules and regulation made there under of the consignment of the food importer. तो नॉन कन्फर्मेंस रिपोर्ट का मतलब यही है कि एज अ फूड इंपोर्टर आपने सारी चीज़ों को कंप्लायंस नहीं किया है, आपको जो भी चीज़ें करनी थी, जो भी रूल्स रेगुलेशन एक्ट वगैरह जो फॉलो करना था आपने नहीं किया है। तो उस केस में क्या होगा कि ये यहाँ पर नॉन कन्फर्मेंस रिपोर्ट इशू करने का मतलब ही यही है कि आपने उसमें क्या क्या चीज़ें नहीं करी हैं वो सब वहाँ पर मेंशन होंगी। नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट होता है एक चीज़ जिसको हम एनओसी बोलते हैं, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, एनओसी बोलते हैं। अब एनओसी क्या होता है, means a certificate issue to the custom authorities. ये भी कस्टम अथॉरिटीज या फिर फूड इंपोर्टर को इशू किया जाता है। कौन करता है, ये भी ऑथराइज्ड ऑफिसर इशू करता है। बाय एनी अदर ऑफिसर भी इशू कर सकता है, ऑथराइज किया गया है same for the same purpose के लिए टू द जो भी फूड अथॉरिटी के द्वारा, for complying with the provision of the act and the rules and regulation made there under of the consignment of the food importer. तो यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि अगर उसने इन सारी चीज़ों को कंप्लाई किया है, बहुत अच्छे से किया है, प्रॉपर मैनर में, कोई इशू नहीं है, तो वहाँ पर वो एनओसी दे देगा, आपका फूड जो है वो क्लियरेंस हो जाएगा, वहाँ पर किसी भी तरीके से रोका नहीं जाएगा, यानी कि नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट आपके पास में है, किसी भी तरीके का ऑब्जेक्शन अभी नहीं लगाया जाएगा, ठीक है। आई होप आपको ये चीज़ यहाँ पर समझ में आ गई। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी हमारे सामने आता है कि is responsible for maintaining the standard set by the food safety and standard authority of India. तो इसको लेकर के बेसिक चीज़ें हैं, अगर आपने थोड़ा सा स्टैंडर्ड्स के बारे में पढ़ा है तो पूछ रहा है कि कौन इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। Scientific committee and food safety commissioner, central advisory committee and panel, या फिर central advisory committee and scientific committee, scientific committee and panel, ठीक है। तो मैंने आपको पहले भी बताया कि जब स्टैंडर्ड्स की बात आती है, जब हम बात करते हैं स्टैंडर्ड की, स्टैंडर्ड जो भी सेट किए जाते हैं उन स्टैंडर्ड्स की बात करते हैं, तो कौन काम करता है, scientific committee and scientific panel. तो साइंटिफिक कमिटी तो सही है यहाँ पर, फूड सेफ्टी कमिश्नर का कोई काम नहीं है, ठीक है, वो स्टैंडर्ड्स मेकिंग में मेंटेन करने में कोई काम नहीं उनका। सेंट्रल एडवाइजरी कमिटी जो है एंड पैनल, पैनल तक तो ठीक है, बट सेंट्रल एडवाइजरी कमेटी नहीं सही है तो गलत हो जाएगा, क्योंकि सेंट्रल एडवाइजरी कमेटी का काम है सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट जो ये food authority state food authority के बीच में कोरिलेशन बना करके रखना, तो ये भी गलत हो जाएगा। Central advisory committee and scientific committee, ये भी गलत हो जाएगा, क्योंकि साइंटिफिक कमेटी तो है बट पैनल नहीं है यहाँ पर, तो scientific committee and scientific panel ये हमारा करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर फोर जो है वो हमारा करेक्ट होगा यहाँ पर। इसको लेकर के थोड़ा सा और समझें तो इसमें कुछ ऐसा समझाने लायक है नहीं। जब हम बात करते हैं स्टैंडर्ड्स की, स्टैंडर्ड्स क्या होते हैं? एक सेट ऑफ क्राइटेरिया होते हैं। सेट ऑफ क्राइटेरिया का मतलब एक ऐसा क्राइटेरिया बनाया जाता है FSSAI के द्वारा, रेगुलेशंस में मेंशन किया जाता है, बोला जाता है किसी भी फूड बिजनेस ऑपरेटर को यही सेट ऑफ क्राइटेरिया फॉलो करना है। सपोज दैट कि कोई भी फूड बिजनेस है, मिल्क का है या फिर मीट का है, कुछ भी है, अगर आप उसमें कोई एडिटिव ऐड कर रहे हो तो यहाँ पर आपको इस बात को समझना होगा कि कितना आप एडिटिव वहाँ पर ऐड कर रहे हो। तो कितना आप वहाँ पर एडिटिव ऐड कर रहे हो तो ये आपको कैसे ध्यान रखना है, ये आपको स्टैंडर्ड से पता चलेगा। तो उन स्टैंडर्ड्स को हमें ध्यान में रखना होगा। तो ये जो सारे स्टैंडर्ड्स होते हैं ये FSSAI बनाता है। अब स्टैंडर्ड्स सिंगल लाइन में एक सेट ऑफ क्राइटेरिया होता है, सभी फूड बिजनेस ऑपरेटर को फॉलो करना होता है। अगर उनको नहीं फॉलो करेंगे तो क्या होता है, बहुत सारे एडिटिव्स का अगर लिमिट ज़्यादा कर देंगे तो वो हमारी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल होगा, बहुत ज़्यादा हार्मफुल होगा तो उसकी वजह से हेल्थ रिस्क बढ़ेगा। तो जब हेल्थ रिस्क बढ़ेगा तो उससे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आएंगी, लोगों को डिजीज़ बहुत ज़्यादा होंगी, बहुत ज़्यादा बीमार होंगे। तो हेल्थ रिस्क ज़्यादा ना हो और इन सारी चीज़ों को प्रॉपर मैनर में कंट्रोल किया जाए तो उसके लिए स्टैंडर्ड्स बनाए जाते हैं, डिफरेंट डिफरेंट स्टैंडर्ड्स बनाए जाते हैं कि किन चीज़ों को किस लिमिट में फॉलो करना है। तो formulation of the standards of the any article of foods involve several stages. तो यहाँ पर बहुत सारी स्टेजेस होती हैं। After recommendation by the scientific committee panel, सबसे पहले साइंटिफिक पैनल इनको स्टार्ट करता है, फिर साइंटिफिक कमिटी इसको वैलिडेट करती है, उसके बाद में standards is approved by the food authority यानी कि FSSAI उनको अप्रूव करता है, एंड मिनिस्ट्री लास्ट में उसको अप्रूव करती है, यानी कि ministry of health and family welfare last में उसको अप्रूवल देता है। और उसके बाद में there are the draft notification एक रिलीज किया जाता है जिसमें पब्लिक कमेंट्स मांगे जाते हैं सिक्सटी डेज के लिए, यानी कि FSSAI की तरफ से जो पूरा अप्रूवल हो जाता है, मिनिस्ट्री की तरफ से पूरा अप्रूवल हो जाता है, तो आप और हमसे हमसे और आपसे क्या मांगा जाता है, एक तरीके से पब्लिक कमेंट्स मांगे जाते हैं, एक पोर्टल दिया जाता है, आप वहां पे जाकर के अपने कमेंट्स दे सकते हो कि हाँ भाई ऐसा करना चाहिए, नहीं करना चाहिए। तो सब लोग अपने अपने रीजंस देते हैं कि भाई यहाँ ऐसा करना चाहिए, ऐसा नहीं करना चाहिए। तो उन रीजंस को देखा जाता है, कंसिडर किया जाता है, फिर देखा जाता है कि मोस्टली जो ऑडियंस है वो किस तरफ जा रही है, तो उस बेसिस पे, और जो लोग उस तरफ नहीं जा रहे हैं उनका कुछ अलग ओपिनियन है तो उनको कंसिडर किया जाता है कि हाँ भाई ये सही है या नहीं है। तो एक तरीके से आपसे राय मांगी जाती है, अगर आपके जो भी चीज़ें होती हैं अगर वो सही लगती हैं अथॉरिटी को तो वो उसके अकॉर्डिंग उस पर काम करते हैं। तो ये सारी चीज़ें हमें यहाँ पर देखने को मिलती हैं।
ठीक है। तो जब कोई भी स्टैंडर्ड्स बनाए जाते हैं तो उसको लेकर के एक बेसिक प्रोसेस जो है वो फॉलो किया जाता है, उसको आप देख लो। सेट, तो सबसे पहले क्या होता है, एक ड्राफ्ट प्रपोजल होता है, ठीक है, ड्राफ्ट प्रपोजल बनाया जाता है, तो एक ड्राफ्ट तैयार होता है, ऑन पेपर एक ड्राफ्ट तैयार होता है, ठीक है। वो ड्राफ्ट जाता है, साइंटिफिक पैनल जो है वो उसको रिव्यू करता है, फिर उसके बाद में साइंटिफिक कमेटी उसको रिव्यू करती है, साइंटिफिक पैनल, साइंटिफिक कमेटी, फिर उसको अथॉरिटी जो है वो अप्रूव करती है। अथॉरिटी अगर अप्रूव करती है तो वहाँ पर अगर उसको कुछ लगता है तो वो यहाँ पर ministry of health and family welfare के पास में चीज़ें जाती हैं। अब फैमिली वेलफेयर के पास में चीज़ें जाती हैं तो अगर वहाँ पर लगता है कि प्रॉपर चीज़ें सही नहीं है तो ये फिर से साइकिल रोटेट करता है। फिर यहाँ ministry of health and family welfare उसको चेक करती है कि इसमें और क्या चीज़ें होनी चाहिए। फिर उसके बाद में यहाँ पर डब्ल्यू टी ओ और एस पी एस ड्राफ्ट नोटिफिकेशन ये सब चीज़ें देखी जाती हैं, उनको कंसिडर किया जाता है। स्टेक होल्डर्स के कमेंट्स मांगे जाते हैं, फिर से scientific panel, scientific committee, food authority. और जब फाइनली अप्रूव हो जाता है तो मिनिस्ट्री भी यहाँ पर अप्रूव कर देती है और उसके बाद में लास्ट में इसको गैजेट ऑफ इंडिया में नोटिफाई कर दिया जाता है कि ये ये नया रेगुलेशन आ गया है। तो फाइनली इस तरीके से रेगुलेशंस बनाए जाते हैं, ठीक है। तो आई होप आपको ये चीज़ यहाँ पर समझ में आई होगी, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो आप ले लो, बाकी हम नेक्स्ट मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर 21 हमारे सामने आता है। क्वेश्चन नंबर 21 की देखो अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर पूछा गया है कि the FSSAI is organised into division. बहुत इजी क्वेश्चन था, ठीक है। अभी तक हमको फोर क्वेश्चन ही ऐसे मिले हैं जो बहुत ज़्यादा टफ थे, ठीक है। तो FSSAI is organised into कितने डिवीजन्स में किया जाता है? तेरह, पंद्रह, ग्यारह, ग्यारह डिवीजन में किया जाता है। जब हम FSSAI को पढ़ना स्टार्ट करते हैं तो बेसिक चीज़ है, इसको बिल्कुल भी स्किप नहीं करते हैं, तो एकदम जनरल चीज़ है तो इसको तो हम पढ़ते ही पढ़ते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर वो ग्यारह कौन कौन से डिवीजन्स होते हैं जिनको लेकर के FSSAI यहाँ पर काम करता है। तो FSSAI का एक स्टैंडर्ड डिवीजन होता है, ठीक है। उसके बाद में रेगुलेशन एंड कोडेक्स डिवीजन होता है, codex alimentarius commission, international level पे क्या चीज़ें हो रही हैं उन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर चीज़ें करी जाती हैं। तो सबसे पहला क्या हो गया, स्टैंडर्ड डिवीजन हो गया, रेगुलेशन एंड कोडेक्स डिवीजन हो गया, regulatory compliance and surveillance division हो गया। रेगुलेटरी कंप्लायंस, जो भी ग्राउंड लेवल पे चीज़ें जो होती हैं उनको लेकर के कंप्लायंस किए जा रहे हैं या नहीं किए जा रहे हैं, उन सभी चीज़ों को रेगुलेट करना। सर्विलांस डिवीजन पूरी निगरानी रखते हैं, चेक करते हैं प्रॉपर मैनर में चीज़ें हो रही नहीं हो रही कि नहीं हो रही। क्वालिटी एश्योरेंस डिवीजन, तो क्वालिटी जो एश्योरेंस डिवीजन हमारा होता है उसमें ही हमारा पूरा लेबोरेटरी वगैरह का जो भी चीज़ें होती हैं, जो जो भी लेबोरेटरीज वगैरह होती हैं आप देखते हो कि उनको नोटिफाई वगैरह करना, वो इसी डिवीजन से होता है। Human resource division, vigilance and training division, ये आपको पता ही है। ह्यूमन रिसोर्स डिवीजन जो हायरिंग वगैरह होती है, रिक्रूटमेंट वगैरह होता है उसको लेकर के। Vigilance and training division, training वगैरह जो आपकी हायरिंग के बाद में होती है, ठीक है। उसके बाद में आप देखोगे फाइनेंस डिवीजन होता है, वो तो होगा ही होगा। इंपोर्ट डिवीजन होता है, इंपोर्ट डिवीजन सब जगह नहीं होता, यहाँ पे इंपोर्ट डिवीजन होता है, ठीक है। Risk assessment and R and D division होता है। एफएसएमएस यानी कि food safety management system division होता है एक, ठीक है। जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिवीजन होता है, लीगल डिवीजन होता है। तो इन्हीं सारे डिवीजन्स में डिफरेंट डिफरेंट वैकेंसीज वगैरह आती रहती है। कभी आप देखोगे स्टैंडर्ड डिवीजन में वैकेंसी आती है, एचआर डिवीजन में आती है, लीगल डिवीजन में भी लॉ वालों के लिए वैकेंसीज आती हैं, ठीक है। अच्छा, और आप देखोगे एडमिनिस्ट्रेशन एमबीए वालों के लिए भी डिवीजन्स इसमें नौकरी वगैरह जॉब वगैरह निकलती रहती है। तो ये इन्हीं डिफरेंट डिवीजन्स वगैरह में जॉब्स वगैरह निकलती रहती हैं, ठीक है। आई होप आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो आप ले सकते हो।
क्वेश्चन नंबर 22, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 22 हमारे सामने देखो आता है। क्वेश्चन नंबर 22 ये पूछ रहा है कि gluten intolerance is also known as, ठीक है, अब gluten intolerance also known as question number 22 है। इसको आप कह सकते हो कि थोड़ा सा टफ हो जाता है क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जिनको बायोलॉजी का बिल्कुल नॉलेज नहीं होता, ठीक है। तो ये हमारा फिफ्थ क्वेश्चन है, इसमें हम स्टार मार्क करते हैं कि अगर आप बायोलॉजी फील्ड से नहीं हो, अगर हो आप तब, अगर आपने गलत किया तो फिर गलत बात है, ठीक है। तो यहाँ पर gluten intolerance is also known as lactose intolerance, या फिर यहाँ पर सेलियक डिजीज बोलते हैं, या फिर अल्सरेटिव कोलाइटिस बोलते हैं, या फिर इरिटेबल बाउल सिंड्रोम बोलते हैं। तो यहाँ पर देखो इसका करेक्ट आंसर जो होगा, इसको भी हम डिटेल में समझेंगे। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हमारा क्या होगा, वो हमारा होगा सेलियक डिजीज। तो ग्लूटेन इंटॉलरेंस, सेलियक डिजीज दोनों में से किसी को भी अगर आपने पढ़ा होता तो आप यहाँ पर इसको कर पाते। तो ऑप्शन नंबर टू जो है वो हमारा यहाँ पर करेक्ट था, ठीक है। तो सेलियक डिजीज की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर चीजें हैं क्या, तो इसको देखो सेलियक डिजीज भी बोलते हैं, कभी spelled as the coeliac disease भी कभी कभी बोल देते हैं, डिफरेंट डिफरेंट बुक्स में कहीं कहीं डिफरेंट देखने को मिल सकता है आपको। इसमें बेसिकली होता क्या है, ये जो डिजीज है आपका ये एक तरीके का ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है, ठीक है, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है that affects the small intestine. तो इसका टारगेट इफेक्ट कहाँ पे होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है। तो ये आप फिगर देख रहे हो, ये आपका स्टमक होता है, ठीक है। स्टमक के बाद में आप देखोगे कि यहाँ पर ये जो आपका बीच में है ये क्या है, स्मॉल इंटेस्टाइन है, और चारों तरफ से ये जो आपका है ये आपका लार्ज इंटेस्टाइन है। तो यहाँ पर इफेक्ट कहाँ पर होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है। अब क्या होता है, इंटेस्टाइन में जब आप देखोगे तो वहां पर आपको एक चीज देखने को मिलती है जिसको हम क्या बोलते हैं, विली बोलते हैं, ठीक है। थोड़े से एक हेयर लाइक स्ट्रक्चर होता है, जैसे कि आप देखोगे हेयर लाइक स्ट्रक्चर होता है, ऐसा आपको दिख रहा है। तो ये नॉर्मल विली होता है, लेकिन जब ये डैमेज हो जाती है, जब ये स्मॉल इंटेस्टाइन में जब ये डैमेज हो जाती है तो यहाँ पर कुछ ऐसा शेप दिखता है, यहाँ पर ये डैमेज दिख रही है, ऐसे यहाँ पर पूरा इस तरीके से ये मूवमेंट करते हुए काफ़ी हेयर लाइक स्ट्रक्चर हमें देखने को मिलता है, जैसे कॉब होता है, कंघी होता है, उससे आप इसको कंपेयर कर सकते हो। तो ये नॉर्मल है और ये डैमेज्ड है। डैमेज का मतलब यहाँ पर सेलियक डिजीज हमें देखने को मिलती है। अब सेलियक डिजीज में अगर हम देखें ये स्टार्ट कैसे होती है, तो it is triggered by the consumption of gluten. अगर हम ग्लूटेन का कंजम्पशन करते हैं थोड़ा ज़्यादा मात्रा में तो हमें यहाँ पर ये डिजीज देखने को मिलती है। A protein found in the wheat, barley and rye. तो अगर हम वीट खा रहे हैं, बार्ले खा रहे हैं, तो इनमें ये ग्लूटेन पाया जाता है। बट नेचुरली अगर जनरल अगर आप कर रहे हो तो खा रहे हो तो इतना ज़्यादा दिक्कत किसी को होता नहीं है, बट किसी किसी के अंदर होता है कि उसकी बॉडी में प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं होते हैं या फिर इन चीज़ों को डाइजेस्ट नहीं कर पाते हैं, तो वो एक अलग रूप ले लेता है, एक तरीके से हम ये कह सकते हैं। तो ग्लूटेन की वजह से ये प्रॉब्लम हो जाती है। तो सेलियक डिजीज़ जो है वो किसकी वजह से होती है, कंजम्पशन ऑफ ग्लूटेन की वजह से होती है। ग्लूटेन एक प्रोटीन है जो कि वीट, बार्ले और राई में पाया जाता है, ठीक है।
क्या होता है कि अगर किसी इंडिविजुअल में सेलियक डिजीज हमें देखने को मिलती है, with celiac disease consume gluten containing foods, their immune system respond by the attacking the lining of the small intestine. तो स्मॉल इंटेस्टाइन की जो लाइनिंग होती है, जहां पर हमको नॉर्मल विलाई बोलते हैं, वहां पर अटैक होना स्टार्ट होता है, लीडिंग टू इन्फ्लेशन वहां पर होता है, इन्फ्लामेशन हमें देखने को मिलता है। थोड़ा सा अभी क्या है कि बहुत देर से बोल रहे हैं तो यहाँ पर इन्फ्लामेशन है, ठीक है, इन्फ्लेशन निकल गया, तो leading to inflammation and damage to the intestinal villi. तो यहाँ पर क्या होता है कि ये जो आपका विली है ये क्या होता है, डैमेज हो जाता है। इन्फ्लामेशन होगा तो आपको थोड़ा बहुत दर्द होगा, ठीक है, तो उसके बाद में क्या होती है, ये चीज़ें यहाँ पर डैमेज हो जाती है, which are small finger like projection होता है, जैसा कि मैंने आपको बताया। तो किस तरीके का ये डिजीज़ है, I hope आपको यहाँ पर समझ में आया। अब यहाँ पर थोड़ा सा और समझो, इसको लेकर के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिनको मैं आपको साथ शेयर करना चाहता हूँ सेलियक डिजीज़ को लेकर के। यहाँ पर सिम्टम्स क्या पता चलते हैं अगर आपको सेलियक डिजीज़ हो गया है, इंटेस्टाइन में है तो यहाँ पर आपको डायरिया हो गया, एब्डोमिनल पेन होगा, आपको यहाँ पर ब्लोटिंग देखने को मिलेगी, साथ ही साथ आपको यहाँ पर मेलाजॉप्शन ऑफ द न्यूट्रिएंट देखने को मिलेगा। उसके बाद में leading to the weight loss हमें देखने को मिलेगा, न्यूट्रिशनल डिफिशियंसीज हमें यहाँ पर देखने को मिलेंगी। ये किस केस में है, ये हमें किस केस में, गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल केस में। तो यहाँ पर सिम्टम्स जो है दो तरीके से हैं, एक तो गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल यानी कि आपका जो गैस्ट्रिक ट्रैक है उससे रिलेटेड है, ठीक है। उसके अलावा नॉन गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल जो हमारे सिम्टम्स होते हैं उसमें क्या होता है, जैसे कि थकान महसूस हो रही है आपको, आपको यहाँ पर ज्वाइंट पेन होंगे, स्किन पे रैशेस दिखने लगेंगे और यहाँ पर आपका मूड डिस्टर्बेंस होगा। तो ये आपके कैसे हैं, नॉन गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल सिम्टम्स हैं। तो ये सिम्टम्स होते हैं। अब इसको डायग्नोज कैसे करेंगे, पता कैसे लगाएंगे कि रियली में यही हुआ है, वो तो बॉडी के अंदर है, तो आप कैसे पता लगाओगे, आपको डायग्नोज करना पड़ेगा। डायग्नोज करने के लिए हम क्या करेंगे, डायग्नोज करने के लिए एक तो हम बेसिक ब्लड टेस्ट करेंगे। हो सकता है ब्लड टेस्ट में ना आए तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर बायोप्सी करेंगे। बायोप्सी का मतलब समझते हो, बायोप्सी डिफरेंट डिफरेंट कामों के लिए हम करते हैं, ठीक है, कैंसर टेस्ट के लिए भी करते हैं और भी चीज़ों के लिए करते हैं। तो बायोप्सी में हम यहाँ क्या करेंगे, हम टिश्यू लेंगे, ठीक है, टिश्यू कहाँ का लेंगे, इंटेस्टाइन का टिश्यू लेंगे, अंदर हम डालेंगे, अंदर हम डालते हैं मशीन वगैरह डालते हैं, वहाँ से हम टिश्यू पिक करते हैं, फिर उस टिश्यू पे रिसर्च वगैरह करते हैं और वहाँ से हम पता लगाते हैं कि हाँ यहाँ पर आपको प्रॉपर ये डिजीज़ है या नहीं है। तो इस तरीके से हम उसको डायग्नोज कर लेते हैं, अदरवाइज ब्लड टेस्ट के थ्रू कर लेते हैं, नहीं होता है तो हमें बायोप्सी कराना पड़ता है। ट्रीटमेंट की बात करें तो यहाँ पर देखो ट्रीटमेंट ऐसा कुछ बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। ट्रीटमेंट यहाँ पर मतलब इंपॉर्टेंट का मतलब बहुत ज़्यादा तरीके के ट्रीटमेंट नहीं है। यहाँ पर ट्रीटमेंट अगर इफेक्टिव ट्रीटमेंट की बात करते हैं तो आपको ग्लूटेन फ्री डाइट लेनी पड़ेगी। आप कोशिश करो कि ऐसी डाइट लो जो आप यहाँ पर ग्लूटेन फ्री हो, ठीक है, इससे आपको बेटर फायदा यहाँ पर देखने को मिलेगा।
स्क्रीनशॉट ले लो। थोड़ा सा ना अभी आ, आ, हो सकता है एक दो जगह प्रोनाउंसिएशन में आ, थोड़ा बहुत चीज़ें इधर उधर हुई हों तो आप उसको थोड़ा इग्नोर करना, ठीक है। बहुत ज़्यादा टाइम से बोलते बोलते चीज़ें हो जाती हैं कि कभी हम कुछ और बोलना चाह रहे हैं बट वहाँ पर कुछ और चीज़ें हो जाती हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 23 की अगर हम बात करते हैं, currently FSSAI utilizes laboratory for the food sample testing. देखो ये पेपर हुआ था 2022 में, ठीक है। FSSAI ने जो डेटा दिया उसके अकॉर्डिंग जो क्वेश्चन मार्क किया वो बहुत पहले का था, तो लेबोरेटरी के केस में ये कौन सा सोर्स यूज़ कर रहा है ये समझ में थोड़ा कम आ पाता है, क्योंकि क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। ऐसे में जैसे पूछ लेते हैं, यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है कि प्रेजेंट टाइम पे FSSAI के 2022 का क्वेश्चन है तो उसके अकॉर्डिंग है एक सौ तिरासी लैब है, एक सौ बासठ लैब है, या एक सौ तिरसठ लैब, बहत्तर लैब है, या फिर एक सौ अट्ठानवे, one eighty three, one sixty two या फिर one seventy two, one ninety eight. तो FSSAI के अकॉर्डिंग इसका आंसर जो था वो 198 था। बट यहाँ पर क्या चीज़ें होती हैं कि एक सॉफ्टेल करके इनका एक इनिशिएटिव है, ठीक है, जिसमें हम स्टेट को इन्वॉल्व करते हैं, जिससे हम फूड लेबोरेटरी की स्ट्रेंथनिंग को और अच्छा कर सकें, मजबूत बना सकें, तो एक इनिशिएटिव है। उसके अकॉर्डिंग देखते हैं तो वहाँ पर 198 नंबर जो है वो मेंशन है। बट ये जो 198 नंबर यहाँ पर ध्यान से समझना, कहना क्या चाह रहा है, 198 नंबर जो मेंशन है तो वो बहुत पहले का है। बहुत पहले का मतलब ये है कि 2020 या 21 के करीब का होगा, बट 2022 में आया तो उन्होंने यही कंसिडर किया। तो इस केस में लेबोरेटरी के केस में डिपेंड करता है कि वो करंट अफेयर में FSSAI खुद भी करंट अफेयर पूछ रहा है या नहीं पूछ रहा है। अभी मैं आपको बताऊंगा एट प्रेजेंट कितनी लेबोरेटरी है, बट वो वहां पर किस तरीके से पूछ रहे हैं, उन्होंने कुछ डॉक्यूमेंट, किस डॉक्यूमेंट को फॉलो किया है, वो डिपेंड करता है कि वो कहाँ से कैसे क्या चीज़ें कर रहे हैं, ठीक है। तो इस तरीके का क्वेश्चन थोड़ा सा मुश्किल क्रिएट कर सकता है, बट अप्रॉक्सीमेटली 198 के आसपास थोड़ा बहुत आप आइडिया लगा सकते थे अगर आपने थोड़ी बहुत चीज़ें पढ़ी होंगी गूगल से इधर उधर से। अब यहाँ पर 198 था, ठीक है। अब एट प्रेजेंट अगर हम यहाँ पर देखते हैं, अभी के टाइम पे अगर हम आप यहाँ पर देखते हैं जो भी सोर्सेस हमें मिलते हैं, तो सबसे पहले यहाँ पर एक तरीके की प्राइमरी फूड लेबोरेटरी होती है। प्राइमरी फूड लेबोरेटरी क्या होती है? Primary food laboratory basic laboratory होती है जहाँ पर हम टेस्टिंग वगैरह के लिए भेजते हैं। तो सबसे पहले प्राइमरी फूड लेबोरेटरी या फिर NABL accredited laboratory की बात करें तो उनका नंबर कितना है, 204 है। ये कहाँ से मिलेगा? ये आपको FSSAI की वेबसाइट पे जाकर के एक लेटेस्ट अगस्त का एक पीडीएफ है, बहुत लंबा पीडीएफ है, जहाँ पर नंबर ऑफ लेबोरेटरीज दी गई है। लास्ट में जो एक्सपायर हो गई है वो हैं और अभी जो है वो हैं। तो 204 नंबर हमें वहां से देखने को मिलता है, ठीक है। तो 204 हमें वहां से देखने को मिलता है। Referral food laboratory at present 20 है, ठीक है। तो 20 हमें यहाँ पर ये देखने को मिलती है। 11 हमें क्या देखने को मिलती है? नेशनल रेफरेंस लेबोरेटरी, ये 12 थी बट एट प्रेजेंट हमें 11 देखने को मिलती है।
एंसिलरी नेशनल डिफरेंस लेबोरेटरी की अगर हम बात करते हैं, जिसको हम ए एन आर एल भी बोलते हैं, इनका अगर हम नंबर यहाँ पर देखते हैं तो देखो एक है, ठीक है, केवल चेन्नई वाली। उसके बाद में हम यहाँ पर नेशनल फूड लेबोरेटरी की अगर बात करते हैं तो यहाँ पर फोर लेबोरेटरी है। तो एक तो हमारी कोलकाता में है, एक हमारी चेन्नई में है, एक मुंबई में है और एक गाजियाबाद में है। तो ये चार नेशनल फूड लेबोरेटरी हो गई। अगर इनको हम यहाँ पर प्लस कर देते हैं तो टोटल नंबर कितना हो जाता है, 204। तो अभी तक का हमारा डेटा जो है वो यही अवेलेबल है। कौन सी रेफरल है एंसिलरी में क्या है, ये पीछे की कुछ एमसीक्यू क्लासेस में हम डिस्कस कर चुके हैं, इसलिए यहाँ पर इसको हम डिस्कस नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो आई होप आपको ये चीज़ समझ में आई। स्क्रीनशॉट मारो इसका तेजी से, फिर आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 24 आता है, काफ़ी पहुंच चुके हैं हम लास्ट में अपनी मंजिल के पास में। दो क्वेश्चन और हैं कि is in charge of the food safety machinery of the various state of the India, commissioner of food safety, जो फूड सेफ्टी को लेकर के जो मशीनरी है स्टेट में उसका इंचार्ज कौन होता है? क्वेश्चन ये है, commissioner of food safety, state minister of the health and family welfare, adjudicating officer या फिर फूड सेफ्टी ऑफिसर, ठीक है। तो यहाँ पर देखो आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, आपका करेक्ट आंसर होगा कमिश्नर ऑफ फूड सेफ्टी। तो कमिश्नर ऑफ फूड सेफ्टी एक तरीके से हेड होता है, ठीक है, ये चीज गलत है, ये सब गलत है, ठीक है। तो यहाँ पर चीज़ों को थोड़ा समझो कि जब हम स्टेट की बात करते हैं तो किसी भी स्टेट में पूरा का पूरा जो फूड सेफ्टी इकोसिस्टम, जो मशीनरी वगैरह जो बोलते हैं इसको, तो यहाँ पर सबसे टॉप लेवल पे कमिश्नर ऑफ फूड सेफ्टी होता है। कमिश्नर ऑफ फूड सेफ्टी से आप देखोगे यहाँ पर एक डेजिग्नेटेड ऑफिसर होता है उसके बाद में, और डेजिग्नेटेड ऑफिसर और उसी के आसपास यहाँ पर एडजुडिकेटिंग ऑफिसर होता है। तो डेजिग्नेटेड ऑफिसर पूरे डिस्ट्रिक्ट में चीज़ें देखता है, किसी भी लॉ को इंप्लीमेंट करना है, उससे रिलेटेड लॉ एंड ऑर्डर को कैसे इंप्लीमेंट कराना है फूड सेफ्टी ऑफिसर के द्वारा, वो सारी चीज़ें वो यहाँ पर देखता है, ठीक है। वो यहाँ पर ये सारी चीज़ें देखता है। एडजुडिकेटिंग ऑफिसर क्या होता है, लॉ से रिलेटेड सारी चीज़ें देखता है। अगर किसी ने कोई कॉन्ट्रावेंशन किया, कोई केस भी फाइल होता है कोर्ट में, ट्रिब्यूनल में, तो वहाँ पर ये ये पूरा जजमेंट वगैरह जो देना होता है वो ये देगा, ठीक है। फूड सेफ्टी ऑफिसर का काम आप जानते हो, रेड करना, सैंपल को कलेक्ट करना और ग्राउंड लेवल पे चीज़ों को यही इंप्लीमेंट करता है। फूड एनालिस्ट क्या करेगा, ये जो सैंपल वगैरह भेजेगा टेस्टिंग के लिए, वो टेस्टिंग वगैरह करेगा। तो ऐसे करके पूरा स्टेट का पूरा सिस्टम जो है वो काम करता है। टॉप लेवल पे कमिश्नर ऑफ फूड सेफ्टी यहाँ पर होता है। सबसे लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25। क्वेश्चन नंबर 25 जो है वो भी यहाँ पर मुश्किल नहीं था, तो हम ये कह सकते हैं टोटल फाइव क्वेश्चंस थे जो हमारे लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट थे। A clean state food hub should contain, अब उसमें भी क्या है कि अगर थोड़ा बहुत एलिमिनेट करके तुक्का लगा करके आप कर लेते हो तो निगेटिव मार्किंग सबको कंसिडर करोगे, तो ऑल ओवर 25 में 25 अगर आप करते हो तो आपके दो, अगर दो या तीन क्वेश्चन उसमें से मतलब इतना लॉस आपको होगा, बहुत ज़्यादा लॉस वहाँ पर नहीं होगा। ऐसा नहीं है कि आपको पाँच नहीं आते थे, पाँचों में पाँच आप गलत कर दोगे, ठीक है। तो कुछ थोड़ा बहुत तो आप आइडिया वहाँ पे लगा लोगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 25 है, clean state food hub should contain.
A clean street food hub should contain 80 or more vendors, 100 or more vendors, 50 or more vendors, 90 or more vendors. तो यहाँ पर क्या होता है, क्लीन स्ट्रीट फूड हब क्या होता है, एक तरीके का फूड हब होता है, वहाँ पे बहुत सारे क्या होते हैं, फूड वेंडर्स होते हैं। अब वहाँ पर जो बहुत सारे फूड वेंडर्स होते हैं, तो यहाँ पर आपसे क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है कि वहाँ पर उसमें कितने वेंडर्स होते हैं, ठीक है, मिनिमम कितने वेंडर्स होते हैं या फिर उससे ज़्यादा भी हो सकते हैं, बट मिनिमम कितने होते हैं। तो यहाँ पर क्लीन स्ट्रीट फूड हब की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर मिनिमम 50 वेंडर्स हमें देखने को मिलते हैं, 50 वेंडर्स हमें देखने को मिलते हैं और या फिर उससे ज़्यादा यहाँ पर होते हैं। तो क्लीन स्ट्रीट फूड हब के बारे में अगर बात करें तो यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस पे डिफरेंट डिफरेंट स्टेट में अपना एक क्लीन स्ट्रीट फूड हब होता है। वहाँ पर बहुत सारे फूड के स्टॉल आपको देखने को मिलेंगे और वहाँ पर उनका लोकल फूड हमें वहाँ पर देखने को मिलता है, ठीक है। गुजरात में गुजरात में जाओगे, दिल्ली में जाओगे, सब जगह अलग अलग आपको देखने को मिलेगा। तो वहाँ पर मिनिमम 50 स्टॉल होना चाहिए, तभी हम उसको 50 शॉप या फिर स्टॉल होने चाहिए, तभी हम आप उसको वहाँ पर क्लीन स्ट्रीट फूड हब बोलेंगे, ठीक है। आई होप आपको ये चीज़ समझ में आई। तो क्लीन स्ट्रीट फूड हब के केस में क्या होना चाहिए, एक चीज़ इंपॉर्टेंट आपको क्या ध्यान रखनी है कि यहाँ पर यहाँ पर क्या ध्यान रखना है, क्लीन स्ट्रीट फूड हब में जो है क्लस्टर ऑफ 50 होगा। देखो कहीं कहीं पे 20 लिखा है, अभी रिसेंटली चल रहा था 20 लिखा है, बट उसको लेकर के इनका जो क्लीन स्ट्रीट फूड हब को लेकर के एक बुकलेट है उसमें भी 50 है, ठीक है। FSSAI ने खुद इसको 50 कंसिडर किया है, बट एक दो जगह 20 दिख रहा है तो 20 हो सकता पहले का हो तो हम उसको कंसिडर नहीं करेंगे, 50 को ही कंसिडर करेंगे, तो 50 आपका करेक्ट होगा। उसके बाद में more vendors, shop, stall selling popular street food 80%, साथ में ये 80% और more of which represent local and regional cuisine and meet the basic hygiene and sanitary requirement. तो क्लीन स्ट्रीट फूड हब को लेकर के एक इंपॉर्टेंट बात है, उसकी डिफिनीशन तभी कंप्लीट होगी। सबसे पहली बात है मिनिमम वहां पर 50 क्लस्टर ऑफ फूड वेंडर होना चाहिए या फिर उससे ज़्यादा होना चाहिए। अब जितने भी फूड वेंडर्स वहां पर हैं उसमें के 80%, सपोज दैट मान लेते हैं कि वहां पर 100 है, 50 से ज़्यादा 100 है, 100 है, 100 में 80 ऐसे होना चाहिए जिनका जो फूड है वो रीजनल फूड होना चाहिए, रीजनल क्विजिन होना चाहिए। कहने का मतलब ये है कि वहाँ का जो एक रीजनल देसी फूड है उसको बनाने का तरीका जो है वो पर्टिकुलर डिफरेंट टाइप का तरीका होता है। स्पेशल टाइप ऑफ फूड को बनाने का स्पेशल टाइप ऑफ जो रेसिपी होता है उसको हम क्विजिन रीजनल फूड बोलते हैं। तो वो डिफरेंट डिफरेंट स्टेट में हमें अलग दिखता है। तो आई होप आपको ये चीज़ यहाँ पर समझ में आई होगी, ठीक है। एट प्रेजेंट अगर हम बात करते हैं अभी के टाइम पे टोटल कितने यहाँ पर क्लीन स्ट्रीट फूड हब हैं जिनको सर्टिफाई किया गया है, 91। तो टोटल कितना नंबर है, 91 नंबर है। तो इस बात को आपको याद रखना है, इसके आगे घटता बढ़ता है तो वो बात की बात है, ठीक है।
First clean street food hub की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर किसको मिला था? कंकारिया लेक, अहमदाबाद, गुजरात। कंकारिया लेक आप याद रखना, पहला क्लीन स्ट्रीट फूड हब है। तो इसका ब्रॉड ऑब्जेक्टिव क्या है, ये किस वजह से इसको कराया जाता है? इस वजह से कराया जाता है। देखो सबसे पहली बात तो यहाँ पर यह है कि to ensure health and hygiene and safety standard of street food all consumer, for all consumer. तो क्या होता है कि आप देखते हो कि जो इस तरीके के स्टॉल और छोटे-छोटे वेंडर्स होते हैं वो बेसिकली इतना ज़्यादा हाइजीन का ध्यान नहीं रखते हैं। बहुत बड़े-बड़े जो फूड बिजनेस ऑपरेटर्स हैं वो तो खैर रखते हैं अपने आउटलेट्स वगैरह पे आप देखोगे, बट छोटे नहीं रखते हैं कहीं-कहीं पर, वो वहाँ पर एकदम अपना देसी स्टाइल में चीज़ों को बनाते हैं। तो उसको लेकर के, चीज़ों को लेकर के उनको अवेयर किया जा सके, उनको समझाया गया है कि कैसे आप हाइजीन वगैरह मेंटेन करोगे और एंड सेफ्टी स्टैंडर्ड्स को कैसे आप फॉलो करोगे फॉर द कंज्यूमर्स। तो इसको एक तरीके से ब्रॉड ऑब्जेक्टिव हमारा हो जाता है इस इनिशिएटिव को लेकर के, to ensure social and economic upliftment of the street vendor community by helping them in improving the quality of the offering, thereby attracting more customers. ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगा, सबसे पहली बात तो ये है कि उनका एक, अ, उनका एक सोशल स्टेटस बढ़ रहा है, उनको एक प्रॉपर एक डेफिनेशन दी जा रही है क्लीन स्ट्रीट फूड हब में, क्लीन स्ट्रीट फूड वेंडर का नाम दिया जा रहा है। ठीक है, उसके साथ ही साथ उनका थोड़ा इकोनॉमिक अपलिफ्टमेंट होता है, जब उनको इसी पार्टी ऐसी जगह पे उनको स्टॉल लगाने का मौका मिलेगा तो वो वहाँ पर बहुत अच्छे से चीज़ों को सेल कर पाएंगे, उनको सेल करने में आसानी होगी, उनको इधर उधर भटकना नहीं पड़ेगा, तो इकोनॉमिक अपलिफ्टमेंट भी होगा, उनको फाइनेंशियल बेनिफिट भी होगा, ये सारी चीज़ें होंगी। और साथ ही साथ यहाँ पर क्या होगा, और वो मोर कस्टमर को अट्रैक्ट कर पाएंगे, और ज़्यादा कस्टमर आएंगे तो ज़्यादा वो सेल कर पाएंगे, ज़्यादा सेल कर पाएंगे तो उनको इकोनॉमिक बेनिफिट हमें देखने को मिलेगा, साथ ही साथ उनका सोशल स्टेटस भी अच्छा होगा। साथ ही साथ enhance the popularity of the street food vendor by transforming into a global brand by itself. एक तरीके से उनका ग्लोबल ब्रांड बनता है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं इंडिया में आप देखोगे कि जिनका बिजनेस आज इतने बड़े लेवल पे पहुंच गया, छोटे लेवल से स्टार्ट किया था, आज वो इंटरनेशनल मार्केट में भी अपने प्रोडक्ट्स भेज रहे हैं। ठीक है, उसके बाद में to raise the quality of the street food vendors to level of the food courts and the establishment of the hotel and restaurant. ठीक है, तो इस तरीके से क्या है चीज़ें जो एक तरीके से लेवल को इंक्रीज़ करना जिससे वो बड़े होटल वगैरह रेस्टोरेंट्स वगैरह उन लेवल को मैच कर पाएँ। तो ये एक प्रॉपर ऑब्जेक्टिव है, कहीं ना कहीं इससे बहुत सारे बेनिफिट्स हमें देखने को मिलते हैं। तो ये थी यार आज की हमारी क्लास। तो I hope आपको चीज़ें जो है वो प्रॉपर मैनर में डिटेल में समझ में आई होंगी। आप थोड़ी सी बात आपसे कर लेते हैं, इस पर्टिकुलर सेशन को अगर आपने देखा है तो बहुत अच्छे से देखना, और कोशिश ये है कि अगर आपने एक बार में सारा देखा तो कोशिश करना कि थोड़ा-थोड़ा ब्रेक करके देखो आप चीज़ों को, जिससे क्या होगा कि चीज़ें आपको बहुत अच्छे से आप रिटेन कर पाओगे और फिर आप उसको एग्जाम में बहुत अच्छे से कर पाओगे। जितनी भी चीज़ें थी इसके पीछे की जो भी कहानी थी हमने डिस्कस कर ली, कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटा है कि कहाँ से बना था कहाँ से नहीं बना था। इसमें हमने ये भी बात करी कि रियल में कौन कौन सा क्वेश्चन डिफ़िकल्ट था और कौन सा क्वेश्चंस आपने डिफ़िकल्ट बना दिया अपनी तरफ से, बट ऐसा कुछ नहीं था। कुछ क्वेश्चंस थे यहाँ पर जो डिफ़िकल्ट थे, कुछ क्वेश्चंस यहाँ पर ऐसे थे जो डिफ़िकल्ट नहीं थे, जिनको आप आसानी से कर सकते थे। थोड़ा सा दो से तीन बार क्वेश्चंस को अगर आप पढ़ते तो आप कर लेते। तो बहुत ज़्यादा टाइम लगा है, बहुत ज़्यादा मेहनत लगी। अब आपसे एक रिक्वेस्ट है यार, लास्ट में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करो एग्ज़ाम से पहले, जिससे लोगों तक पहुंच पाया और उनकी यहाँ पर हेल्प हो पाए। और काफ़ी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है यार। और एक चीज़ और ध्यान रखना, swa Education पे जितनी चीज़ें जो लोग एप्लीकेशन से पढ़ रहे हो, आपको जो चीज़ें दी जा रही हैं आप उनको अच्छे से पढ़ो। आप यकीन मानो, हम एक चीज़ को चैलेंज करते हैं, अगर आप यहाँ से क्वेश्चंस को नहीं कर पा रहे हो पढ़ने के बाद में, तो आप इस बात को यकीन करो, आप कहीं और से भी पढ़ोगे तब भी आपसे क्वेश्चंस नहीं बनेंगे। हम चाहे यूट्यूब पे क्लासेस हों, चाहे हम एप्लीकेशन पे जो भी क्लासेस आपको दिए उसमें सारे एफर्ट्स अपने डाल देते हैं। कोशिश यही रहती है कि हम मल्टीपल टास्क को ना लेकर के चलें, जो भी टास्क हमने लिया है उसको हम बहुत अच्छे से कंप्लीट करें। तो I hope आपको ये क्लास अच्छी लगी होगी। बहुत सारे डाउट्स थे, समझ में नहीं आ रहा था कैसे करना, कैसे, सारी चीज़ें हमने डिस्कस करी। इसके बाद में हम अपनी फिर से वही क्लास जो एमसीक्यू वाली थी उसको कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तब तक के लिए thank you, have a nice day, best of luck for your exam. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।